समीती के उन साथ सदस्यों में से थे जिन्होंने स्वतंत्र भारत की सम्विथान का प्रारूप तयार किया था मारवा साव एक प्रसिद राज़ितग्य प्रक्ष्यात नयाईविद थे अर्स प्रष्टा और जाती प्रबंद जैसी सामाजिक पुराईयों को मिटाने के लिए अंबेटकर के प्रयासों के बारे में कौन नहीं जानता डौकर अमबेचकर का संखर्ष दलितों के उत्धान के निर्मान में उनका जो योगतान है वो बहुत से लोगों के लिए प्रेडन सुरूट रहा है क्या है कमोडिटी मार्किट की A, B, C, D इसे देखिए और समझेए छे घंटे की मास्टर क्लास और कमोडिटी मार्किट पर देश के सकते वरे दिगजों का नगरिया और साथी ट्रेडिंग पर आम लोगों के हर सवालों की जवाब मिलेंगी देश बहर की आम उजिनों को एक्सपर्ट करेंगे दूर सिर्फ छे घंटे में कमोडिटी मार्किट की हर वारीतियों को संच देखिए कमोडिटी महाकुंद सिर्फ बीटी नाव स्वदेश को डाउ में लगातार दूसरे दिन कमजोरी कल करीब चौथाई परसेंट की गिरावट लेकिन टेक शेयरों में खरिदारी से नैजज़ाग चवाले संच चड़कर बड़ गिफ्ट निफ्टी पहली बार 21,000 के पार करीब 80 अंकों का उच्छाल जापान के बाजार भी 1,5% उपर लेकिन हॉंग कॉंग और चीन के बाजारों में कमजोरी उपेक की उपादन कटोती को लेकर अनिश्टिता से क्रूड में गिरावट ब्रेंट 77 डॉलर के करीब सोना छोटे दायरे में 2040 सर डॉलर के पास विदेशी निवेशिकों की भारत में जोरदार वापसी जारी FYI ने कल कैश में खरीदे 5,223 करोड रुपे के शेर्स लगातार आठवे दिन खरीदारी का अखड़ा Bank of India का 4,500 करोड रुपे का QIP खुला कल के बंदभाव से 5% डिसकाउंट पर फ्लोर प्राइस 105 रुपे 42 रुपे से तै आईशर बजाज ओटो और हीरो मोटो पर सीले से का डाउंग्रेड हाला कि बजाज ओटो और हीरो मोटो के लक्षमे की बढ़ोतरी कहां टू वीलर में वॉल्यूम ग्रोथ मजबूत लेकिन टेज रैली के बाद वालिवेशन नहीं है सस्ते एशियन पेट्स पर मेक्वाईरी बुलिश आउट परफॉर्म रिटिंग काईम रखते हुए दिया 3800 रुपे का लक्ष वहीं दूसरी छिमाही में 10% से ज़्यादा वॉल्यूम ग्रोथ का अनुमार आज से शुरू होगी आरबया की मौन्टरी पॉलिसी कमिटी की बैठक आज दिसंबर को आएगी पॉलिसी दरों में किसी बदलाव की उमीद नहीं महिंगाय और गोथ को लेकर कॉमेंटरी होगी है रेवन्त रेडी होंगे तिलंगाना के नए मुख्यमंतरी कल लेंगे मुख्यमंतरी पत की शपत तिलंगाना में पहली बार बनेगी कॉंगरेस की सरकार और बिस्निस चानल के दिहास में पहली बार कमोडिटी मार्केट की हर बारी क्यों को आसान भाषा में समझाने के लिए E.T.NOW स्वदेश लेकर आ रहा है कमोडिटी महा कुम्टी देखिए 9 दिसेंबर शनिवार को सुबा 10 बजे से लगातार कहते हैं फ्यूचर्ज में बहुत ऐसा है पर किसके फ्यूचर में? क्या है कमोडिटी मार्केट की A, B, C, D इसे देखिए और समझेए 6 घंटे की मास्टर क्लास और कमोडिटी मार्केट पर देश के फक्ते वरे दुगजू का नगरिया और साथी ट्रेडिंग पर आम लोगों के हर सवालों के जवाब मिलेंगी देश बहर की आम उजिनों को एक्सपर्ट्स करेंगे दुग सिर्फ 6 घंटे में कमोडिटी मार्केट की हर वारीतियों को समझे देखिए कमोडिटी बहाकुंद सिर्फ इचीनाव स्वदेश को नमस्कार स्वागत है आपका इचीनाव स्वदेश पर मैं हूँ आपके साब पूजात्रपाथी और आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग स्वदेश और इस शो में हम आगे आपको बताएंगे कि सबसे पे कैसे संकेत मिल रहे हैं यह हजार के पार्ग दिखाई दे रहा है आधा परसंट की मजबूती है गिफ्ट निफ्टी में इकिस हजार च्छतिस के आसपास के लेवल से इस पर देखने को मिल रहे हैं तो गिफ्ट निफ्टी से काफी अच्छे संकेत मिल रहे हैं और अन्य एशियाई बाजारों पर नज़र डालें तो वहां से भी संकित अच्छ है अगर चींग के बाजार को छोड़ दें चोकि मामुली गिरावट के साथ कारोबार कर रहे हैं हौंग कॉंग के बाजार हरे निश्चार में करीब 50 अंग उपर कोरिया के बाजार भी अरीब विश्मोहन गुड मॉनिंग बताइए गुड मॉनिंग पूजा अन्य ग्लोबल संकेतों के अगर बात करें तो अमेरिका देखे का लगातार दूसरे दिन डाउ जोंस और एसनपी दोनों पर दबाब दिखा जो एस्टीम थी वो देरे-देर यहां पर कमजोर होती दिख रह है क्वाटरली आधार पर भी और यरली भी अभी तक तीनों इंडेक्स में काफी अच्छी मजबूती दिखा रही है आलकि लीड टेक्शेर ही कर रहे है जो आपनिंग के आखड़े की बात करें तो जो नंबर सा है अक्टूबर के महिने के वो 86 लाग के थे बाजार को 94 कर चल रहा है और संकेतों में कच्छे तेल की बात कर लेते हैं जो पांच महीने के निचले अस्ता पर फिसल चुका है कल इंट्राडे में 77 डॉलर के नीचे भी फिसला 77 डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है डॉलर इंडेक्स 104 के आसपास है और बाकी अने गोल्ड की अगर करें तो गोल्ड में रिकॉर्स तरों से मुनाफ़ा वसूली दिख रही है कॉमिक्स पर सोना 2050 डॉलर के नीचे आ चुका है लेकिन एक और एसेट क्लाज जहां पर वापस से लोगों का रुजान बर रहा है वो है बिटकॉाइन जो अप्रैल 2022 के बाद पहली बार 44,000 डॉलर के पार निकल गया है क्रिप्टो को लेकर वापस से ट्रेडर का रुजान बढ़ा है और ये खबर भी आ रहे है कि यूएस में स्पॉर्ट, बिटकॉाइन, ETF की मंजूरी मिल सकती है उससे भी एक आप्टिमिजम यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो ये कुछ खबरे हैं आपका ये सारी जानकाई देने के लिए तो कच्छा तेल पाच महिने के इनिशे सर पर है, ग्लोबल मार्केट स्थिर ही कारोबार कर रहे है, कुछ बहुत बड़ा आक्शन नहीं है, बॉन्ड येल्ड में जो नर्मी आ रही है उससे बाजार को सपोर्ट मिल रहा है, वैसे तो कमजोर दिखाई दे रहे हैं, लेकिन मार्केट को सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि अब कहीं ना कहीं फैट जो भी अभी तक फैसला ले रहा था, उसका असर अब दिखना शुरू हो चुका है, और शिर्मोर ने अभी एक बहुत इंपॉर्टन बात हाइलाइक भी की, अब और अंदाजा FIIs और DIs के आंक्टों से भी लगाया जा सकता है, FIIs लगातार खरदारी कर रहे हैं, और हम देख रहे हैं कि लगातार आठवे दिन था जब खरदारी का आंक्टा नजर आ रहा है, कल भी 5,223 करोड की खरदारी हुई है FIIs की तरफ से, 1400 करोड की बिक्वाली अगर इंडेक्स option पर नजर डालें तो वहां पर 40,000 करोड की बिक्वाली का अंक्टा है, इंडेक्स future में 1938 करोड की खरदारी करके गए है FIIs, तो यहां से भी संकेत अच्छे ही हैं, लेकिन अब आगे के लिए किन लेविल्स पर नजर अखनी हैं क्यूंकि अब जड़वाती संकेत देखे तो 21,000 की ऊपर के लेविल्स यहां पर देखने को मिल रहे हैं, तो अब कौन से लेविल्स इंपोर्टन रिजिस्टन्स लेविल नजर आ रहे हैं बाजार के लिए, यह बार समझ लेते हैं, हमारे साथ दिंपी कारवार जोचुके हैं, फोल लाइ पारी से ट्रिगर हुआ था, और सिरस अभी एक हफता हुआ है, आज फॉक्ट वीक है, उसके अंदर आपने देखा है कि करीब 2,000 पॉइंट पैंगिस्टी और करीब 1,000 पॉइंट से जादा जिस्टी के अंदर मोमेंटम आ चुका है, उननीस आठ सो से बीस आठ सो के आप यहां पर आके, इसकी जो लॉग होल्डिंग है, वो 49 परसंट हो चुकी है, मैंने कल भी आपके तामने बात रखी थी कि 42 परसंट है, वो करीब करीब 50 परसंट करेंगे हमारा इसना अनुमान है, हमारे इसनी कैल्कुलेशन है, पाप सिस्टी को देखते हुए, तो 50 परसंट गिरेगा बिलकुल भी नहीं क्योंकि बहुत मैनत करके और बहुत ही अच्छे से ट्रैप करके यहां तब पहुंचा है, यह साइड़ेशन कर सकता है, अलकी फुल की छोटी बोटी प्रफिट बुकिंग करवा सकता है, लेकिन ओवरॉल मार्केट का मोमेंटम अभी काफी ते पर बीजिए के लिए यहां चोटी बोटी पोटी पोजिशन लेनी है, आल यह दस लॉट मेंसे तीन लॉट लेनी है, तो आप ले लो, को जिक्कत नहीं, लेकिन अगर दस के दस लॉट लेनी है, तो यह गलक जगह है जहां पर आप सोटा पँच करिए नगर आप लॉंग सा यह ट्रेलिंग साप लोट लेका है, आज बीस पान सो का लिए आप शे सो का दो कर लेका है, आपने कंफर जोन के विरेक्षा लेकिन लेकिन बीस पान सो एक पका अप लोट भॉट ली का कवरे नियमकि पुर्णी पुरुजिशन उंदीव, जिन के पास नहीं है, यह जा पस तो दो ट्रिगर ऐसी है जो सीधा बैंकिंग से क्रेक्टिड है तो यह बहुत तेज भी कर सकता और बहुत डाउन भी कर सकता हाला कि हमने पूट कॉल वेशों से चेक किया तो बजार के अंदर यह ओवर हीटिड भी नहीं हुआ है लेकिन कल जो पूजिशनिंग बनी है उसे ठोड़ा कूल डाउन हुआ और यह एक स्विंग और भी आपको दे सकता है वालिटिटी इंडेक्स अरड़ी साड़ी तेरा के उपर है इसलिए अगरे दो दिन यह तीन दिन में बोलूँगा आप बैंग निफ्टी के लिए पियार हो जाएगा वालिटिटी के लिए यह बहुत तेजी से उपर निचे करेगा इसलिए जिनके पास लॉंग पॉजिशन्स हैं उनके पास शालीज़ार पांसो शालीज़ार का ट्रेलिंग स्टॉप्लोस लगेगा और जिनके पास पॉजिशन्स नहीं है वो सकता इसी दो दिन में याज की एक्सपारी और आर्गे का वर्डिक्ट इन दोनों में आपको मुखा मिल जा है कुछ डिपका तो आप उस डिपका इस्तिमाल करके क्लस करेगा पॉजिशन्स अदर्वाइस पॉजिशन्स को खड़ा कम ही रखेगा तो मिने दोनों के लिए आपको जान करें ने दिये दूसरी बात सॉक्स पे से काम करना कूप कीजिए आप अच्छे से उप्रशुनिटी आपको मिलेगी मार्केट के अंदर अप्शन्स के अंदर काम करने के लिए थोड़ा आप लेट है अगर आप कॉल में काम कर रहे हैं और इडी प्रीम्म काफी शूट आप हो चुके हैं रॉकेट बन चुके हैं तो आपको पॉट्स के अंदर पॉडिशन्स लेनी चाहिए का वह भी समय नहीं आया यह सारी जानकारी देने के लिए तो अगर समराइस करें तो बाजार साइडवेज रह सकता है थोड़ा संभल के ट्रेट करें सौपलोस अपने ट्रेल करते जाहिए और हरका फुलका करेशन रहेगा लेकिन डॉंग टर्म मोमेंटम काफी पॉजिटिव नजर आ रहा है निफ्टी के लिए और आप बैंक निफ्टी में भी आपको सला दे दी गई है क्योंकि अभी ये दो दिन काफी इंपोर्टेंट रहेंगे बैंक निफ्टी के लिए उतार चरहाव काफी रह सकता है क्योंकि RBI की पॉलिसी है बैंक निफ्टी के एक्सपाइड है तो उस लिहाद से उतार चरहाव बना रहेगा और एहम लेवल्स आपको बता दिये हैं इसका आप ध्यान रखें बैंक निफ्टी के लिए और निफ्टी के लिए भी ये सला चलिए अब आगे बढ़ेंगे इन निक्स पर तो हमने रनीती समझी लेकिन एक बार समझ लेता है कि किन शेरों में आज ट्रेट करें हमारे साथ एंजल बन से दिवांग शाज़ोड चुके हैं अगर निफ्टी को ट्रेट करना है तो स्टॉप लॉस और टारगेट क्या देख रहे हैं और स्टॉप स्पेसिफिक आइडिया जी बताइए अपने अगर बात करें निफ्टी की तो ट्रेंड और हम देगा पॉसितर है का पिया हम ने अच्छे रही देखी यहां पर एक कॉशिस अप्रोग चाहिए एक स्टॉप लॉस से यहां पर ट्रेड करना चाहिए निफ्टी बैंक निफ्टी में जहां तक लेवल्स की बात करें निफ्टी स्पोर्ट का सपोर्ट है 20,700 और 21,000 इक रिस्टन जोन है तो वाइं डिक्स की स्ट्टेजी रहतनी चे विध्टी स्टॉप लॉस समें टेखना चे निफ्के बात करें यहां पर फॉस्ट रही गा कोल्गर पामुली और हम कोल्गर पामुली का चाह्श्ट्र स्टॉक्चर देख ऑपॉजटेव ए है पार बॉर्ट उप्टी में स्ट तो मैं लगता है कि इसमें अभी भी आगे भी हमें मोमेंटम कंटिने राइन सकता है तो सेमेंस करेडने की सला रहेगी स्टॉपलो से रखना है 3775 टारगेट है 3940 ओके थांक्यू रिवांक आपका समय देने के रिंडिती सुझाने के लिए तो सीमेंस अच्छा लग रहा है 3940 के लक्षे के लिए और कोल्गिट पाल्मलिव 2365 के टारगेट के लिए आप यहां पर तेजी करके चल सकते हैं अब बात करते हैं खबरों वाले शेर्स की हमारे साथ मुंबई स्टूजियो से शरत दर्दू बेदू जो चुके हैं और जादा लॉंचेश देखने मिल सकती हैं फूट बिजनस की भी बात करें तो साउथ इंडिया में एक्स्पांशन की जाए इसकी भी बात की गई है और और प्लांटेशन कैपसिटी एडिशन इस पे भी फोकस किया गया है इसके लाबा बैंक ऑफ इंडिया का अल्मूस्स 4500 क्रोड का क्यो आईपी खुल चुका है इसका जब फ्लोर प्राइस है 105 रुपे प्रती शेयर का रखा गया है होनासा कंजियूमर कल यहाँ पे ब्लॉग डील हुई थी जहाँ पे उनकी जो प्रमोटर है पी जो फायर साइड वेंचर उन्होंने 2% स्टेक के बेक्वाली की थी यहाँ पे नौजस बैंक ने 25 राख शेयर को अब्जॉब किया था वही श्रीराम प्रॉपर्टीज में टीपी जी ने फुल एक्जिट मारा 10% स्टेक का हाला कि बाइंग हुई है तो BNP Paribus और Tara Emerging Asia Fund जैसे दिगज इंवेस्टर्स ने अब्जॉब किया है Swan Energy की भी बात करें तो प्रमोटर्स ने लगबख 3.5 करोड के शेयर बेक्वाली की है लेकिन जो बायर्ज है वो बड़े दिगज इंवेस्टर्स हैं सब्सक्राइब के बारे में बात कर लेते जहां पर प्रमोटर्स ने लगबख 4% के बेक्वाली की है जिसका कुल वैल्यू लगबख 380 करोड उपे का है यहां पर सिंगापूर गॉब्मेंट ने 20 लाग शेस को अक्वायर किया ग्रीन पैनल इंडस्ट्री यहां पर एक और कंपनी है जिन्होंने अपडेट दिया है जो रिसेंट जो आप कह सकते हैं साइक्लोन आ रही है सदन इंडिया में उसका इंपक्ट देखने मिल रहा है यहां पर उन्होंने का है जो उनकी जो MDF प्लांट है आंदर प्रदेश मे वहां पर disruption देखने मिली है क्योंकि साइक्लोन मिचवां का impact देखने मिला है और आखिर में सन फार्मा का बात करूँगा जहां पर उनकी आम ने licensing agreement किया है अकलारिस थेरपाटिक्स के साथ जहां पर वो immune related जो inflammatory diseases हैं उनको वो treat करने वाले हैं बहुत बहुत है शुक्ति आप अश्रद आपका ये सारी जानकारी देने के लिए तो धेर सारी खबरे हैं फार्मा स्टॉक्स में रहेंगे इस पर आप नज़र रखिए लेकिन आगे बढ़ते हैं और एक आपको एहम इवेंट के बारे में जानकारी दे दे बिजनस चैनल क के एतिहास में पहली बार कमोडिटी महाकुम्ब हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं छे घंटी की नॉन स्टॉप कवरेज कमोडिटी मार्केट की हर बारी बातों को सिर्फ छे घंटे में आसान भाशा में समझें नॉन अग्री मार्केट से अग्री मार्केट तक की पूरी कहा कमोडिटी डेरेविटिव मार्केट के हर कॉंट्राइट को इंडेस्ट्री के दिगजों से समझें। और फेरेविट। झाल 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 ब्रिक के बार आपका स्वागत है और बचलिए बात करते हैं कमोडिटी मार्केट पर नजर कहां रखे रनीती बताने के लिए हमारे साथ जुढ रहें के एरिया कमोडिटीज के अजय के लिए अजय थांग इस ओवर ही टीना वस्वदेश को समय देने के लिए बताए आज कमोडिटी मार्केट में कैसे ट्रेट करें पर बेच के चलना है 22640 का स्टॉप लो सकना है 6850 का लेवल हम गोल में देख पाएंगी वहीं अगर चांदी की बात करे तो बेस मैटल में भी जो गिरावाट आई थी जिसके चलते कल चांदी ने ज्यादा गिरावाट दिखाते विए दिखाई दिया है तो चांदी में भी आमें लगता है पीछाता साथ सो के बाउंस पर बेच के चलिए 76200 का स्टॉप लोस रहेगा 74800 का टार्गेट रहेगा ठीक है तो यह है सला इस वक्त सोने चांदी पर आपको दे दी गई है लेकिन अजय कच्छे तेल पर भी आपकी रहे लेना चाहेंगे वहां पर ट्रेट कैसे करें क्योंकि हम देख रहे हैं लगातार वीक्नेस देखने को मिल रही है तो इस तरो पर यहां सा और कर्रेक्शन देख रहे हैं अफिर खैदारी का मौका है अगर हम देखे तो कच्छे तेल में कंटिन्यू गिरावट है इस वक्ट भी ब्रैंट अगर हम देखे तो 77 डॉलर के करीब पहुंच चुका है टेक्निकली ओवर सोल्ड टैटरी में है तो आई थिंग के करेंट लेवल से शॉट की सला बिलकुल नहीं रहेगी जे जंग से हमने देखा पांच मैने के लोग पे कच्छा तेल पहुंच चुका है जुर जंग से एडिस्नल जो आउटूट कट एनॉंस हुआ है ओपेक से वो भी सपोर्ट नहीं कर पारा जिसके चलते हमने बड़ी गिरावट देखी ती बट टाइमिंग करेंट लेवल से कि साला नहीं रहेगी कि साइकलोजिकली भी 6,000 का जो लेवल है वो काफी स्टॉंग सपोर्ट है तो मुझे अज के लिए 6,000 के करीब लेके चलिए 5920 का स्टॉप रह सकी है बासर सो तो का जंप हम कच्छे तेल में देख पाएंगे अजय आखिर में बेस मेटल्स पर भी सला देजिए वहाँ पर कैसे ट्रेट करेंगे काफी डिसपॉंटिंग रहा है बेस मेटल में जिसम से डिमाड अभी तक आज आज अपक पिक अपनी करी बड़ चाइन के एफर्स के बावजूद भी कोई सपोर्ट है बीच में हमने जरूर देखा था कि सप्लाई डिस्टरबंस आउपूर्ट कट की वज़े से हमने एक अच्छा काचा जैली कॉपर और जिंक पर बनते विए देखा बट सस्ते नहीं कर रहा है लेकिन बिस्पाइड मुझे लगता है कि करेंट लेवल से शॉर्ट की सला नहीं कि क्यों मुल्टिपल अफ टाइम हमने देखा साथ सो नौ 10 का सपोर्ट कोपर लेता हुआ करेंट लेवल से बेस्पैटल में को शॉर्ट नहीं करना चाहिए काच करके कॉपर में मुझे लगता है एक बाउंस देखने मिल सकता है ठीक है थांक्यू अजय आपका समय देने के लिए और रनीती सुझाने के लिए तो कॉपर जिंक में एक हलकी तेजी के लिए आप ट्रेड ले सकते हैं क्रूड में भी तेजी करने की सला नाच्रल गैस पर हमने डिसकुशन नहीं किया लेकिं महाँ पर भी तेजी करके चलिए 234 के लक्ष देख रहे हैं अजय और गोल और सिर्वर में फिलहाल बिक्वाली करने की सला अब आगे बढ़ते हो कुछ और ट्रेडिन आइडिया आपके सामने रखेंगे एक्विटी मार्केट से और यहां पर जेम फिनांस की तरफ से हमें सन फार्मा में खरदारी करने की सला मिल रही है 1272-1285 के लिए स्टॉप लॉस होगा 1218 का और इंफो एज में भी तेजी करने की सला है पहला है अदित्य बिला फैशन 252 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस होगा 234 का और HFCR में भी तेजी करने की सला है 305 का होगा टारगे स्टॉप लॉस हुजा रहे है 278 का और स्वास्तिका इंवेसमें पहला है जे के पेपर कर पेपर शेरों में भी अच्छ का होगा लक्ष स्टॉप लॉस हुजा रहे है 288 का निर्मिर बांग ने भी दोरों मिट कैप स्टॉप में ही तेजी करने की सला दी है पहला है स्वान एनरजी तेजी करके चलिए 465 के लिए स्टॉप लॉस होगा 430 का और ग्लैंट फार्मा भी अच्छा लग रहे है ने ते रिडारी करके चलिए 1480 का होगा टार्गेट स्टॉप लॉस होगा 1415 का और EU स्मॉल फाइनस बैंक यहां पर भी तेजी करने की सला है 780 के टार्गेट के लिए स्टॉप लॉस है 745 का तो रुजायन जो हम देख रहे हैं वाज मिटकैप स्टॉक्स की तरफ जादा है मिटकै बढ़ेंगे और कुछ ब्रोकरिज रिपोर्ट पर भी नज़र डालेते हैं पहला है जूबिलेंट इंग्रेविया यहां पर इंक्रेड ने अपनी रिपोर्ट जादी की है और रेडियूस की राय दे रहे हैं टार्गेट में भी कटौती की है 374 से घटा कर जो नए लक्ष देख रहे हैं वो 364 का है 364 का लक्ष देख रहे हैं तो इस पर नज़र अखे जूबिलेंट इंग्रेविया पर इसके अलावा एशियन पेंट्स की मैंगेजमेंट मीट हुई थी जिसके बाद बैंक्वाईरी ने जो अपनी रिपोर्ट जारी की है उसमें वो आपपरफॉ जो निकल कर आए हैं उसमें उनका कहना है कि पावर डिमांड अभी फिलाल काफी अची नज़र आ रही है और पावर जनेरेशन में आगे बढ़त होने की उमीद है तो पावर स्टॉक्स पर आप नज़र आखे कल ने देखा था कि पावर शेरों में अच्छी तेजी भी दे बजाज आटो पर भी रेटिंग घटा दी है लेकिन लक्ष बढ़ाया है यापर लक्ष 5,670 से बढ़ाकर 6,382 का किया है और हीरो मोटो कॉप में भी लक्ष बढ़ाया लेकिन जो रेटिंग है वो घटा दी है रेटिंग घटाकर खरदारी से आपर फॉर्म की दी है लेकिन लक्षे 3701 से बढ़ा कर 4127 का दिया है और TVS Motors पर अपने बिकवाली की राय क्रायव रखे हुए हैं लक्षे 1206 से बढ़ा कर 1378 का यहां पर देख रहे हैं अब एक ब्रेक लेने का वक्त है और ब्रेक के बाद हम आपके लेकर आएंगे खरा सौधा आप बने रिया मर्जा नमस्कार को मोडिटी क्या है क्या है क्या है क्या है क्या सोना और चावल भी क्मोडिटी में आता है कहते हैं फ्यूचर में बहुत पैसा है पर किसके फ्यूचर में क्या है क्या है क्मोडिटी मार्केट की ए बी सी डी इसे देखिए और समझिए छे घंटे की मास्टर क्लाफ और क्मोडिटी मार्केट पर देश के सकते वरे दुगजू का नगरिया और साती च्रेडिंग पर आम लोगों के हर सवालों के जवाब मिलेंगे देश-बहर की आम एजिनों को एक्सपर्ट्स करेंगे दूर सिर्फ 6 घंटे में कमोलेट्टी मार्केट की हर वारीटियों को समस्षद देखिये हमेरिटी बहाकुंद सिर्फ इतिना स्वदेश को लाओ इतिना स्वदेश को झाल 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 जाव में लगाता है दूसरे दिन कम्जोरी कल करीद 14% की गिरावट लेकिन टेक शेरों में खरेदारी से नास्टेक तेवाल संक्चर करुआ बन गिफ निफ्टी पहली बार 21,000 के पार्क मौचा करीब 80 अंको के उचाल के साथ दिख रहा भी जपान के बाजार में भी 1.5% की तेजी है लेकिन होंग कॉंग और चीन के बाजारों में कम्जोरी है उपेक की उत्पादन कटौती को लेकर अनश्टता से क्रूड में गिरावट ब्रेंट 77 डॉलर के करीब सोना छोटे दायरे में 2040 डॉलर के बाज़े विदेशी निवेशकों की भारत में जोरदार वापसी जारी एफाइज नेकल कैश मारकिट में खरीजी है पांच हजार दोसो तेइस क्रोड रुपे के शियर लगातार आठवे दीन खरीदारी का अंकडा बैंकोफ इंडिया का पैतालस सो करोड का क्यू आई पी खुलाकल के बंदभाव से पांच पसंट डिसकाउंट पर फ्लोट प्राइस एक सो पांच रश्रमलब चार दो आईशर बजाच ओटो और हिरो मोटो कॉप पर सीले से का डाउन ग्रेड हारा की बजाच ओटो और हिरो मोटो कॉप के लक्षमे की ब्रौतरी कहा तू विलर्स में वॉल्लिम ग्रोथ मजबूत लेकिन टेज रैली के बाद वैलिशन नहीं है सस्ते एशन पेंस पर मेक्वाईरी बुलिश आलपरफार्म रेटिंग कायम रखते वे दिया 3800 रुपीस का टांगट कहा दूसरे दो अगले दो कौर्टर्स में 10 पसंद से जादा वॉल्यूम ग्रोथ का एस्टिमेंट आज से शुरू होगी आरबियाई की मौनेटरी पॉलिसी कमेटी के बैठक 8 दिसंबर को आएगी पॉलिसी दरों में किसी बतलाव की उम्मीद नहीं है महंगाई और ग्रोथ को लेकर कौमेंटरी एहम हो जाएगी रिवन्त रेड़ी होगे तलंगाना के नए मुखे मंतरी कल लेंगे मुखे मंतरी पद की शपत तलंगाना में पहली बार बनेगी कॉंग्रस की सरकार और विजनस चल्ड के तियास में पहली बार कौमोडिटी मारकेट की हर बारिक्यों को असान भाषा में समझाने के लिए इटिना सुदेश लेकर आ रहा है कॉमोडिटी मारकेट की A, B, C, D इसे देखिए और समझेए छे घंटे की मास्टर क्लास और कॉमोडिटी मारकेट पर देश के सकते वरे दुगजों का नगरिया और साथी ट्रेडिंग पर आम लोगों के हर सवालों की जवाब लेंगी देश बहर की आम उजिनों को एक्सपर्ट्स करेंगे दूर सिर्फ छे घंटे में कमोडिटी मारकेट की हर वारीटियों को समझे देखिए कमोडिटी महाकुंब सिर्फ इटीना स्वदेश को अमस्कार बहुत-बहुत स्वागत आप सभी का खरा सौदा में मैं हूँ प्रियंका और मेरे साथ हैं अजे और तिम पीवी तो यूएस मारकेट से भले ही थोड़ी से सुस्ती दिख रही हो लेकिन इंडिया में जिस सरह से एफ़ाइस की ताबर तोड बाइंग के बीच में बड़ा नंबर एफ़ाइस की बाइंग का लाज कैप में बाइंग और आनी सोक्स में अच्छा मोमेंटम इन सब के बीच आपके लिए ट्रेडिंग के मौके का बने है एक किस हजार के पार तो आपको गिफ निफटी दिखाई दे रहा है तो क्या ये राली अब भी जारी रहेगी इसी तरह से चलना है इस सब पर आगे चर्चा होगी लेकिन एक और बाद बताने की बिजनस चैनल्स के इतिहास में पहली बार कमोडिटी महाकुम जिए छे घंटे की नौन-स्टॉप कवरेज कमोडिटी मारकट की हर बारीट बातों को सिर्फ छे घंटे में आसान धाशा में समझाएंगे नॉन अग्री मारकेट से अग्री मारकेट तक की पूरी कहानी कमोडिटी डेरिवेटिव मारकेट के हर कॉंट्राक्ट को इंडस्ट्री के दिगजों से समिलेंगे देखिए कमोडिटी महाकुम सुबा 10 बुजे से लगातार सिर्फ इटी नाव स्वदेश पर चले अब आज की ट्रेट की स्ट्राटेजी वनाने शुरू करते हैं सबसे पहले डिसकस करते हैं आजे के साथ की उनकी अप्जरवेशन ग्लोबल मारकेट पर क्या है कि जो भारत में हो रहा है वो अभूत पूर्व है इसा बहुत सालों में देखने को नहीं मिला है, जो जबरदस तेजी स्ते में चल रही है, और बहुत सारे रिजन उसमें से यह है, हमना पहले बात की, अब युएस में रेट कट की बाते बहुत ज़्यादा चले लगी है, रेट है तो बिल्कुल टेबल से चला गया, करूड भ जबरदस इकनोविक इंडिकेटर बता दिये थे, क्यों कि देश में इतनी जबरदस आर्थिक तीजी चल रही है, उसी का रिफलेक्शन देख रहे हैं, जिए आप कह सते हैं, स्टेट इलेक्शन ने एक बूस्त दिया, कल आपने जबरदस फॉल अप बाइंग देखी, मुनाफ़ असूली के बाउट साथ को देखने को मिले, पहले हम दस मिंट के अंदर घटे, रिबाउंड करके फिर बारा बज़े करीब अन्वाइंडिक देखी, तो यह वन साइडि ट्रेंडिंग मार्केट नहीं था, और इसमें सही यह मालम चलता है, कि अगर आपके पास बहुत मुटे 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 मुनाफ़ वैली लॉंग पोडिशन है, तो थोड़ा मुनाफ़ लीजे, लेकिन पूर्फोली लिकुडिट मत करिये, कोर पूर्फोली को चलने दिए, जब तक बहुत जरूरी नहीं आप पैसा लेने की, क्योंकि यह तेजी पना रुख पना के चले, कल भी अगर आप देखें, अगर आप निफ्टी गेनर्स दिखाएं डिटर साब, आपको नजर आएगा 5-10-10% के मूज निफ्टी गेनर्स में नजर आ रहे थे, आपको अदानी ग्रूप स्टॉक्स के अंदर 15-15-18-18% के मूज नजर आ रहे थे, तो PSU स्टॉक्स, इंडेक्स गेनर्स, निफ्टी गेनर्स दिखाएं ये डिटर साब, निफ्टी गेनर्स का जो आपको नजर आएगा, कि पूरा बजार का रुजहान इससे में, लार्ज कैप्स, अदानी स्टॉक्स, और PSU के तरह चला गया, करेक्ट, स्मॉल कैप इंडेक आप रियल एकॉनिमी से जोड़े में स्टॉक्स पे लगाएं पैसा, क्योंकि एक रियल एकॉनिमी को बूस्ट मुल रहा है, इस पुलिटिकल अंकर इंडेक्स से, और ये बात भले हम और आपना समझ रहे हो, कल देखे, डिया ने पंद्रहसों का सेलिंग किया, लेकिन गोर करना के पॉइंट ये है, अभी आपको शॉड करना तो भूल जाइए, ठीक है, मामूली मुनाफ़ा वसुली, अगर आपको अभूड कर रहा है, तो ट्रेडिंग पोड़े लेते रहे हैं, स्टॉक चर्निंग आपको करनी ही पड़ेगी, क्योंकि अभी हमने एक इक टाइम को लाग निशान में चलिगे थी, फिर फ्लैट बंदू है, तो बजार का रुजहान ये बला के रखें, ये सैंटा रैली आपको क्रिस्मस तक, नियू ये तक निराशनी करेंगी, चले ठीक है, बहुत क्रूशल पॉइंट से यानि ट्रेंड के साथ रहे है, बिल सार एकनॉमिक इंडिकेटर में लेबर डेटा रहे था, वो थोड़ा सा, इन फाट जिसना का रुमान तो से थोड़ा सा कमजोर है, लेकिन अज यूएस के ट्रेड डेटा, फिगर्स पर नंबर रहेगी, डाउट लगबद दूसरा देना है, जब 80 पॉइंट्स नीचे बजाज ओटो, हीरो मोटकॉप, इन पर डाउंग्रेड जाएं, बड़ी चाल चल जगा है, स्तियले से का क्या कहना है, आगे हम डिसकस करेंगे, ब्रोकिंग हाउस पर क्यू डाउंग्रेड की है, और साथी बैंक ओफ इंडिया का क्यू आईपी खुल है, तो इसमें पाटि बिल्कुल ऐसा होई रहा है, अगर ऐसा नहीं हो रहा होता तो बजार यहां तक पहुंसता ही नहीं, तो ग्लोबल मारकेट और एफाइस के नंबर के बेसिस पर ही यहां तक महुंचा है, अभी अजे और आप एक बार बार तीसरी चोथी बार आपने एक बात बोली, कि बुग जरूर करना चाहिए, ऐसा नहीं कि बाजार के अंदर तेजी आई है, कल ही जब बाजार के अंदर तेजी तब भी हमने का था कि एक लेवल ब्रेक होने का और शॉट कवरिंग आएगी, लेकिन अब मैं बोलूँगा वह शॉट कवरिंग नहीं आएगी, और यह मैं ख कर रहे थे, इसमें 40,000 क्रोड की इंडेक्स ऑप्शन की भी है, ऑप्शन करता क्या है, ऑप्शन आपकी स्पीड को डाउन कर देगा, खटम कर देगा आपकी स्पीड को, आप कैश से चल रहे हैं, आप FIS के डाटा के इस के नंबर से चलेंगे, लेकिन ऑप्शन जैसी 40,000 का सेला है ना, यह आपकी स्पीड को खतम कर देगा, अब आपके पास क्या होगा, पचास पॉइंट कमानी के लिए, डेट सो पॉइंट कमानी के लिए, आपका रिस्क रिवर्ड खराब हो गया, फिर आप बोलेंगे, हम नए आए हम तो फज़ गए, यहीं पर आके आपको थो कि ना, वेट कीजिए, उनको पचास पॉइंट, सो पॉइंट कमाने के लिए, इतना जोकिम लेने की जोरत नहीं है, तो उनको वेट करने की जोरत है, और जिनके पास पॉजिशन है, उनको तो सिर्फ ट्रेलिंग स्टॉपलस लगाना है, और किसी की कोई बास सुननी ही नही ही है उनको सिरफ trailing stopless लगाना है क्योंकि उनके दोनों हाथ और मूँ सीधा कड़ा ही है तो उनको तो trailing stopless लगाना है अब आप ज़रा nifty का data लिखा है या आपको screen पर दिखेगा कल फिर से nifty का अंदर ताजा खरिदारी हुई है जब जब निफ्टी के अंदर ताजा खरिदारी होगी short करने की opportunity गुम हो जाएगी लेकिन options का data और FIS का number हाँ एक और point भी है FIS का number already 49% long हो चुका है कल इसी month से हमने कहा था कि 42-43% है यह 50% तक 100% लेके जाएंगी वो लेके आ चुके हैं अब 50% के बाद जो आ रहा है ना आपके पास वो बजार की 14 तीजी के बाद आएगा तो उसमें FIS तो हो सकता अंदर आ जाएं लेकिन बजार और तेज हो जाएगा उसमें आपका risk और ठीक हो जाएगा उसमें में को थोड़ा डाउट है इसलिए मेरे डाउट पर आप कहे ना माने ना माने लेकिर अपने वित्ते सलागारों से पूछ लेना की टीन ओसे देश में डिंपी काल राजी तो कह रहे थे कि हमको profit book करना चाहिए थोड़ा थोड़ा profit book कर लेना चाहिए क्या वो ठीक कह रहे थे आप उन्हीं से पूछना मेरी बात मानना अब आते हैं आपकी जो लेवल्स आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं बीजार नोसो एकिस जार जिस पर आप आज लेंड करोगे यह रिजिस्टेंस एरिया है जैसे कल आपने लेंडिंग गी थी बीजार आट सो पे और कल क्या आप क्लोजिंग चेक कर लो कल आप बीज दर साड़े आठ सो क्यास पासी भी अपिस से क्लोज करके गए हो और अजे थोड़े पहले आपको बता रहे थे कि इंट्राडे स्विंग जा रहे हो पर नीची हो रहा है वह हाई विक्स की वज़े से हो रहा है क्योंकि विक्स होना पड़ेगा यह सपोर्ट है दो चीजों में काम करना है जिसमें डिप की बाद बोल रहा हूं कम से कम 20,500 तक आना चाहिए तो जो लोग आना चाहते हैं थोड़ा वेट कर लें 20-500 के आस-पास मौका मिल जाएगा एक्जामपल बता देता हैं दस लोट लेना चाहते हैं दो लोट, टीन लोट लेलो, साथ लोट के लिए रुख जाओ अभी ठीक उसके बाद आपको मौका मिलेगा ता आप एंटर कर जाना और जिनके पास है उनको तो सिर्फ ट्रेलिंग स्टापलस रगाना उनको तो कुछ सोचना ही नहीं है उनका पहला स्टापलस होगा 20-700 का और चाहें तो 20-500 का भी वो रख सकते हैं, बैंक निफ्टी का डाटा लेके आईए, वहाँ पर आपको बैक टो बैक शॉट कवरिंग मिल रही है, मैं एक चीज़ और नोटिस करा दू, आज बैंक निफ्टी की ना वीकली एक्सपारी है और आर्वे का फैंसला भी आना बाक प्लस लगाना उन लोगों को 46,500 का या फिर 700 का भी लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, जिनके पास पुरानी बैंक निफ्टियां खड़ी हैं, और जो नया लेना चाहते हैं, 500 पॉइंट का कम से कम डिप की वेट करो बैंक निफ्टी में, मिल जाएगा, थोड़ी बहुत प 500 की रेंश में करें, यह रिस्टेंस एडिया भी है, देखें, आल टाइम हाई хाई आने पर रिस्टेंस होता नहीं है, यह सिर्फ कैलकुलेशन थे होती है, पुरानी डाटा के हिसाब से, आप रिस्टेंस कैसे ढूंडेंगे, बिस्टेंस हाई आ ही नहीं, तो मिलेगा कहा ठीक है अब डिब्पी तो यानि बैंक निफ्टी की एक्सपाइरी के चलते हैं वहाँ वालट अल्मूव आप एक्सपेक कर रहे हैं देकिन अधे सेम टाइम दो स्टॉक्स कौन से हैं जो व्यूवर्स को नजर रखनी है आज मैं एक बाय रखूंगा और एक सेल भी है मेरे पास आज का स्टॉक पहले मैं बाय रखता हूँ ए बी एफ आरल अदिटे बिला फैशन रिटेल एक दो बार हमने पहले भी आपको नोटिस करवाया कि इसकंदर रिस्क वर्ड काफी शांदर है मैं आपको कोई ऐसा शेर दे ही नहीं रहा कई दिनों से जहां पर आलड़ी वो चले हुए शेर्स हैं यह वो सारे शेर्स हैं जहां पर पहले ही अच्छे से मोमेंटम बना हुआ है अगर आप इसका चार्ट दिखा पाएं जो हमने ड्रॉ किया है वाँ पर आप आप देखें में fresh long positions भी बनी है 200 दिनों का average का breakout भी है यह वो चार्ट दिख पा रहें ब्लू कलर की लाइन है ब्रेक आउट 200 दिनों का average है और जो नीचे बिलकुल लंबी सी लाइन कीची हुई है वो इसका support area down channel से निकल के up channels की तरफ आता हो दिख रहा है इस चार्ट को अपनी आँखों मैंने draw की है वो आप एक बार दिखाएंगे आपको just reverse दिखेगा यह 200 दिनों के line के नीचे है और जो baseline है उसके भी नीचे है और यह अपने एक mega support area में को लग रहा है mega support area को तोड़ देगा और उसके बार नीचे के downward trajectory में चलेगा कल इसने participate नहीं किया तो page industry पूरी rally में भी in fact मैं बोलूँगा participate नहीं किया तो जो week है 100 week है जो तेज है 100 तेज है इसलिए दोनों share ऐसे है जिसमें भी momentum आया नहीं है आएगा और दोनों तरफ के मेंने trade आपके सामने रखे है एक sell का और एक buy का इसमें भी risk reward काफी अच्छा है अगर आप short करना चाहें एक मैं level आपके साम ने बड़ायता हम 39,500 तक आप इसको बेच सकते हैं उसके ओपर बेचना निशेद है मना है उसके ओपर आपको बेचना नहीं है उसके ओपर आपको रुख जाना है ये दोशियर है आज हमारे तरफ से चलिए आगे बड़ते हैं ट्रेल्स की बाचीट को हम अपने पैनलिस के पास लेके चलते हैं मैं सज्जय पटेल सोनी पटनायक जितिन गेडिया और संतोश मीना जुड़ रहे हैं बाचीट के लिए आप सबका स्वागत है बहुत शुक्रिया दूसरे दिन हमने जवरदस त कुछ समझ के लिए यही बाचीत हम आगे लेके चलेंगे और संतोश मीना पहला सवाल निफ्टी बैंक निफ्टी दो हजार पॉइंट की बैंक निफ्टी में राली हो चुकी है और निफ्टी यहां से भी गिफ्ट निफ्टी सो पॉइंट ऊपर बता रहा है 21,000 के ऊपर क् हरा चाहिए इस समय और अगर मैं पुराने लॉंग पुदिशन राइड कर रहा हूं तो मुझे क्या करना चाहिए सब्सक्राइब करना चाहिए वहां के टागेट देखने को मुझे रहेंगे वहां से कुछ प्रॉफिट बुटिंग या कंसुलिडेशन देखने को मुझे सकता है वहां पर आप कुछ मुनाफ़ा वसूली कर सकते हैं और फिर से पुल बैक आता है नीचे के और फिर से बैंक के मुझे देखना चाहिए मुली मुनाफ़ा वसूली से हिचकिये मत काफी चल चुका है बजार यहां से फ्रेश पुदिशिंज पुल बैक पर ही लें संतोष पीला का ये व्यू है लेकिन बैक 50 की लिडर्शिप कायम रहेगी जैपटेल बाता ये क्या ट्रेडिंग आइडिया लेक्या है आज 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 पहला मेरा पीक रहेगा बैंकिंग साइट पर बंदन बैंक की बात कर रहा हूं है कल के दिन में काफी अच्छा है यहां पर मुमेंटम दिखा हूं हमने 200 दिन के मुविंग एवरेज को क्रोस किया सपोर्ट जो मेगा सपोर्ट भी गोल सकते हैं अरूं 3 टाम सपोर्ट वहां पर लेके बांस बेक दिया ही स्टॉक ने हिस्टोपने हिस्टोरिकली मुझे लग रहा है तो एक दो दिन के लिए टाइम होगा मुझे लगए 2-4-3-0 का यहां पर हम टागे रखके इस टॉक में ट्रेड कर सकते हैं पर आपका पॉजिटिव नजरीया तो दोनों बाय कॉल्स जै की तरफ से सोनी मॉर्निंग आपके ट्रेड्स के आज के गुड मॉर्निंग एवर्यवन जो मेरा दो आज ट्रेडिंग पिक्स है पहला है पावर ग्रिड में पावर ग्रिड में कल और मॉस्ट 5% का अग्रेसिव ग्रेसिब लिए तो यानि कि वो जो ब्रेक आउट कल दिया था अबव तू बन फाइव लेवल वो अल्मस्ट इंटाक्ट है और रन अप राली यहां पर कंचिनू रहेगा तो पावर ग्रिड में कर सकते हैं तू बन फोस्ट आपलोस के साथ और टागेट्स 235-237 जो दूस जिसने 97% का रोलोव जिखाया है और ग्रासीम अगर हम देखेंगे तो 2000 के उपर पहली बार इस मन्त में क्लोजिंग आई है तो कंचिनू कर रहा है और अब ही जो उपर के कॉल राइटर्स जो थे अपने पोजिशिशन को एग्जिट कर रहे हैं अरांट 2100 के लव लव पे तो यहां पर एक ग्रासीम का पॉजिटिव वीव बन रहा है विट्स टॉपलोस अफ 2 0 4 0 एंड टागेट्स अफ 2150 2170 ठीक है अब तक दो मेमानों ने ट्रेड दिया एक ने डाल में भारत दिया है दूसरे ने दिया है ग्रासीम तो सिमेंट की कंपनीस तो आई रही हैं और ग्रासीम अच्छा डाटा है हमने भी इसको कल चेक किया था बट सिरफ प्राइज एक्शन बहुत उपर आ चुका था इसलिए हमारी तो हिम्मत ने उपाई लेकिं सोनी ने अच्छे से इसको कल्कुलेट करके आपके सामने रखा स्टाप्रस टार्गत अच्छे से नोट कर लिजेगा 21502040 का एक स्टॉप भी है जतिन केड़ी में हमार साथ है जतिन बहुत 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 शुक्रिया इसके लिए हम दो ट्रेडिमा एडिया देते हैं तो पहला है वो बालकृष्ना इंडर्स्टीज थे है तो बालकृष्ना इंडर्स्टीज में है हमने 4 दीनों की गिरावट के बाद कलके ट्रेडिंग सेशन में एक गुल्बैक देखा डेका 20 और 40 डेली अवरीज से सपोर्ट पे हमें बाइंग इंटरेस्स देखने मिल रहा है, हमें लगता है कि कल की जो रैली या तो कि पॉजिटिव मोमेंटम स्टार्ट हुगा, वो आज भी कंटीनू रह सकता है, इसके लिए बालकृष्न इंडेस्ट्रीज बाई रहे रहेगा, हमारा टारगेट 2700 के रहे लेकिन अर्डी चार्ट देखे तो 48 आवर एवरेज पे जाके सपोर्ट लिया है, तो मैं लगता है कि एक फिर से नही रैली स्टार्ट हो सकती है, वोकार्ट फार्मा में, हम इसमें स्टॉप लोस 337 का लगेंगे और तारगेट हमारे तीम्स को नब्ड़ क्या होगी, कर ला सदोष, आपके ट्रेज्स के हैं? कि ब्रेकाउट आए आद हिंदुस्तान जिन की बाद मिटिंग भी है, तो महां डिविदेन से ऐटेट को एगा, उसका भी आपके बात करेंगे, लेकिन दूसरा विदांता ठीक है? यह आपके पास दो स्टोउक्स आज बाइरडार के ठीक है? अब एक बार वो सारे स्टॉक्स भी समझ लेते हैं जहां न्यूस बेस्ट आक्शन हो सकता है और शर्द लेकर आए हमारे वो लिस्ट शर्द बताए जी बिलकुल कल शाम को जहें इंपोर्टन अनलिस्ट मीट हुई थी पतांजली की जहां पर जो है एहम जो बात कहेंगे मीट कि यहां पर प्रीमियम प्रोड़क्ट लॉंचेस पर जादा फोकॉस रहेगा और याद रखिए ओयल प्लांटेशन की जो कैपसिटी है उनकी एक्सपैंशन को लेके भी बात की गई थी सदन इंडिया में जो है फूड बिजनस के एक्सपैंशन की भी बात इन्वेस्टर प बात होते कि बायर कौन अब्जॉब करता है तो यहां पर सबसे पहले मैं बात करूंगा होनासा कंजूमर का जहां पर पी ने लगभग पी कंपनी ने दो परसंट स्टेक की बिक्वायली की लेकिन नौर्जिस बैंक जो नैशनल बैंक है नौरवे की उन्होंने लगभग 25 ल इसमें बायर के नाम इंक्लूड करते हैं सुसाइट जेनरल, बंदन मूच्वल फंड, SBI लाइफ जैसे दिगज इन्वेस्टर्स, साफायर फूद्स में भी अक्षन हुआ था, यहां पर प्रमोटर्स ने ओफ लोड लगभग 4% स्टेक किया था, लेकिन बाइंग में सिंग लगभग 20,000,000 शेयर अक्वायर किया था, ग्रीन पैनल इंडस्ट्री में भी इंपॉर्टन डवलप्मेंट है, यहां पर जो MDF प्लांट है उनके आंधर प्रदेश की उनको बंद करना पड़ा या इस्टेटमेंट आया है, और यह इसका इंपक्ट है क्योंकि जो साइक्ल और हमादरी स्पेशालिटी में आज सुबा इंपॉर्टन डॉस फ्लो आया है, जहां पर वो एक लिथियम आयन बैटरी की कॉंपोनेंट की फैक्टरी बनाएंगे, अगर निवेश की बात करें तो 4800 करोड का टोटल इंवेस्मेंट रहेगा अगले 5 से लेके 6 साल में, और जो फंडिंग होगी इसकी डेट और इंटरनल अक्वल्स दोनों से होने वाली है, पेटेम का भी आज शाम को बहुत एक इंपॉर्टन अनलिस्ट मीट है, जहां पर वो अपडेट बताने वाले हैं और आउटलुक रहेगा, उनके लोन डिस्रिबूशन बिजनस को लेके, औ जो कि आज जो है फिनान्स मिनिस्टर पहली जो बैच जो ग्रांट की होती है, उसको पेश करेंगे और एक्सपेक्टेड है कि इन ग्रांट में सबसीडी बढ़ सकती है फटलाइजर की, ठीक है, तो फटलाइजर की सबसीडी बढ़ सकती है, चंबल फटलाइजर या कुछ पहले चले वे भी हैं, आज इसमें थड़ा और नोटिस करने वाले हैं, यह तो खबरो वाले शेर्स थे, अब जरह ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट भी फटावर से चेक करा लेते हैं, वमाक्षी हमार साथ है, वमाक्षी गुड मॉनिंग जरह बताएं आज की करते हैं, हम देख रहे हैं, कि CLSA की तरफ सर रपोटा रही है, और लाज लिए हाइलाइट कर रहे हैं, कि रिसेंट राली के बाद स्टॉक्स वेली वाल्यू नजर आ रहे हैं, वाल्यूम ग्रोथ में रिकावरी जरू नजर आई है, टू वीलर सेग्मेंट में, मगर अगर ह वी फास्टर ग्रो हो सकते हैं, ऐसे उमीद की जा रही है, ओवराल आईशा मोटर्स, बजाज आउटो और हीरो मोटो कॉपर CLSA ने अपनी राय को डाउंट्रेड किया है, और TBS मोटर्स पर हाला कि इन्होंने अपनी बिकवाली की राय को बदकरा रखा हैं, इसके अलावा जुबिलेंट इन्ग्रेविया पर भी हो फोकस करेंगे, इन्क्रेड की तरफ से रपोर्ट आ रही है, और इनका कहना है कि जुबिलेंट इन्ग्रेविया के प्रडक्स की जो डिमांड है ये गिर रही है, लाइफ साइविंस डिविजिन में जो चालिंज नसर आ रहे थे, अभी भी जा रही है, और आगे चलते हुए काफी सारे हेडविंस नसर आ रहे है और साइटलिकल रिकावरी भी काफी दूर है, तो इन फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए, इन्क्रेड ने जुबिलेंट इन्ग्रेविया पर अपनी रिड्यूस की राय को बढ़करा रह है और अपना टागेट पैस भी घटा कर त्री सिक्स्टी फोर रुपीस प्रतिशयर पर कर दिया है, इसके अलावा एशिन पेंस भी फोकस में रहेगा, मैनेजमेंट मीट हुए थी कंपनी की और मक्वाइडी की तलफ से रपोर्ट आ रही है, यह कह रहे है कि कंपनी अब फ मार्केट चेक गेन करना चाह रहे है, ग्रासिम फोकस करना चाहे, काफी इंपोर्टन है ग्रासिम को ब्रांड डेवलाप्मेंट पर फोकस करने के लिए और अब प्राइसिंग जो रीटेल वाटर प्रूफिल मार्केट है, कापनी अब डिटर्मिन कर पाएगी उनकी लीडर इनकी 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 सेशन्स हुए थे और लाज ली कंसेस ऐसा कहता है कि पीक पावर शॉर्टेज और भी रह सकते हैं करीब 18-24 महीनों तक पावर डिमांड की स्रेंट जो है वो इंडस्ट्रिल और हाउसोल्ट के तरफ से बूस्ट होते हुए नजर आ रही है, और केपेक्स जीडिपी ग्रोथ में के फेज में जो भारत अब आ रहा है, इसके चलते जो पावर की इंटेंसिटी है यह भी बढ़ सकती है, ओवर आल इसी के चलते हम लेखेंगे कि पावर स्टॉक्स भी हमारे रेडार पर रहेंगे, और राइट चलिए आगे बढ़ते हैं धेर सारी स् एशिन पेंट्स के बारे में, एशिन पेंट्स में दो बाते हुई है, आप एशिन पेंट्स का चार्ट देखें, शॉट टर्म चार्ट और लॉंग टर्म चार्ट, आपको नजर आया कि मोटा माटी यह थोड़ा सा अंडर परफॉर्म किया है, कल देखिए, डेज लो से एक चार्ट के बाइंग हो रही है, एक अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक आपके सामने है, और अब इन्होंने कल अपनी जो एनलिस मीट की है, उसमें ये भी बताया, कि ये बजट एंड आफ दे मार्केट में भी जाएंगे, अपनी बज़ार में अपना पेंट्रेशन बढ़ान और सुनी पटनाएट इस से में एशन पेंट्स का कैसा नजर आता है इन बातों पर? इन अजर आ रहा है, अपनूफ एन्योहाव तोवर्ट्स 3380 और इमेडियेट लवल पे अभी जो स्टॉप्लोस प्लेस कर सकते हैं, फ्रम करेंट लवल से अगर बाय करना है, तो एक पोजिशनल तोर से 3180 का स्टॉप्लोस हम प्लेस कर सकते हैं, इसका हाला कि एक सपोर्ट ज अच्छा राली आपको नजर आएगा तुवर्ट्स 3570 वो बहुत इंपोर्टेंट रहेगा, जो भी वो 3570 को क्रॉस करा है, उसके बाद आप इसमें एक बहुत थी स्ट्रॉंग फ्रेश मंथली ब्रेक आउट नजर आएगा इसमें, आप देख सकते हैं और उसके उपर वो अच्छा राली आपको दिखाएगा, बट वो अगें बहुत काफी लंबा पोजिशनल हो जाएगा, बोस्ट लाइकली फोर तु सिक्स मंस के बाद हो सकता है, तो उस चाइप आप देखेंगे डेटा कैसे होता है, बट अभी करेंटली 3180 स्ट्रॉपलोस के साथ 3380 और 3570 का अच्छा एक दो टागिस लगा कि आप इसको होल कर सकता है, ठीक है, यह ब्रेन के नीचे आने का फाइदा ओईल मार्केटिंग कमपनीज को भी होता है, और चलने के बाद भी ओईल मार्केटिंग कमपनीज वैलुशन के बेसिस पर भी पांच-सवड़े पांस टाइम यह सजे जी इनमें एक multi-month breakout आया तो मुझे लगता हम मोमेंटम बना रहेगा हमने एक consultation देखा है कि आज की से momentum पगरते नजर आएंगे मैं BPCL की बात करूँ बीपी से लग रहा है कि 480 का MJ आगे लिखा सकता है 580 क्रॉस करता है तो और मोमेंटम बनेगा तो इनमें बने रही है अपना इस्ट्रप्लोस ट्रेल करते चलिए इसमें मज़े सबसे स्ट्रों आयो सी नजर आते है इसका क्लासिकल कपन हैंडल फॉमेशन का बेक आउट आया एक सो चोड़ा के इससेंस का ब्रेक आउट दिया लग रहा है कि शायद यह आने वाले दिनों में एक सो पे इती से चालिस के लेवल पी दिखा सकता है तो इन इस स्पेस में बने रहना चाहिए अपने अस्ट्रों प्रो करेक्ट यानि नियर टर्म में कितना चल गया तो जो मैं बात बता रहा हूँ वो फंडमेंटल वाइशन है और कभी-कभी टेक्निकल फंडमेंटल आपस में लॉगर हेट सुभी होते हैं फंडमेंटली स्टा कभी भी सस्ता है अपने पांचियर अपर जैसे बीपील लेकिन इसलिए दो दिन में इतना चल गया है तो और अब आपको इसलिए आपको सोच समुझ से काम करता है तो या फिर डिपर आपको इंटर करना चाहिए तो पुल बैक पर इंटर करना चाहिए ओके एक सवाल था ठीक है जैफरीज की भी कुछ टेकवेज हैं कुछ पावर कमपनिस को लेकर वो सारे एक पर अगर आप दिखा पाएं तो जरह वो भी दिखाएं उसमें एक शेर है आई-ई-ए-X क्या इस सिरीज के लिए ये सोनी क्या बहतर शेर हो सकता है कल पर सो भी एक महमान के आई थी इसमें वो जो प्रॉब्लम थी जो इनकी पॉलिसी को फ्रेंट पे थी वो थोड़ा टल गया है मामला एक शेर का रेक्शन उतना स्ट्राउंग नहीं है काफी समय से एक सो चाली से एक सो पंतालिस की रेंज पर फसा हुआ है जैफरीज के पावर समिट के नोट साने के बाद आपको लगता है कि IEX के अंदर कुछ और रेडिंग होगी अब इएक्स का अगरना सिफ ऑप्शिंस चेन अभी अनलाइज करने जाओं तो उसमें काफी अग्रेसिव कॉल राइटर अभी भी पोजिशन है 145 और 150 इन फाट 150 की की कॉल में काफी अग्रेसिव पोजि करें और कुछ दिनों के लिए most likely एनों एक हफते के बाद या फिर थोड़ा जैसे वो यहां पर इन जादा करेगा और जितना वो टेस्ट करते जाएगा अपने ऊपर का रेजिस्टेंस अरां 145-150 वो रेस्टेंस बैंड को जितना टेस्ट करेगा उतना वो रेस्टेंस वीक इसको आपे कंडिशन लगा लिजे या तो 150 का ब्रेक होने का इंतजार कीजिए किसको अगर फ्रेश लॉंक्स लेना है या तो फिर आप यहां पर अगर अगर इंतजार कीजिए 140 का अच्छा सपोर्ट है 140-138 एक मैच आप स्रोपलोस लगा सकते हैं 150 अक्का टागेट पकट सकता है. The moment 150 क्रॉस करता है, उसके बाद हम इसमें फ्रेश राली देखेंगे, शॉर्ट कर्वी बहुती शाप निजर आएगी, towards 165. But वो most likely second half of the series में हो सकता है. First half में इसी consolidation में ही थोड़ा maintain हो सकता है, entire range पे. ठीक है. एक बार QSR Space में से Sapphire Food की बात करते हैं, क्या यह attractive zone में आते जा रहे हैं, क्योंकि आप जितने भी QSR stocks देखें, इस quarter में, last quarter में, लगाता है एक downside move पे हैं, लेकिन कल Sapphire Food में Singapore Government ने लगब 20 लाक share खरीदे हैं, तो क्या यह value zone में आते वे दिख रहे हैं, एक बार जै आप Sapphire Food या पर दूसरे QSR space भी जो attractive लग रहे हो, आप share करें उनके चार्ट के view Sapphire Food, continuously हम देख रहे हैं, हाय रहे हैं, हाय लो की pattern बना रहे है, daily chat पर पिछले महिने से, और अभी भी मुझे लगे कर के दिन में जो upside दिखाया, वो अभी मुझे लग रहे हैं, यह स्टॉक में जादा तर 1500 का पैला target आते हुए दीख रहे हैं, उसके बाद अगर वो cross हो गया, so वहां से भी upside आदा 1550 तक ही दीख रहे हैं, so Sapphire Food Sapphire Food पर थोड़ा cautious view रहेगा, जादा upside नहीं दीख रहे हैं, बढ़ा cautious ली ट्रेड कर सकते हैं, jubiland food और even zometo यह सब में काफी strength दीख रहे हैं, even jubiland food की बात कर रहे हैं, तो यहां पर जो upside दीखाया है, वो breakout 553 का वो अभी तक sustain किया हुआ है, और थोड़ा भी deep है, तो यहां पर buy करने की सला होगी, weekly chart पर काफी attractive लग रहे हैं, यह स्टॉक का 100 मुगिंग एवरेज के उपर continuously sustain कर रहे हैं, तिजे तीन विक से, और मुझे लग रहे हैं, यह continue हो सकते हैं, यह स्टॉक में आते हुए दिख रहे हैं, तो jubiland food वोड बी मैं प्रेफर्ट पिक इंक यूए से थीक है, पार्थिव शाह भी अमरे से जुड़ रहे हैं, पार्थिव बहुत है शांदार एली बाजार में चल रही है, भारत का market cap, 4 trillion के करीब पहुँच चुका है, cross कर रहा है, एक अपने आप में बड़ी सी re-rating देश की हो रही है, stock market की भी, economy की भी, अगर यह structural नजर आता है, क्योंगे कल S&P ने एक और बहुत interesting note निकाला कि 2030 तक हम third largest economy बन जाएंगे, जिससाब से economic momentum बन रहा है, तो एक section है market का जो 5-7 साल, 8 साल की भी cause लेता है बजार में, मोटा पैसा कमाता है, वो थोड़ा boring section है market का, वो डेली बजार की बातें करता हुआ, डेली भाव देखता हुआ, नजर नहीं आता है, बट काम अच्छा हो जाता है वहाँ पर, उस section के लिए 2-4 ऐसे stock बताईए, economic momentum दिख रहा है, हमें बजार में momentum बनता दिखी रहा है, बहुत भेंकर रेरेटिंग होई है लास्ट दो-तीन दिनों में, और अब लोगों को बहुत जादा मजबूती से कह सकते हैं कि, हमारी economy रेरेट होगी और तीस्टी लाजेस बन जाएगी, तो पाँच-साथ साल के साब से, सेफ दो-तीन stocks अगर आप शेयर करें, अगर हम हमारा बेंचमार्क अन्य बड़ी कंट्रीज के साथ करें, तो चाइना का स्टॉक मार्केट आज की तारिक में नौ ट्रिजन की साइज का है, as compared to their economy size of 17 trillion, हम जानते हैं कि वहाँ पर हमेशा valuations काम रहते हैं, because of corporate governance, US की बात करूँ तो 30 trillion dollar की सामने, trillion dollar की सामने stock market is 48 trillion dollars, और जपान का भी markets देखें, तो basically हमसे बड़ा है, तो उसमें कोई दोरा नहीं है, जब 2030 की बात कर रहे हैं, और अगर इस तरह का 7% का real growth momentum, उसमें अगर पास्ट का inflation आड करें, तो 11% nominal growth के momentum की अगर बात करें, तो उसमें कोई दोरा नहीं है, कि आने वाले 6 साल में, हमारे stock markets, another 3 to 4 trillion minimum आड करेंगे, अगर 3 trillion भी आड करते हैं, तो you can imagine the quantum of wealth created, not only from the existing company, लेकिन जो primary market से भी नहीं नहीं companies आ रही है, वो भी काफी wealth आड करेंगी, तो in terms of stock discussion, हमें लग रहा है कि I think कुछ proven winners है, तो बोरिंग stock है, लेकिन यहां पर अभी जैसे हमने देखा कि FPI इंडिया में आते हैं, तो उनके लिए पनेटिका मसाला है, सबसे underperforming large cap front line clear bank रहा है, और यहां पर में लग रहा है कि Valuation historical lows पे है, और जिस तरह का growth moment है है, जिस तरह के credit disbursement है, उनकी underwriting standards है, मुझे लग रहा है कि Boring investors के लिए सबसे शांदा return देने वाला stock HDFC bank बन सकता है, दूसरा stock रहेगा Reliance Industries, See Reliance Industries, अभी O2C company है के लिए नहीं रहे, वह segment में से हमें लग रहा है कि जिस तरह का CapEx से वो तो अच्छा ही करेगा, लेकिन जिस तरह का B2C segments है, जैसे कि जो retail assets उन्होंने बनाई है, जो store के footfalls उन्होंने बनाई है, not only that, Reliance Jio उनका जो vertical है, तहां से भी जिस तरह की tele density अभी उन्होंने capture किये है, और अभी Arpooz में, DVD में जो गुद्धी आ रही है, fiber to home connectivity में जिस तरह का penetration है, I think यह easily 2 या 3 company spin-off हो सकती है, और यहां से बहुत अच्छी शांदार value create हो सकती है, third company would be Adani Port, last week मुझे आता है, Adani Port का जिकर किया था, we just got lucky with the new flow, but very frankly speaking, आज के तारिक में भी 16 टाइन इभी EBITDA multiple पे है, और जिस तरह का उनका target है, कि 500 million metric ton का उनको जो cargo से वो process करना है, आप देखिए, I think that will add a fantastic 15% volume growth until 2030, तो generally यह company में उनके targets, already past में देखा है अबने कि पहले ही achieve करती है, due to organic or inorganic growth, लेकिन यह भी बहुत चीप रॉक्सी है to be India's economic growth, and the fourth stock would be Maruti, लेकि Maruti एक ऐसी country है जो लोगों का inspiration पूरी करती है, पहले मुझे यहादे 5 लाग की गाड़ी वोग करती है थी Maruti उसकी, अभी लोग 12-15 लाग की गाड़ी की बात कर रहे है, and I won't be surprised कि आने मुझे तीन-चार साल में Maruti काड़ी की asset selling price 17-20 लाग हो जाएगी, तो यह भी एक अच्छा stock है, क्या बात है, चार-चार शांदार भेतरीन stock large cap universe से, जहाँ ज़ादा flows आ रहे हैं, और medium term में बोल रहे हैं कि last cap ज़ादा चलेगा, Reliance, Adani Port, Maruti, और HDFC Bank, बहुत ही शांदार, चलिए वापर हाजाते हैं, long term से, अब short term, medium term, वापर हाजाते हैं, मैं बात करना चाहूंगा, IEX की बारे हैं बात की, डिंपी ने, यह जो जिफ्रीज का power conference हुआ है, इसमें दू-तीन बातें बहुत important निकल के आई हैं, आप और हम, अगर last 8-10 साल, 2 साल से, क्योंकि हम और आप प्रशान जैन तो हैं नहीं, कि 4-5 साल से power stocks लेके बैठे हुएं, हम लोग तो चलते हुएं माल को देखते हैं जादा, तो इसमें डिंडे साल के अंदर जादा तेजी आई, हरकत आई, लेकिन अगर आपने से पैसा कमा लिया है, अच्छा पैसा कमाया है power sector में, चाहिए power lenders हो, power gencos हो, जो भी है, तो आप इसको जल्दबाजियें बेचे ना, क्योंकि जेफ्रीज ने कल एक बड़ा भेंकर power summit किया, बड़ी-बड़ी दिगज कम्पनिया बोलाई, एक्सपर्स बोलाई, और वहां से रिकल के यह आया है, कि 2030 तक भारत का power sector में भीशर ग्रोथ जारी रहेगी, इन फैक रहने यह भी कहा है कि 18 से 24 महिने तो demand supply mismatch भी हो सकता है, demand जादा हो सकती है, क्योंकि एक industrial cycle, capex cycle शुड़ू हो रहा है, और इसलिए आप जल्दबाजी ना करें, अपने power stocks बेचने में, तो बापस हैं और हम बात करेंगे power financiers की power transmission companies की power grid, यह stock में discuss करना चाहूँगा, जतिन गेडिया के साथ, जतिन power grid, अगें large cap है, FIS का पसंदीदा बन सकता है, जो दीदेरे लॉट रहे, 13 महिने में, तीन महिने में देखिए, इसमें कुछ corporate action rate बात करेंगे यह बेटर रहेगा, 222 का भाव है, लेकिन थोला सा चला भी हुआ है, इस भाव से आप लेंगे या किस भाव पर मिले, तो नई position मिनानी चाहिए, अगर जो power grid बात करो, तो मेरे को लगता है कि तीन वीक का एक consolidation को कल की trading session में चार trading session तो momentum जाड़ी जरूर रहता है, तो मेरे को लगता है कि जो breakout आया है, उसमें अभी भी steam बाकी है, मेरे को लगता है कि 235 से लेके 240 तक का ये upside potential है, इसमें तो PCP trader को या तो investor को buy करना है from short term perspective, तो मेरे को लगता है कि current levels के भी risk reward favorable है, तो यहां पर long किया जा सकता है for a target of 235 to 240 और इसमें हम एक stop loss लगाएंगे 217 रूपे का, तो 217 रूपे के stop loss के साथ इसमें डेफिनिटली bind की position बना ही जा सकती है ठीक है, टन, ये इसी जेफरिस के note से दूसरा जो डिसकस हुआ और पावर ग्रिड था, पहला आई एक्स था जो सोनी ने बताया और अब आपको जदीन ने दूसरे श्टॉक के बारे में आईडिया दे दिया fertilizer stocks को लेकर भी बाचित हो सकती है ख़बर market के अंदर ये है कि supplementary demand जो grant दी जाती है 23-24 के लिए parliament में वो दी जाएंगे और खबर ये भी है कि थोड़ा extend करके दी जाएंगे ने कि जितनी demand है उससे कहीं थोड़ी जादा उनको पैसे दी जाएंगे और ये typically चुनावी साल में होता भी है और आपको एक छोटा सा analysis हमने कल भी आपके सामने रखा था कि बीजेपी जातर शेहरों में जीती लेकिन जहां पे Congress के दूसरी पार्टी को वोटा है वो टिपिकली रूरल एरिया था तो इसलिए बीजेपी को रूरल एरिया में और पैट पलाने के लिए थोड़ा और काम करना पड़ सकता है जो सीधा रूरल एरिया से ही connected हो तो उसमें fertilizer एक की रूल अपना आएगा तो इसलिए हम जरा आप पता कर लेते हैं संतोष जी से पता करते हैं संतोष जी जरा चंबल fertilizer देखिए और अगर इसके अलावा भी कोई और आपको share दिखता है fertilizer stock में जो ठीक है इस समय वो भी आप बता सकते हैं हमारे तरफ से चंबल है सर जी डिंपी एक चंबल fertilizer का चार्ट तो अच्छा है यहां पर एक अच्छा momentum बना होगा चोटे stocks में एक अच्छा structure बना होगा एक resistance का breakout आया यहां पर आपको 300 की upside देखने को मिल सकती है अगर भी खरीटता है तो यहां पर stop loss भी चोटाई बन रहा है तेन सो तेविस का प्लेकिन जो strongest counter है कोरोमेंडल इंटरनेशनल इस स्टॉक में एक 52 विक हाय लगाया और इसमें जो momentum जो बना होगा है काफे strong है लग रहा है कि यह शारी stock 1300 रुपर तक की upside दिखा सकता है तो यहां पर नज़ा जगिए यहां पर 1180 का stop loss लगाई है यहां पर करीबन 100 रुपर की upside दिखने को मिल सकती है तो यहां स्पेशालिटी केमिकल अग्रो स्पेस के stocks action में आ चुके हैं और स्पेशली यह CDMO बिजनस वाले stocks भी तो कोरवेंडल में कल भी action था कल भी हमारे closing show में BTST trade भी था और आज संतोश भी recommend कर रहे है कुछ और stocks की बात करते हैं जहां कल blocks भी हुए Swann Energy जो अच्छा खासा move में 78% वहां पर promoter ने ब्लॉकसल क्या लगबक 352 करोड की वहां पर लेकिन buyers बड़े थे Soggen, SBI Live, Bundan Mutual Fund Swann Energy में एक बड़ी move पिछलो दो दिन में आई है क्या follow buying भी आज देखने को मिल सकती है Soni प्रियंका जी Swann Energy में मैं जहां तक देख सकती हैं 465 का एक resistance है उसको अभी तर्क्रॉस किया नहीं है और कल की move में भी वह उसी resistance के पास से थोड़ा सा नीचा आया है थोड़ा profit booking या फिर थोड़ा नजर आई है So, एक resistance रहेगा 465 को क्रॉस करने की एक कोशिश रहेगी The moment वह कर सकता है क्रॉस कर सकता है बाद हम वहाँ पे एक अच्छी से राली देख सकते है towards 510 levels So, काफे important रहेगा नीचे के तरफ आला इसका support अच्छा बन गया है 427, 438 base में से So, अब 427 जब तक होड़ करता है वो डेफिनिटली कोशिश करेगा resistance break करके 500, 510 के तरफ जाने के लिए ठीक है तो ये तो बात होई Swan Energy पे लेकिन एक बार बात करते है बजाज ओटो और Hero Motor Cop पर भी और इन पर CLSE का एक डाउंग्रेड आया एक बार वो पॉइंटेस भी लेकर आते है कि क्या बड़ी बाते गई है और किस वज़े से इने डाउंग्रेड करने की बात हो रही है क्योंकि अच्छे बड़े stocks चल चुके है टूविलर स्पेस में एक अच्छा momentum है तो auto sector पे CLSE किराया है और उनके साबसे margin पर क्योंकि जो cheaper electrical two-wheelers आएंगे उनसे इनके margin पर impact पर सकता है जो premium motorcycle segment में है ठीक है क्या इस report का एक आज downside देख सकता है एक pressure देख सकता है इस चौक पर प्रॉफिट बुकिंग देख सकती है जतन आप बताए देखे ये जो भी आपने auto stocks के नाम लिए hero motor cup बजाज auto ये सब के trend बहुत ही strong है और में को लगता है ये जो report आई है वो हमें as an opportunity to enter लेनी चाहिए definitely a major reaction हमें देखने मिल सकता है on the downside में को लगता है कि technically trend बहुत ही strong है और में को लगता है कि ये जो dips आती है वो इन्हीं डिपोर्ट के कारणे कभी-कभी आया चाती है तो में को लगता है कि ये जो dip आईगी तो उसमें हम definitely buying का ही recommend करेंगे technically strong है तो buy on dips की सला बन गी है auto sector ले नवमुरे ने आज एक काफी interesting report निकाली है बड़ी थी rally और जो political stability की तरफ बढ़ रहे है हम उसको बोलते हुए नवमुरे ने कहा है कि structurally वो इंडिया के उपर bullish हो गए है और buying on dips का रुजहान मराने की बात करते है policy continuity दिख रही है political continuity दिख रही है उसका फाइदा भारती markets को नज़र आएगा और उने ये कहा है China plus one का जो narrative बढ़ रहा है चाइना से पैसा निकल रहा है वो बढ़े market देख रहा है भारत उसका फाइदा ले सकता है और उसका beneficiary हो सकता है और ये भी कहते हैं कि high quality stocks थोड़ा सा महेंगे मिले तो जरूर लीजे आप क्योंकि FDIFIR देश में बढ़ने वाला है उन्होंने एक list दिये ICSEI Bank, Access Bank, L&T, Reliance, Godrich Consumer, Fortis, M&M और You Know Minda पार्थिव एक stock इस पूरी list में से मैं आपके साथ शेर करना चाहूँगा M&M जी यहाँ चला हुआ है नीचे थे बिलकुल लेकिन आज M&M ने ये भी बोलाई कि एक नया प्लांट लगा रहा है जो चार साल में आके बन जाएगा In fact, उन्होंने बोला कि चार साल में हमें capacity, overall capacity कमणी के double करनी है जब M&M जैसी कमपनी बोले, देश की सबस्वरी ट्रैक्टर और farm equipment कमपनी कि हमको चार साल के अंदर अपनी overall total capacity को double करना है तो क्या यह व्यू दिखा रहा है, यहां से अर्णिंग प्रॉस्पेक्ट्स कमपनी के कैसे नजर आते हैं सतरा सो के हिसाब से, मैं छे मेने आट मेने का भी नहीं ले रहा हूं, मैं उसके beyond दिख रहा हूं अगर आप OEM जो पैसेंजर वेहिकल सेगमेंट की जो कमपनी से, उनका total capex intensity देखे तो इस करीबन 80,000 करोर Tata Motors is talking of putting up 18,000 crores in the next 4 to 5 years, Maruti ने करीबन 20-22,000 करोर की target दी है Hyundai ने भी करीबन 17-18,000 करोर का target दी है, इस तरह के मिना के M&M की अपनी जो बात की तो और आउं 80-90,000 crores का OEM का capex है, और अरड़ी यह capital work in progress चालू हो चुका है और on the whole, हर एक जो vehicle manufacturers है, their guiding के उनको उनका जो volume है, वो आने वाले 5-6 साल में double करना है तो बुस्टु शो के M&M जैसी company भी बहुत beneficial होगी और सबसे चीवात ही है कि M&M की investors को एक बड़ा लाभ यह मिलता है कि उनके पास one of India's largest farm equipment segment है जो relatively काफी profitable है लेकिन fortunes of the rural economy पे dependent है I am very confident कि government definitely rural economy पे बहुत focus करेगी क्योंके वहां पे I think अभी देखा है कि it is not firing with all cylinders तो that will directly benefit companies like M&M तो M&M is definitely a very good stock for the long term Utility Vehicle और जो SUV segment है M&M ने बहुत अच्छी शांदार pipeline दी है और वहां से भी उनने अच्छा market share गानर किया है EV में भी they are now trying to be the second mover after Tata Motors M&M I think valuation के लिए से IPPM अच्छा लग रहा है प्रादर में चार से पांच साल में I won't be surprise कि यहां से minimum double हो से साल में double की कोशिश कर सकता है यह stock यह आप ड़ज़र बना के रखें जैपटेल औरवंदू farma को देखिए 1000 जब से cross किया है थोड़ा सा समय बिता रहा है यहां पर क्यूटू के नंबर बहुत मजबूत आए थे लेकिन हजार हजार पच्चिस के देखिए एक बैंड में आ गया यह क्या यह comfort दे रहा है आपको इस बहुत से long के लिए यह आप अवाइड करेंगे मुझे लग रहा है मुझे लगए टाइम करेक्शन में अभी फर्स के आए 1000 के लेबल जब से आगया यह स्टॉक में 1100 हजा के बित में काफी काफी कॉंसरेटिशन चल रहा है और next move के लिए थोड़ा प्रिपेर हो रहा है मुझे औरो फार्मा पर काफी बुलिश वियो है मेरा फार्मा सेक्टर बर भी ओवराल बुलिश वियो है आने वाले दिनों में सो औरो फार्मा अगर कोई भी डीप पर मेरा राउंड हजार के अराउंड भी मिले तो buy would be definitely recommended at this point मुझे लग रहा है यह स्टॉक में 1200 से 1300 तक के टागेट तीन में में हम देख सकते हैं तो औरो फार्मा को long definitely करना चाहिए कोई भी डीप मिले I guess around 21 day moving average तक एक डीप मिल सकती है जो just narrow range around thousand के around 995 का वो टीप है तो वहां पर buy करने की सला होगी औरो फार्मा पर और 1200 से 1300 के बीच में I will suggest कि यह stock आ सकता है दो तीन में थीक है तो इस पर view और विद्व फार्मा पर जैपतेल गले के नब हमार साथ Sanjeev Vaseen जोड़ गया आई उन से बात करते है Good morning Sanjeev जी आपने कल Asian Pains भी दिया था और Asian Pains पे इंफाट आज एक बुलुष वी आया एक तो यह कॉल आपने बहुत ताइमली दी अदर्वाइस और कॉंसे आपके बड़े ट्रेट्स है आजके अजके आपको अजके अजके आपको अजके नहीं जी मैंने दो आपते तीन अपते पहले दिया था प्रियंका जी और मैंने उस समय कहा था कि यह आउट परफार्मर होएगा यह जो एक टो वीकनेस इन क्रूर और साथ में मैंनेजमेंट इस व्री आप्तिमिस्टिक साथ में अज़ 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 आपको जितने बैंक्स दिये थे कोटक, ICICI, AXIS, BANDAN BANK, PNB, FEDERAL BANK सब आउट परफार्मर हैं आज अगें मैं Asian paint पे रिए ट्रेट करता हूँ Crude at 72 डॉलर मीन Asian paint should be a big beneficiary और जो यह competition का threat थ्रा from Gassim and Jindal I think it is overdone हमने देखा एवन पातांजली has existed despite पातांजली, Lever and Colgate have existed and done better than that लो इंडिया बहुत mass consumption है 2-3 player के आने से कोई फरक नी पड़ता Buy Asian paints, target of 34.50 IGL ने बहुत consolidation और weakness देखी after the talk of you know CNG being done away with लेकिन वो सब में 5 साल लगेंगे IGL की management बहुत optimistic है और वो कह रहे हैं जो new registrations है जो पराणी registrations है और उसमें 15 साल का license है वो अभी भी उनकी consumption बहुत strong है तो मुझे लगता है IGL is a perfect player 4.40 का target मुझे near term में 4.75 भी आजाए कोई बड़ी बात नहीं 3.90 का stop loss रखिए And last but not least DLF देखिए मेरे को लगता है आज IT और reality में ज़रूर buying आईगी These are very very visible place और यहाँ पे मुझे लगता है out performance है 6.50 में लीजिए 6.35 का stop loss 6.85 का target यह 3 मेरे picks है आज के लिए बसीन साब आभी आपने DLF के साथ साथ Real Estate के एक और जोटी स्कुआए सेक्टर हो था IT आपको ऐसा लग रहा है कि IT के अंदर buying आएगी सब उसके reason गिनवा सकते हैं कि क्यों आएगी और उसमें से share कौन सा चलेगा कल-कल आपने साथ देखा हो तो सारे 3% वापिस Apple was up और Apple is again hitting new highs 7 stocks in the Nasdaq have led to 58% rally in the IT basket or the Nasdaq out performance दूसरी बात despite markets being a debtor high रुपी is over there only in fact लोग 2 पैसा वी क्यों होता है और thirdly IT में जिस तरह से हमारे you know transcending हुई है और our companies they have been cash generators मुझे लगता है IT is now going to participate और मुझे दोनों LNT के shares LTIM और LTTS ये दोनों बहुत reasonable है along with persistent mid cap IT में पैसा डालिए LTTS is my topic LTIM and persistent ये तीनों शेहर यहां से 20% भी बढ़ जाए कोई बड़ी बात नहीं बसीन साब एक हिस्सा है बजार का जो बहुत जबदस चल रहा दो दिन से मैं बात कर रहा हूँ अदानी ग्रूप स्टॉक्स की दो दिन में 22% मूव तो ठीक है लेकिन एक एक स्टॉक में 2000 क्रोलों की delivery based buying हो रही है आपको याद होगा कि कुछ समय पहले जब वो hiddenberg report आई थी इनके against और stock गिरे थे वहाँ से राजीर जेन जो बड़े investor रहोंने बड़ा पैसा कमा लिया लेकिन मैंने विज ने भी debt cut करने की कैपेस तो थोड़ा slowdown करने की non core assets को बेज देने की इच्छाएं जाहिर की और rebound आया आपको इन में से कोई stock पर कोई view है आपका क्योंकि बजार में काम बहुत हो रहा है interest बहुत है stocks के उपर ये थोड़ी सी कहावद दूंगा थोड़ा add करने को actually first week of February में मैं 3-4 conferences था आपके हाँ भी था और मैंने अपना neck out का जब गीदर भंकी भेचेंगे तो शेरों को खाईदना चाहिए और वही राजीत जैन शेर निकला तो शेर के यहाँ पैसा ऐसा आ रहा है कि हिसाब नहीं तो शेर मार्केट को आपको शेर भी बनना पड़ता है जब खराब news किसी concentrated rumor momering या और उसकी मज़े से आई you have to buy the underlying asset Adani Port and Ambuja both are in our portfolios from that February Fiasco they are more than doubled and we think they will triple Adani में अभी शरुआ आते है Ajay जी यह कोई businesses overnight नहीं होते है यह 20-20 साल की महनत और vision के साथ है you cannot have these businesses run only on you know good luck they have to run on debt and they have been serviced well और अब तो उनका their realizations are coming to the front तो कब हमने देगा 20-20-18-18% large cap index stocks में which is telling you के इसमें कितना underweight और shorting होई थी वो covering होई है और अभी तो शुरुआत है Adani Port और Ambuja as a disclosure हमारे portfolios में है और हमेने 50% upside तट भी भेचने का कोई plan नहीं है Adani's will lead 2024 much-much higher market cap can go up by another 20% शानदार जिग्रा वाली बात आपने कहें दी कि कई बार बजार opportunity देता है आपको share की तेरे जिग्रा दिखारा चाहिए अपना homework करके तो भी बड़ा पैसा बनता है बना फिर तो खेर छोड़ा-छोड़ा quick single गडबिल तो चलते ही रहते है बहुत शुक्रिया मेरी तरह पजाबी भी बना पड़ेगा जोड़े खटा रहेगा क्यों ब्रहांगा जी असी तरह दो लगता थे मोकाँ चुकांगे बिल्कुल चक्दिफटे नब्दिखिली बिल्कुल संजीर जी पजाबी देखे हमारे डिपी जी भी खुश है बिल्कुल पजाबी है तो कट्सर्ड है इंफाट थीक है बहुत बहुत शुक्रिया आपका दिन शांदार हो यहां पे इठिनाव सादेश पे बहुत ही शांदार ट्रेडिंग और इंडेस्टिंग की बाच्ची चर्चा जारी नहींगी जल्दी ही हम स्टॉक्स भी लेक्याएंगे नवरतना स्टॉक्स से पहले हम अश्याएंगे जो पतानली का अनलिस्ट मीट हुआ है इसके बड़ी फाइंडिंग जो निकल कराएंगे क्या स्टॉक को और फॉर्धर मोमेंटम दे पाएंगे पर पात्रव से डिसकस कर लेखेंगे को इक स्टॉक एक रीज में रहा है पात्रव अनलस्ट के जो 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 निकल कर आया है इसमें एक आप अपने उसके सारे इक इनकल देखिए शायद अधर भावि सकते हैं ग्राफिक्स पर सब कुछ था लेकिन सिफ इस पोट सेग्मेंट के जो बात कर रहे हैं उससरे लेटर तो कोई प्रॉटक नहीं है इनके पास अभी रहे हैं आज एक नजर रखनी चाहिए टेक्निकली भी आब बताए संटोष यहां से और अप्मूफ दिखती है ठीक है बैंक ओफ इंडियो का भी क्यू आईपी यह उपन हुआ है लेवग एक सो पांच रुपए पर एक बार बैंक ओफ इंडियो क्योंकि यह सारे पिस्यू बैंक्स जो है मिट कैप स्मॉल कैप पिस्यू बैंक सभी चल रहे हैं और लाज कैप भी अफकर्स तो क्या आप इस पर भी आज एक नजर रखनी चाहिए सूनी बैंक ओफ इंडिया मेरे ख्याल से थोड़ा अंजर परफॉर्म कर रहा है कंपर तू उसके बाखी पिर्स के साथ एक रेस्स्टेंस है उसका एक सो तरह एक सो चौदा में जब तक वह एक सो चौदा के ऊपर क्रोस करके सस्टेंग करता है तब तक यहां पर वो कंफर्म ब्रेक आउट नहीं आर दिख रहा है तो एक सो चौदा के ऊपर ही कंडिशनल बाई बनेगी आप उसके ऊपर ही खरीच सकते हैं 120 टारगेट के लिए 121,22 वहां से जा सकता है और वो ब्रेक करने के बाद 114 के बाद आपको जो स्टॉपलोस प्लेस करना है वो है बड़ी सिमेंट कंपनी के साथ सातना एक छोटी सिमेंट कंपनी में आपको बताता हूं शाय धूड़ने में थोड़ा समय भी लग जाए उस शेयर का नम है ककातिया सिमेंट इपर आप धूड़ सकते हैं के एक के नाम से है संतोजी आपके टर्मिनल पे होगा क्याश की इसमें में इक मोमेंटम देखने को मिल रहा है चोटी सिमेंट कंपनी अगब से वाजर एक पूजिशन चल रहा है तो कल अच्छे हाय वाल्यूम के साथ इसमें ब्रेक आया था इक इंपॉर्टन डर्सिस्टंस था इसका 244 का उसे के आसपास पास प्लोजिंग भी है तो ब्रेक आउट जैसा फीलिंग आपको दिलवा रहा है थोड़ा वॉल्यूम कम होता है बस वैसे आपको वैसे इतना भी कम नहीं होगा आप चाहें तो इसके अंदर एक ट्रेट ले सकते हैं अब आपने वित्तिसलाकारों से पूछ लेजेगा आज फिर से सवार पर इसे यहां पर जो है मार्केट आज के बाद अनलिस्ट मीट हुई थी और यहां पर प्रिविमाइजेशन पर फोकस पर जो है कमेंटरी आई है और सदन बिजनिस में जो है वो लॉंच करने वाले है ज्यादा प्रोडक्ट अस्पेशली बिस्कित सेग्मेंट पर उस पर भी फोकस मीट का दिन है और जो यहां पर वो अपडेट देने वाले और आउटलुक भी देने वाले फ्यूचर उनके लोन डिस्ट्रिबूशन बिजनस को लेके चौथा ग्रूप स्टॉक्स रहने वाला है फोकस में रह सकते हैं क्योंकि आज जो है फानांस मिनिस्टर प्रेजेंट क रहेगा हमारा पाच्वा स्टॉक है उनकी आम ने जो एक लाइसेंसिंग एग्रिमेंट के किया है एकलरिस थेरपी के साथ और यह इम्म्यून इंफ्लमेटरी डिजीज के लिए है ग्रीन टैनल इंडस्ट्री इस में फोकस करें तो यहां पर उनकी एमडीफ प्लांट में ड 4,800 क्रोज का अभी स्प्रेड आउट होगा पाच से 6 साल में और इंवेस्मेंट को जो है इंटर्नल अक्रॉल्स और डेट के जरीए जो है फंड किया जाएगा आठ्वा स्टॉक जो हमारा बिग बोल्ड ब्रोकरेज है वो रहेगा से का आईशर मोटर्स पे रिपोर्ट यह कि यहां पर रनप देखने मिल चुकी है इसके कारण जो है यह डाउंगेट देखने मिल रही है आखरी स्टॉक जो रहेगा खबर पर जो फोकस रहेगा वो रहेगा बंधन बैंक यहां पर एक इंपॉर्टन डवलप्मेंट आ रही है जो एक रिकवरी है क्रेडिट चाहिए जो फिनांशियल्स है उसमें एक अच्छी बंप देखने मिल सकते है यह थर्ड कॉर्टर में भी इसके कारण एक पॉजिटिव इंपाक्ट देखने मिल सकता है तो यह नौ स्टॉक्स है जो आपके रडार में होने चाहिए आज राइट, बहुत बहुत शुक्रिया है जिस्तरिक का मोमेंटम है 21,00 – 21,100 के असपास निफ्ती जा सकता है और वहां से हम एक प्राइंड फॉट बोफिट भॉप निफ्ती का पूरा दम्सम है 47,400 – 47,600 तक जाने का बिफॉर वी सी नू, सम केंड वफिट बोफिट वॉट बोफिच वॉट वॉट जा सकता है long positions को trailing stop losses के साथ hold करें या profit book करके चलें इंडेक्स पे ये सला रहेगी जहां तक stock specific action की बात है काफी अच्छे moves देखने मिल रहे हैं मेरे साब से यहां पे 2 stocks हैं जो आपके radar पे होने चाहिए पहला है PNC infra इस stock में हमने एक अच्छा सा breakout देखा है इस sector में overall तेजी है ही इसमें volume action भी था और near term averages जो है इसको भी cross करके stock ने कल अच्छी closing भी है यहां पे 360-365 के near term targets के लिए buy करें 344 यह आपका stop loss रहेगा जो मेरा दूसरा pick है that is AWS finances इसका setup जो है थोड़ा सा अलग है from PNC infra यहां पे आप देखे 1400 के आसपा stock ने इन्हें को अच्छा सा base बनाया है दो बार इसी level को test करके up move दे रहा है यहां पे आप इन्हें एक long position बने positional bet लेंगे तो better रहेगा बट मेरे हिसाब से near term के हिसाब से play कर रहे हो 15-20, 15-55 के दो levels है इनको target लेके चलें 14-60 यह आपका surplus रहेगा ठीक है अवास financials और दूसरा बता रहे है PNC infra दो share आपकी तरफ से होगे overall आप भी यह कहा रहे हैं कि nifty कंदर या bank nifty कंदर अब थोड़ा रुक के आपको चलना चाहिए एक छोटा सा break है तुरंट lottery break के बाद कुर्णगे अपको अपको उड़ा है कि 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 बाद अब फिर आपका स्वाकता और अब चले कुबारिटी मार्केट्स का अब देद देने के लिए मासत विश्व मुवन जुड़ गया विश्वा कल आपकी गोल्ड पर सेल की कॉल तो चली होगी अमश्वार बिल्कुल और कल जब इवनिंग सत्र में बंध होने से पहले 2500 के आसपास की गिरावट तो टार्गेट भी हिट हुए थे लेकिन आज की सुरुआत की बात कर लेते कि आज अगर आप देखे तो धीमी सु पर भी कारोबार हो रहा है 75500 के आसपास मार्च का नया कॉंट्रेक्ट चांदी का आज से सुरुआ है कच्छे तेल की बात करें लें तो यहां पर दबाब दिख रहा है हलकी गिरावट के साथ में कारोबार हो रहा है नैच्रल गैस पर भी एक परसंद के आसपास की है आपके लिए जहां पर गोल्ड फिर्ट से आज खरीदारी की सलाह रहा है जो नए साल में वापस से पूर्फोलियो में गोल्ड एड होंगे बहुत सारे फॉन मैनेजर्स की उससे फायदा मिलेगा हाला कि यह ट्रेडिंग कॉल है आज के लिए सिर्फ बाससदार 350 के टार् आखरी कॉल एडरी मार्केट से है हाला कि मार्केट अभी खुला नहीं है हल्दी की कॉल है खुलने के बाद आप यहां पर ट्रेड कर सकते हैं 15200 दिन के दौरान हल्दी का वायदा जा सकता है तो यहां पर खरीदारी की सलाह आ रही है बहुत बहुत शुक्रिया विश्वा इन सारी कॉल्स के लिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और ट्रेडिंग आइडिया दिसकस करते हैं हमां से निमेश ठककर जुड़ रहे हैं पार्थिव की जगह निमेश बॉनिंग शुक्रिया हमसे बात करने के लिए एक स्टॉक में आप से डिसक्रिस करना चाहूंगा जो कि प्रामल एंटरपराइज का स्टॉक ये सावर और नौसों में आसपाफ सी घुम्ता रहा इसका साथ ही जो है प्रामल फार्मा है वो चल गया है वह सी 2 पर चीश लेकिन जो में कमपनी है प्रामल एंटरपराइज इसके अंदर अब सिर्फ परामल कैपिल है, और हाउजिं देखे, बूर्मारिंग अजी जी देखे, NBFC स्पेस के अंदर, जब से हम लोग उन देखा कि पिछला जो रन लप था मार्केट का, वो NBFC स्पेस आया था और जब से ये डी एचेपल का और जो कुछ भी इस्यू मना है, तब से एक जो वैल्यूएशन इप्रिवियाशन मिल आथा NBFC के अंदर, उसके अंदर काफी regulatory changes हुए हैं, और जो NBFC रन करने का advantage था बिजनेस वाइस, वो उसके restrictions से बेंक के जैसे लगने लगए, इसलिए कही न कहीं जो है काफी underperforming growth लाने में जो है, वो sector को दिक्कत का सामना कर रहा है, मुझे लग रहा है कि यहां से gradual recovery जो ह अगर आप एक से दो साल का horizon है, तो इन current scenario आपको यह stock में 1100 तक देखने को मिल सकता है, तो view all over जो है, बुली से बायो डिप्स की strategy रखनी चाहिए, और 1100-1150 का target price set करके रखना चाहिए, इससा मना मानने, 1150 का target लिए काम करना चाहिए, आपको पिरामवल enterprises में, एक और stock जिसस करना चाहिए, जो consumer space से काफी end up form किया है, संतोष, डाबर, डाबर का बुरा समय घटा हो नजर आ रहा है, आपको लगता है, इनका बुरा समय खतम हो गया, या भी नहीं, स्टॉक में तेजी देखने को मिलेगी, तो मोमेंटम इतना नहीं रहेगा, तो डाबर में लग रहेगा, तो डाबर में लग रहेगा, तेजी रहेगी, उक और में पांसो पिचुतर, पांसो असी के target आसानी से अची होते है, ज़िए एक पांसो पैतारी स्टॉंग मेंटम थोड़ा स्लो बना रहेगा, एक बार एक कांटर लेकर आता है, CESC का ये भी बड़ा गेनर रहा है, in fact अभी आप ये 20,000 से 21,000 की राली देखेंगे, तो स्मॉल कैप स्पेस में CESC ने भी 23% गेन किया है, और इसमें तो अब एक न्यूस भी आ रहे है कि रिन्वेब आप नहीं हो पाएगी, Jay आप बता है, CESC मैंने दो दिन पहले रिकमेंड किया था, अभी भी मुझे लग रहे है ये स्टॉक में रहना पा सकता है, because यहां पर गवर्मेंट और प्टिक्लर रिनिबल स्पेस पर काफी मुमेंटम है, so I guess 130 would be something I am looking for in very short term, so CESC को बाइकर के च स्टेंड कर रहा है और वाल्यू के साथ कर रहा है, so upside momentum definitely intact है, but थोड़ा conscious way में ये stock को बाइकर नहीं है, step-by-step way में ये stock को लिना चाहिए, so 130 would be my first target, इसको break करेगा, so then 142 would be another target I am looking for in CESC as per the Fibone की चाहिए ठीक है, gift nifty आपको दिखा रहा था, 21,000 market खोल रहा है, 2950 पे, ये actually जो 21,000 वाली range है, थोड़ा resistance area है, 95 point उपर खोल रहा है, और अगर आज आज आपके top gainers फिर से check करेंगे ना, तो आज शुरुवारत में हो सकता है पहले एक गंटा, फिर से अडानी shares का दब दबा रहे, व इसके अलावा अगर आप mid cap category में भी चले जाएंगे ना, तो वहाँ पर भी अदानी के ही shares आपको सबसे उपर दिखेंगे, जैसे अदानी greens 9% उपर, अदानी energy 4%, ATGL 4% और इसके अलावा और भी कुछ अदानी group के shares है, तो आप आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, सबसे बेहतरी जो segment आच opening भी कर रहा हो, फिर से अदानी group के shares है, इसके अलावा, BPCL, Power Grid, Asian Paint, SBI और HDFC bank, यह कुछ एक और share है, जो जो आच खुलने के तियारी कर रहे है, ध्यान रखेगा, 21,000 के आसपास एक छोटा सा resistance area है, all time high पर resistance होते नहीं, बढ़ पुराने data के विस्टिस प ट्रेलिंग stop loss लगाएं, नए वालों को थोड़ा रुप जाना चाहिए, डिप के वेट करना चाहिए, लेट भी एक बार market open हो जाए, उसके अपने सारे फ्रस ले लीजेगा, अब आप advanced decline को भी चेक कीजेगा, यह कम से कम 1200-1300 shares का आज भी होना ही चाहिए, तेरह सोटी shares है, 2921,000 वाला वाज दिन भर में एक मिनिट, पांच मिनिट, दस मिनिट दे के आप उसको थोड़ा समय दीजेगा, उसके बाद ही अंदर आने की कोशिश कीजेगा, 47,000 के उपर कल की closing हुई थी, आज opening 47,000 के उपर है, 47,500 तक या 300 से लेके 500 तक की पूरी range यह बैंक निफ्टी क हाई पे, market all time हाई पे ही काम काच कर रहे है, 76,000 के करीब आपको पहुंच गया आता हो दिख रहा है, अब आते हैं जरा आज के top gainers पे, आफिर से चेक करेंगे, अडानी ग्रूप के शेर, अडानी एंटरप्राइज इस 3% उपर, पोट 2% उपर, एक चीज़ आप नोट कर र हाल भी का है, तो यहां से स्पीड कम हो जाएगी, और कुछ नहीं होगा, आप देखोगे, बीपी से लफ सिरफ एक परसंट उपर है, HDFC Life, Britannia, Access Bank, SCL Tech, इन सम्में बढ़त एक एक परसंट की है, शुरुआत में, लेटिट भी देखते हैं आगे कि और थोड़ा कितना वीक ह आज गिरने वारे शेर्स भी आपको शुरुआत में मिलेंगे, जैसे एक रिपोर्ट आई थी, उन्होंने का कि हीरो और बजाज की वेल्यूशन अच्छी नहीं रही है, तो बजाज ओतो आज धेड़ परसंट नीचे है, आईशार धेड़ परसंट नीचे है, हिंडाल को मे तेना सू शेर अडवांसिज हो चुके हैं, ये तेना सू से बढ़कर दो सू शेर बढ़े हैं, लेकिन लेवल्स नहीं बढ़ें निफ्टी के, तो ये बात ये है कि जो फ्रेंट लाइन बढ़े शेर जो इंडेक्स को मैनज कर रहे हैं, उन में दम नहीं अभी, एक मिनिट क आप स्क्रीन पर देख पारेंगे, पहले दोनों शेर का दबदबा अदानी ग्रूप का है, अदानी पोर्स और अदानी एंटरपाइजिस, फिर बीपी से लाता है, कुरूड का इंपक्ट लेके, एशेर पेंट भी कुछ वही है, रिपोर्ट भी है, उसके बाद HDFC लाइफ कंपनी, सन फार्मा कल की अच्छी क्लोजिंग, आज की अच्छी ओपनिंग, और इसके लावा, ओंजी सी, एक्सेस बैंक, और कुछ SBA, आज आपको आध-हरी परसेंट उपर दिख रही होंगे, जो शेर लाल निशान में, उसमें दो आटो कंपनीज हैं, आईशर और बजा हैं, क्या करना है, बस हो, यह बात मैं आपके सामने रख रहा हूं, प्रेंक आपको बतारी है, छोटे मजोले शियर्स के बारे में, आपको दिख रही है, कुछ पैक्स में, अधानी स्टॉक्स में, आप देखें, खुलें के बाद भी अधानी विलमर, खुला 2.5% के तेजी अधानी विलमर में है, टाटर केमिकल्स, यहां सो उडाश प्राइज को लेके पिरसें यूज है, 3-3% सेकंड टॉप गेनर है, मिट कैप स्पेस का, हिंदुसान जिंग, फिर से हच्पी सील जैसे काउंटर्स में, आपको मूव दिख रही है, पावर लाउं काउंटर्स आर पर भी जिन में मूव दिख रही है, एंजिल वन, इनका भी डेटा पॉइंट भी आया था और यहां पर भी 3% की तेजी आपको एंजिल वन में दिख रही है, कुछ इसरे स्टॉक्स में आपको APL Apollo, Metro Brands, और साथ ही कुछ MFI सेगमेंट के Credit Access Grameen, लेंडर्स में से Credit Access Grameen, जि में आपको मूव दिख रही है, लेकिन कैंप्स वहां पर 3% की गिरावट बढ़ चुका था पिछले 2 दिन में, वहां पर बायस बढ़े थे और उसके बाद आज थोड़ी Profit Booking वहां दिख रही है, सुजलोन में Profit Booking है, और कुछ Real Estate Countess में भी आपको Profit Booking दिख रही है, चल अज़ पर इसमें की स्टॉंग बनाता है, कल थड़ा स्टॉक पूलबग दिखाया था, लेकिन आज पर से स्टॉंग दिखाते हैं नज़र आ रहा है, यहां पर करिदारी करना चाहिए, आपका स्टॉपर्टी बं का ओपर में जो टागेट रहेगा, वन पर दुबारा बोल कर रहा है, यहां पर लॉंग पोजिशन बना सकते हैं, नियर टर्म में यहां पर जो टार्गेस निकल क्या रहे हैं, यह 1475 और 1495 के दो लेवल्स हैं, जिनके लिए आप पोजिशन ले सकते हैं, स्टॉपलोस इसका 1400 के करीब लेके चलें, तो न्यूजन सॉफ्ट्वेर इसक स्टॉपलोस लगा है, टार्गेट रहेगा 465-468. के साथ चल रहे हैं, सो आज के दिन में काफी अच्छा मोमेंटम यह स्टॉक दिखा सकता है, 270 तक के टार्गेट इंडिया समयन पर आते हो, मुझे दिख रहे हैं, स्टॉपलोस अरम 255 कर रहके यह स्टॉक में टेड कर सकते हैं, और अल्सो कल जो BTST ट्रेड में ने दिया थ और वो आज हीट हो चुका है, अराउंड 407 के बाव चल रहे हैं, सो जीके वेपर का BTST वाला प्रेड अच्छे से एक्जिक्यूट हो चुका है ठीक है, एक गुजरात अम्भूजा एक्सपोर्ट है, वो क्षियर हमने कई बार आपको नोटिस कराया, आज भी अच्छी ओपनिंग के साथ खुला है, एक बार जड़ा खुश आप चेक करेंगे, गुजरात अम्भूजा एक्सपोर्ट, G.A.E.P की नाम से होगा है पार जड़ात अम्भूजा एक्सपोर्ट, G.A.E.L. गुजरात अम्भूजा एक्सपोर्ट, वेल अगैन इसमें जो रीसेंट रन अप था, काफी शार्प था, अब ये बिलकुल अपने रेइसेंट्स जोन नेर टम पीक हो है, 380 से 385 का उसके पास आके रेस्ट कर रहा है, बट जिस तरीके का हम इसमें momentum setup देख रहे हैं हमें लग रहा है कि यह शायद cross हो सकता है there's a very good possibility कि अब यह इस near term resistance को cross करके 400 के तरफ एक move देगा तो मेरे सब से यहाँ पे slightly preemptive ही सही बट एक long position बनाई जा सकती है तो 400 आपका पहला target रहेगा 415 इसको अपना second target बना के चले और on the downside इसका जो support zone है यह 365 के आसपस निकल के आ रहा है so overall setup अच्छा है हाला कि volumes पर चले कुछ दिनों में थोड़ से taper होते हुए नजर आये हैं बट जिस सरी के momentum setup और जो इसका resistance होने इसके breakout के पास ही है हमें लग रहा है कि यहाँ पे एक fresh long position बिल्कुल बन पी है ठीक है बैंक निफ्टी 47,000 के आसपस आके अब रुखने की कोशिश कर रहा है 46 point की सिरफ बड़ा तबी बाकी रह गई है आप पांच मिनिट के बाद इंडिया विक्स और advanced decline चेक करना आप देख पा रहे हैं उपर से वापिस नीचे आए तो यह क्या होता है ना यह हलकी सी profit booking होती है क्योंकि gap मिल रहा है अगर gap नहीं होता तो यह पहले उपर जाता फिर नीचे आता तो कि gap मिल जाता है तो पहले खुलते ही उपर है तो उसके बाद आपको मौका ढूंडने के लिए थोड़ा नीचे आना पड़ता है कल भी यह हुआ आज भी यह हुआ अब यह tendency कितनी बार-बार repeat करेंगे यह इस पर doubt है मेरे को कि आप एक कल तो कर रहे हो आज भी आप वैसे करोगे परसो भी आप वैसे करोगे तो उस tendency भी मेरे को थोड़ा doubt है otherwise वैसे कोई दिक्कत नहीं है देखते थोड़ देर में और कुछ indices पर कुछ निकल गया आगा तो बात रखेंगे आपके सामने एक दो शेयर और भी है जो आज थोड़ा मोमेंटम दिखा रहे है एक टाटा केमिकल्स में को पता करना था एक हजार बाइस है जै आज आप इसको प्लस करोगे आज अभी जो सुपह इंडिया सेमेंट और टाटा केमिकल्स दोनों में एक प्रोब्लेम था कॉंसा स्टॉक दो तो दोनों स्टॉक मुझे अच्छे लग रहे थे बड़ टाटा केमिकल्स और टाटा केमिकल्स बढ़ चुका था इंटाटे परस्पेक्टिव से इसलिए वह अभी एवाइड किया बट अभी भी किसी का अगर 3-4 दिन के लिए वियो तो मुझे लग रहा है यह स्टॉक काफी अच्छा पर्फॉर्मस दे सकता है हलाकि रेजिस्टन्स 1050 के उपर है अभी 100-200 डे मूविंग एवरेज के वहां पर सपोर्ट लेके यह स्टॉक गैप अगे के लेवल 1085 तक यह सकता है अजके दिन में खोरा रहना पा चुक है तो थोड़ा भी टी पाने दीचे उसके बाद फ्रेश बाइं कर सकते टाटा के कमिकल कर सकते लेग तो टीप पर फ्रेश बाइंग कर सकते है यह वाल्यू डूंडिए है उस पेस में क्या रलाइंस पेक जोन में आता है और साथ ही UPL जैसे स्टॉक्स में, UPL अब देखें, खुलने के बाद इसमें बाइंग आई है, और चेमिकल, एग्रो स्पेस, इसमें अच्छी मूफ है, दो ड्हाई पसंट की तेजी आपको UPL पर दिख रिया है, और एक बर रिलाइंस को भी डिसकस कना दोनों में क्या स्ट्रेंड बर सकती है, कुश? और 6.40, यह जो दो लेवल्स है, यहां तक स्टॉक, एक मूफ दिखा सकता है, इन दे करन्ट मोमेंटम, और जो स्टॉप लॉस रहेगा, आपका वो 5.75 के आसपास का रहेगा, यहां पे स्टॉक में मोमेंटम उतना तेजी से नहीं आया है, सेलिंग प्रेशर रहा है, अक्र बाइक कर रहे हैं, तो कॉंटिटीज थोड़ी सी मैनेज करें, I will not go too big on UPL in terms of quantity, हला कि the trend is obviously, you know, up right now. Reliance, she has already shown some movement, 2250 से जो इसकी rally शुरू हुई थी, अब अपने 200 moving average को cross करके sustain कर रहा है, अब मुझे नगर है कि यहां पे थोड़़सा profit booking की जा सकती है, अगर किसी ने मिचले स्टरों से लिया हो तो, because यह जो जो जोन है पूरा, 2450, 2475 का, यहां पे multiple selling points है, तो थोड़़सा pause हो सकता है, अला कि positionally अगर मैं देखो, तो the stock is due for a move towards 2600, okay, ठीक है, तो यह तो बात हुई Reliance पर थोड़ी सी profit booking की बात कर रहे हैं, और UPL पर quantity manage करके चले हैं, लेकिन power stocks फिर से आपको move दिख रही है, RC जिसे stocks में, power grid जिसे stocks में, वहां पर अच्छी move है, तो यह space तो लगाता च लेकिन जो नए इंट्रिंट दिख रहे हैं, अला कि crude derivatives का फाइदा, paint stocks में, station paints को पहले नहीं मिला था, लेकिन अब यह जो चलना शुरू हुआ है, तो क्या इस पर यहां से, in level से bet करना चाहिए, संतूश? इस प्रेंका, power stocks में, जिसे आज, हजी जी ने morning में highlight किया, कि अभी भी positional business पर बड़ी theme है, आउट perform करेंगे, और अब PFC को टेकर दो, एक दो दिन के consolidation के लाग फिर से momentum पकड़ रहा है, तो वो सकता है, चार्सों के psychological level को टेस्क करते हैं, वहां पर जागर कुछ profit booking आ सकती है अब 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 टेजी का दो रहेगा, किसी टिप में खरीदारी करें, और अभी कोई खरीदारी करता है, इस डे टेडर, तो इसके लिए 380 का stop loss आएगा इनर्बी बेरिंग्स, यहां यह एक mid-tier engineering company है, लेकिन engineering की ख़बर नहीं है, ख़बर यह है कि इनोंने एक थाड़े में plot बेचा है, Obroy Realty को, stock 30% उपर है, काफी चला था, फिर साइडवेज चला गया, सोनी, जड़र देखी, जो move इसका है, यह sustainable दिख रहा है क्या? यहां पर अगर हम देखेंगे, इसका move अराउंड 285 का भी CMP चल रहा है, आज के level पर अगर 290 को भी cross करता है, तो एक और up move यहां पर continue रहेगा, 300 का ultimate take यहां से current movement पर short term target बन रहा है, तो 300 targets के लिए आप इसको hold कर सकते हैं, small stop loss ही place करना पड़ेगा, 276 का stop loss place करके 300 targets के लिए deal कर सकते हैं, यह दीपक नाइटराइट को भी लेकिया है, दीपक नाइटराइट में हमने देखा है कि हाला कि chemical stocks में select move है, यह future option में available है, तो इसको जड़ा देखिए, अभी अभी इसके अंदर, last 2-3 minute के अंदर जोर का move आया दीपक नाइटराइट में, कुछ जड़ा और जड़ाइट वह देखिए अज़ा देखिए, अगर देखिए अज़ाइटराइट अगरी अज़ा देखिए अटर रिखिए अच्छा मूव आया है, और एक साइकलोजिकल लेवल है 2300, but I think beyond that, you know there is a lot of upside in this, if you see the recent high 2375, that is very easily in play, volumes in volumes we have seen, you know an uptick where the stock has actually done on the days when the stock has done well, overheating is very far so I think it's got a few things going for it, here is a positional bet, I think the first target is 2375, you know you need to take a long position, and thereafter 2425, these numbers are the second target, on the downside, I will say that the low today is 2236, so this is actually given the momentum, a stronger pick, especially if we compare it to UPL. करके रह चुका है, Larch Caps में एक समय में बहुत पसंदीदा था, वह है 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 पटेल्स और है वोल्स को लेकिया आई है, और चार्ट देखे बताए, क्या ही है अपने consolidation के एक period से बाहर आ सकता है, आगे जाते है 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 चार्ट लिक्टे साब तो यहां से अजाय अजी एखाओट इमिन दिख रहा है कलके प्रिवेस्ट रहाए जो लेवल ता उसको ब्रेक आउट करके और जो ओविंग एंवेजिस का कजेशन था उसको भी ब्रेक आउट करकी यह स्टॉक अपसाय दिख रहा है तो मुझे लग रहा है आज के विंग में भी अपसाइड ये वीक में भी ये अपसाइड काफी स्टेंग दिखा सकता है रहा है 1378 तक के टाइगेट मुझे ये स्टोक पर आते हुए दिख रहे है एक पुरानी कहावत है अती हर चीच की बुरी होती है ये जो गैप मिल रहे थे ना ये अती हो गया था अब आप पूझे रहा है बैंक निफटी मैं दिखाता हूँ बैंक निफटी इन रेड है लाल निफटी निफटी तो उपर से थोड़ा सा करेक्ट हुआ है बट बैंक निफ्टी लाल निशान में है बैंक निफ्टी के फूचर्स लाल निशान में है और सुबह हमने आपके सामने बुला था ठीक है आजे एवर परेंग का बार बार आपको कह रहे है शौट मत करो शौट मत करो शौट मत करो लेकिन हमने आपके सामने थोड़ा जोर से बुला था कि शौट करो है ना करो आप प्रॉफिट बुक जरूर करो क्योंकि हो कहा रहा था ना पहले जो गैप आ रहे थे ना वो ट्रेडर से वो शौट से उनको फसा रहे थे अब आप गैप भी जादा कर दोगे ना तो तेजी वाली फस जाएंगे बचा रहे तेजी वालों को लगेगा हमको तो मोका ही नहीं मिल रहा हमको तो मोका ही नहीं मिल रहा आप ये निफ्टी बैंक का जो ओपन इंटर्स देख पा रहे है न ये माइनस 0.34 है ये अन्वाइंड करवा रहा है यानि कि जिन्होंने पोजिशन ले रखी थी वो अपने सौदे को प्रॉफिट बुक कर रहे है ये बात हमने बजार खुलने से पहले आपको आज बताई थी तो इसलिए मैं सिर्फ नोटिस करवा रहा हूँ मैंने आपको ये नहीं बोला था कि आप बेचो मैंने का था कि प्रॉफिट जरूर बुक करो और इस लेवल पर जरूर करना भी चाहिए आपको मौका भर-भर के मिलेगा कहीं बाजार नहीं भागा जा रहा है एनिहाओ एक स्टोक हमने आपको और नोटिस करा था है साड़े 500-600 के लेवल पे उस शेर का नाम था 80GL आज उसके भाव देख के हमें खुशी हो रही है 1000 रुपे हो गए है आप सिरफ साथ दिन का चार्ट दिखा सकते है 80GL का तो आपको पता लग जाएगा कितना बढ़ी है तरीके से चला और अभी 1000 के उपर आ गया ट्रेड क्या 80GL के अंदर कुछ प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए ये 7 डेज है 87% हा एक करीब करीब 500 रुपया क्या प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए सोनी ये आप से है सवाल 500 साड़े 500 वाला शेर 1000 हो गया प्रॉफिट बुक कर ले है मैं शॉट नहीं कह रहा है प्रॉफिट बुकिंग कह रहा हूं सिरफ जी डेफिनिटली डिम्पी जी अगर हम देखेंगे चार्ट में तो लास्ट 5-6 डेज पे ही इसमें काफी अग्रेसिव वाल्यूम्स मैजर आ रहा है सो एक राउंड यह पर प्रॉफिट डेफिनिटली बुक कर दिना चाहिए और एक छोटा डिप अनिवर अराउंड 950-900 यह एक लंबा रेंज रहेगा तो लॉंग-term positional play के लिए ही बता रहे हूं सो वो डिप में अक्यमिलिक करना बहतर रहेगा यहां पर सो प्रॉफिट बुक कर दीजे दूसरा स्टाटीज जो सकता है कि आप स्ट्रेल कर दीजे अपनी स्टॉप लॉसस तो अराउं 950 के आसपास अगर कोई अगर आउड़ी लॉर लेवल से बाई करेके बुल कर रहे है सो इसको एक बार आप प्रॉफिट बुक कीजे ट्रेल कर दीजे स्टॉप लॉस डिप पिले तो रिएंटर कीजे दुबारब वो अगर थाउजन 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 फिफ्टी की रेंज में आ सकता है वो एक थोड़ा मीडियम टॉप का पोजिशनर दे रहेगा ठीक है बैंग निफ्टी करीब करें 100 पांट नीचे आ चुका है अब 46,900 पे हैं पहले हमने खुला है 47,900 के उपर हमने कल Most किया था ध्यान रखना है कि एक रज़ को जो मैं आपको बता रहा हु 47,000 के उपर हमने कलोस किया था आż 47,000 के उपर Open किया था उसके उपर Trade किया था कल और आज में यानि कि कल की क्लोजिंग और आज की ओपनिंग में अब हम नीचे हैं अब हम करीज सौ पॉइंट नीचे हैं तो मार्केट को फिर से मेहनत करनी पड़ेगी उस जगे पर आके नए शौट कवरिंग कराने पे जहां पे आज का उसका हाई बना है तो आज का जो ब और मैंने आपको सुभी रखी थी चारसो पांसो पॉइंट का त्यार हो जाएगा बैंग निफ्टी पे सारे तीनसो पॉइंट उपर से टूटे हम बैंग निफ्टी में एक और चीज आपको हम नोटिस कराते हैं अडवांस डिक्लाइन एक बर जारा वो दिखाईए यह कम स सकती है क्योंकि रेश्यो अभी भी वन इस्टू टू से उपर चल रही है यह एफर्ट वाला इससा देखना है ने सीब्स से छोड़ दो वह आपके ज्यादा काम का नहीं है तो यह कुछ एक पॉइंट से आपको जमने नोटिस करवाए हैं ठीक है आगे बरते एक दो शेर ज यहां पर अभी जो देख रहा है थोड़ा यहां से पॉजिटिव मुव्मेंट यहां पर चार्ट पर नजर आ रहा है जो एक रेसिस्टेंस थार्ड 2070 वो ब्रेक कर चुका है और आज 2100 के उपर अभी कंफिटेबली सस्टेन कर रहा है तो पॉजिटिव यहां से बन रहा है पॉजिशनल टागेट अगर हम देखेंगे तो और मुस्ट यहां से 2240 के राउंड का टागेट बन रहा है वो इक पॉजिशनल आएगा शॉट टम के लिए जो टागेट बन रहा है वो अभी भी 2200, 2180, 2200 के रेंज पर बन रहा है जो के और मुस्ट लेक इंट्राडे यहां प्लोटी प्लस बान के एक रेंज पर मूफ कर सकता है तो आप इसको खरीच सकते हैं और नीचे इस टॉपलोस प्लेस करना है तो 2070 स्टॉपलोस के साथ आप इसको प्लेस कर सकते हैं फोल कीजिए 4 टागेट ऑफ 2200, 2240 बाला जी अमाइंज एक और स्टॉक लेता है हिमादरी स्पेशालिटी केमिकल ये भी 3% उपर है क्योंकि एक अपनी लिथिमाइन बाटरी के कॉम्पोनेंट के एक फैक्टरी लगए 4800 क्रॉर की इंवेस्मेंट की इन्होंने बात किये और सब इंटरनल अक्यूरल से ही होग और चार परसंट का मूव भी है क्या यहां से तेजी और बढ़ सकती है संतूश इस टॉक में यह स्टॉक के केमिकल स्पेस का रहा चुका हो और रहा है साल रहा है यह नियूस किसके पता होगी अब यह फिर से ब्रिक आउट दे रहा है तो इस अपना इस टॉक्ष भी लिए इसे जरूर रडार पर रखे कुष HBL पावर कहीं बार आपने पहले भी स्टॉक पर आया दिया है लाकि थोड़ा सा यह साइडवेस हो गया था बीच में क्या ही अब फिर से चलना शुरू हुआ है बिल्कुल प्रियांकादी है एक consolidation के बाद फिर से इसमें breakout आया था and that consolidation was also a very healthy consolidation तब करीब 100 रुपे के आसपास था वहां से इसने करीब 300 के आसपास की चलांग लगाई तो एक consolidation बिल्कुल ड्यू था अब consolidation के बाद जो यह अपनूव आया है which is also very healthy मेरे असाब से यहां पर अभी भी upside इन्हों काफी बाती है तो अगर कोई investors हो जिन्होंने positional trade लिया हो तो बिल्कुल इसे hold करके चले नई positions आप बनाना चाते हो तब भी इसमें लेके चल सकते हैं ट्रेडिंग के लिहाज से हमारे यहां पर जो targets निकल के आ रहे हैं यह 415 और 430 के जो levels है इनके targets हैं बिल्कुल hold करके चले और on the downside 380 से 385 का जो zone है यह इसके लिए एक support zone के तोर पर act कर रहा है पिछले कुछ दि नीचे band आपको दिखा दिया from days high से कौन कौन से share कैसे कैसे तूट रहे हैं कितना कितना तूट है महज एक profit booking है जो typically आपको हमने data के जरीए या फिर अपने analysis के जरीए आपके सामने रखी भी थी और आप अपने screen पर उसको देखी पा रहे हैं करीब 200 point अब आ चुका है bank nifty न करने के लिए 300 point और आ सकता नीचे लेकिन अपने वित्तिस अलागारों से पूछना आप मेरे कहें मत जाना विबाद में आप मेरे कुछ कहें इसलिए आप अपने वित्तिस अलागारों से पूछे हैं हम तो सिर्फ data analysis करके आपके सामने point रख रहे हैं ठीक है एक दो शेयर ज partnership दे आज सुबह बसीन साब भी कह रहे थी IT के बारे में सोनी से पता करते हैं सोनी infosys की कोई option का trade है क्या अगर यह momentum देने वाला तो options बताना अगर आपको लग रहा है नहीं momentum fast नहीं आएगा इसको वैसे रख के भर लो तो हम infosys सीधा भी buy कर सकते हैं दोनों option आपके पास ह और सीधा cash features भी जी डेफिनिकली गंपी ची यहां पर option का trade बन रहा है इंसाट अगर मैं देखो option चे 1470, 1480, 1490 हर call पे unwinding हो रहे हैं यहानी की writers अपने position exit करें technically भी अच्छा लग रहा है सो यहां पर जो option यहां पर suggest करना चाहेंगी वो है 1480 call option करीबन 22-23 रुपेर के आसपास आप इसको खरीच सकते हैं 17 रुपीज, 17 का stop list लगा है पहला target रहेगा 34, दूसरा target रहेगा 42 का है ठीक है, done, आगे बढ़ें एक दो शेयर और चेक कर वा लेते हैं जहां पर थोड़ा momentum fast है या फिर मैं बोलूंगा कि एक LICI, यह LIC India वाला है, LICI code है इसका, यह खुछ से पता करते हैं, खुछ यह रहा है LICI निकालना, यह दो चार दिन से चल रहा था, हर बार मैं इससे मिस हो जा रहा था मिरसे पूछना आपसे, आज मैं थोड़ा लेट हूँ, मैं खुद ही असेप्ट कर रहा हूँ कि मैं लेट हूँ शेयर को पूछने में, लेकिन फिर भी बताईए, कोई ट्रेड बनता है तो जड़ा आप गाइड कीजे हमको यहां पर मेरे साब सब एक प्रॉफिट बुकिंग का राउंड बिल्कुल बनता है, अच्छा सा हमने अपमूफ देखा है, वॉल्यूम्स में भी पिक अप है, बट मेरे साब से यहां पर रेजिस्टंस के पास है, तो मुझे लग रहा है कि थोड़ा सब प्रॉफिट बुक तो क्या फार्मा स्टॉक्स एक बार उपर आ सकते हैं, अट लिस्ट वो स्टॉक्स जहां पर न्यूज है, संफार्मा को डिसकस करते हैं, उनकी एक आम नेक लाइसेंसिंग अग्रीमेंट भी किया है, संफार्मा पर क्या व्यू रहेगा, हाला कि अभी कोई बड़ा मूफ न अभी को डिसक अब अप्र लि किता है, संफार्मा पे मार उनकी पर लिसका सबाने कर Allah प्रीमेट मूफ ज्च वो 2030 के करीब, अपिस को एंटर कन सकते हैं, फ्राना का वह समौ अश्मा स्टॉप्लों स्टॉपलॉपलॉस प्लाइस काते हैं सकते हैं 1 2115 का, & then आफ उप तो यह आप इस पर इंटर रह सकते हैं जो फटलाइजर कांटर पर भी फटलाइजर स्टॉक्स पहले हैं कि केमिकल, फटलाइजर, अग्रोकेमिकल यह सारा स्पेस चरटा है क्योंकि एक रीजन यह भी है कि अडिशनल फंट्स फटलाइजर के लिए इस पर बात भी रखेंगी तो क्या इस कड़ी में चंबल फटलाइजर जैसे कांटर को इक पर देखना चीए एक शॉट कपने का बाउट तो थोड़ा सा देखा है जो है, चंबल फटलाइजर को आड़ करेंगे तो तो टेंके जिकल, इवन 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 शो में दिम्पी जी ने कोरो मंडलो चंबल में ऑप्शन दिया था तब मेरा व्यू चंबल पर ही बूलिशता और आज भी वाहे पर बूलिश है कुछ कुछ और शेयर्स भी है, जरा कैंफिन होम्स लेके आज सक्रीन पर कैंफिन होम्स और पेज इंडस्ट्रीज भी लेके आना, दोनों दिखाना जरा पेज इंडस्ट्रीज भी कैंफिन होम्स भी दोनों दिखाना, यह साड़ चार परसंट यह है पेज इंडस्ट्रीज बता ही आज मारी एक शॉट कॉल थी इस पे यह डेड़ परसंट उपर है खुश यह थर्टी नाइन फाइव हंडर्ड तक इसको बेचना है समझदारी होगा पेज इंडस्ट्रीज को अभी 37,500 का है दो हजार पाइंट का मैं रूम दे रहा हूं इसको कि दो हजार पाइंट तक उपर आना जितनी शॉट कवरिंग करा नहीं करा दो यह वापिस वीक हो जाएगा बहुत जोर से तेजी से गिर सकता है यह चैनल का ब्रेकडाउन भी हो सकता है आप एक बर जागा पेज इंडस्ट्रीज को देख के बता है 39,500 तक बेच सकते हैं का इसको अगर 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 श्टॉक जाता है तो शॉट कावरिंग जो है थोड़ी अग्रेसिव हो सकती है 38,500, so about 1100 points from here लेकिन अगर overall structure मैं देखूँ तो यहां पे weakness ही है तो मैं कावोंगा 38,500 के level को ही आप एक stop loss बना के shot करें नियर टर्म में जो support zone है वो भी करीब यहां से 600-700 point दूर है 36,800 के करीब 36,800, 36,900 के आजपास का एक support zone है तो वो पहला target होगा on the downside वो break होते ही 35,900 यह level है जो आपके लिया अज़े target प्ले करेंगा तो stop loss यहां पे आप 1000 point का लेके चले on the downside आपको यहां पे करीब करीब 1500-2000 point का downside मिल रहा है तो risk reward ratio भी shot के लिए favorable है 38,500 को अपना stop loss बना के चले विकास यहां पे इसके averages कुछ है जो converge हो रहे है तो यह as a trigger act कर सकता है अगर यहां से stock उपर जाता है तो overall setup बीक है stop loss के साथ score short कर सकते है 1500-2000 point का downside यहां पे likely है ठीक है अगर आज आप Adani Group के shares वापिस से चेक करेंगों तो cash or futures में आपको साफ साफ फर्क दिख रहा होगा कल एक तरफा euphoria था और cash or futures को किसी को नहीं देख रहा था 10-10% 20-20% चले लेकिन आज Adani Enterprises Adani Port यह Nifty के पार्ट में और futures में भी है तो आप इन दोनों का percentage चेक कीजे अब आपको मैं दिखाता हूँ Adani के और share ATGL दिखाओ cash का share है Adani Energy cash का share है Adani Greens cash का share है इन सम्में अभी भी 10-10% की तेजी बरकरार है तो एक नहीं division भी होता है आप और सारी division करें ना करें business की भी लेकिन अगर आपको trading के पार्ट में से बता हूँ तो cash और future Nifty के component और non-nifty के component पे भी आप ध्यान रखे आपको जहां-जहां cash के stocks है गिरावट और तेजी दोनों ही fast और ज़्यादा बड़ी levels की मिलेगी ये आप अगर आपको नहीं है idea तो आप थोड़ा सा इसको पीछे जाके check कर लो समईशी है उसको आपको पता लग जाएगा जो मैं बात आपके सामने रखना चाह रहा हूँ खहरे नहीं हाओ अब हम थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं आज के जो week counters मैं उसमें से कुछ एक trade check करवाना चाह रहा हूँ बजाज auto क्या इसको short कर सकते हैं क्या सोनी आप से हैं सवाल बजाज auto बजाज auto काफी अच्छे अपमुफ के बाद अभी थोड़ा सा यहां पर हम देखेंगे तो यहां थोड़ा profit booking आया है in fact आप यहां पर शॉर्ट करना चाहेंगे तो 5900 तक ही आप कर सकते हैं वहां पर 5900 पर गूम सकता है तो 5900 तक आप उसको short कर सकते हैं short करने के लिए stop loss जो आपको प्लेस करना है वह 6040 stop loss in futures futures पर 6040 stop loss प्लेस कीजिए 5900 के target है वहां पर book कर दीजिए गूम भी सकता है वहां पर इसलिए मैंने काई कि 59100 के around target है तो वहां पर एक बार profit book कर दिना बैदर रहता मजार में exactly हो रहा है जो 2000 पॉइंट की जबदस्त बैंक निफ्टी के उच्छाल में 21 अल्मूस शो गया था 60 पॉइंट रह गया था के बाद होना चाहिए वह यह कि जो early bulls हैं जिन्होंने सबसे पहले बटन दबाया था वह अन्वाइंड कर रहा है position को बहुत बढ़ी मंदी की शिरुवात नहीं ही है यह चोटे समय में बहुत बढ़े बढ़े गेंज आ जाने का फॉल सो लूप आप देख रहे हैं कि अन्वाइंड हो रही है और टेक्निकल जो हमारे पैनलिस आते हैं चैनल अक्सर उस बारे में जो टर्म्स करते हैं कि यह जो पुल बैक है कहां पर जाके थमता है यह जो डिप मापको मिल रही है यह उन्हीं लोगों के लिए जिन्होंने शुरू में सबसे पहले बड़ फास्टेस फिंगर फर्स नहीं कर पाए वह लोगों को मिल रही है जो नीचे करके पैसा कमाने का मूड बनाया हो या अन्वाइंड कर रहे हो पुदिशन बारा बज़े तक आपको आइडिया लग जाएगा कि नीचे कितना जाएगा कल कल पहले दो दिन का कंप्लीटली रिवर्स आज हो रहा है लाज कैप स्थोला सॉफ्ट है मिट कैप स्मॉल कैप में आक्षिन वापिस आ गया और यहीं देखिए देज हाई की तरफ स्मॉल कैप इंडेकर यही होता भी रहेगा ग्यारा-बारा बेर तक आप देखिएगा कि शाले साट्टों के आसपास पास पैंडियुटी सपोर्ट लेता है फिर से रिबाउंड शुरू होता यह नहीं आपको लगता है और गटेगी 770-760 या किस लेवल्स पर आप इसको लेना चाहेंगे तो बिल्कुल सही लेवल्स आपने सुझा हैं यहां पर 767-70 के जो जो जोन्स हैं यहां पर इसका एक बहुत ही स्ट्रॉंग कंसॉलिडेशन फेस चला था बिफोर यह नो मुविंग हायर तो मैं थोड़ा सा वेट करूंगा आज की जो फॉल है अभी थमी नहीं है इंफाक अक्सिलरेट ही हुई है तो फिल्हाल यहां पर थोड़ा सा वेट करें स्ट्रॉंग के बीच में स्टॉंग अगर फिर से एक बार इस फॉल को अरेस्ट करता है और वहां से इक स्टेबिलिटी का साइन तब हम यहां पे बिल्कुल कंसेडर करेंगे फिल्हाल के इसको वेटन वॉच में रखें लाट्स तो जोंग अगर लुक अट सेवेट पर बनाएंगे अजन बिन इस टॉक स्टॉट तो गो साइड वेस और इनुस्टास शों स्टेंग अर्बिल बैंक देखिए 216 का लो बनाया अभी पंदरा दिन पहले जब अर्बिया का एक शिन था और आज 250 को टच कर रहा है जैपटेल 250 को कर गया इंफेक्ट अभी अभी क कि अभी अभी अच्छा राना पॉंसर इडिशन के बाद काफे अच्छा रनप दिखा सुपर ट्राइन के बीडिया अभी अभी एक इनिडियेट रिजिशन दिख रहा है रहा है तू फिफिटी सेवन के महां पर जो एवन ऑक्टोबर महीने का भी हाई था और नवेंबर मह कि वहां वह क्रोस करने के बाद मुझे अपसाइड काफी दिख रहा है वह क्रोस कर लेगा तो 294 तक की लेवल को आ सकता है तो वन वन का होराइजन हो तो I guess 294 वो बी सम्थिंग एम लुकिंग फो as a target 257 का एक रेजिस्टन से छोटा सा उसको पार करने के बाद एक स्टॉक म पास सकता है वोल्यूम भी काफी अभी चल रहा है मिटके पाईटी बेंक्स में सारी बेंकिंग सेक्टर में तो जिन स्पेसेस में अभी तक मूव नहीं थी अब उन स्पेसेस में मूव आ रहे है क्या बैंकिंग स्टॉक सोड़े नीचे आये लेकिन IT के स्टॉक सूपर आ ग तो क्या थोड़ी सी पुजिश्टिंग और इसका व्यू आईटी स्टॉक्स के लिए लाज काप IT के लिए बनाना चाहिए कुश और राइंस को भी देकी 1.5% हो अगर पहले आईटी से शुरूआत करें तो बिल्कुल यहां पिक पुजिश्टिनिंग आपकी लॉंग पर बननी चाहिए, especially से स्टॉक्स जो आपको डिप पर मिल रहे हों थोड़ी तर पहले दिंपी इंफोसिस का जिकर कर रहे थे मेरे लिए फिलहाल पेकिंग ओर में लार्ज काप निम्स में इंफोसिस विल रैंक थर्ड आफ्टर आफ्टर एटी से तो मैं थोड़ा सा वहां काफी समय से चला रहा है, there is nothing suggesting that, you know, that will stop anytime soon. जहां तक रिलाइंस की बात है, बिल्कुल देखिए, प्रॉफिट बुकिंग का जिकर में करी रहा था, यहां पे 24, 50, 24, 75 की जो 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 पर बेकिंग डाउन, तो मुझे लग रहा है थोड़ जो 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 ज अच्छी शॉट कवरिंग भी आपको दिखरी है आपको दिखरी है ईट के स्टोक्सूश और इंफाइक कुछ और गांटर्स प्याया है पी बिख आधा है आइज अपर गाई पर अलग कि बॉक्स ओफेस चलेक्शं खुछ मूविस की बहुत अच्छी भी थी वह एक रिजन है और अब वीकेंड के पास भी है, पीवेरान एक यह भी ज्यादा चला नहीं है, एक साइडवेज हुआ है, एक बड़ी तेजी के बाद अठारा सो तक के लबल के जाने के बाद सोनी, क्या इस पर आप एक वीव बनाएंगी? यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो एक 1700 का उसका जो रेजिस्टेंस था, उसको क्रॉस किया है, अभी सस्टेन कर रहा है, तो 1700 का भी एक बेस बन गया है, जब तक 1700 होल करता है, वो दुबारा कोशिश करेगा तुवर्ड्स 1800 को क्रॉस करने के लिए, तो यहाँ पे रिस्क उस ताइम पर हम दिखेंगे, अगर क्रॉस करते हैं, तो वहाँ पर और भी आपको फ्रेश एक्सेंडेड डाली अपको 1870, 1880 लेवल भी नजर आएंगे, तो लाइकवाइस आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, तो यहाँ पर अच्छा रहेगा, अक्युमिलेट कर सकते हैं 1700 स्टॉपलर्स लूपिन को एक दवा के अप्रॉफल आई है, एक बड़ लूपिन का चार्ट दिखाएंगे, नीचे भी खबर भी चल दी थी, लूपिन, लूपिन दिखाएंगे, नीचे भी खबर वापी से चला दीजे, लूपिन सड़न स्पाइक के साथ उपर भी आया है, जरा पता कर लेते हैं, सोनी, आप ही जड़ा चेक कीजे, लूपिन को, जी जेफिनिटली जिंपीची, लूपिन में मैं अभी चेक कर रहे हूं, तो जहां पर नजर आ रहा है कि एक छोटा इंट्राडिप बेसिस या फर एक दिन के लिए हम सपोर्ट देख सकते हैं 1260, अगर 1260 ब्रेक क कीजे, थोड़ा वेट कीजे, यहां पर इसको क्रॉस करना काफी लेवल्स है, इनो 1270 के ओपर ही 1270 के ओपर के सस्टेन करता है, तो थोड़ा सा बोर कोशिश करेगा towards 1300 जाने के लिए, 1300 पर रेस्टेंस है, बट रिस्क रिवाट रिशी यहां पर फेवरेबल नहीं है, डिप कहां इंतजार कीजे, 1240, 1230 के अंदर आप डिप में ले सकते हैं, 1225 का एक स्टॉब्लोस लगा सकते हैं, अब हाँ से घुम सकता है, तो 1280, 1300 के टार्गेट्स आपको बनेंगे, चीक है, एक शेर और जरह चेक करके जया आप बताएएगा, हमने सुम्हेना बाला जी अमाइन्स के बारे में पता किया था, वो अलग है, एक इंडो अमाइन्स भी है, आई एंडी ओ, इंडो माइन्स, यह तो खहाएँ तीन परसंट है, जरह इंडो माइन्स भी दिखाईए आई एंडी ओ माइन्स, वो होगा एक सुचबीस रुपे के आसपास कसे, यह जरह इसको भी चेक कीजिए तो, यह दो सो दिनों के एवरेज पर स्ट्रॉंग बेस बना हुआ है, आज एक रिजिस्ट्रेंस को ब्रेक करने की तियारी कर रहा है, वाल्यूम बैड है, यह पार ह अच्छा ब्रेक आउट दिखाया, वोल्यूम थोड़ा एस्टॉक पर दिखाया, और मुझे लग रहा है यह स्टॉक 134, 135 के लेवर्स तक जा सकते आने वाले दिनों में, तो यहां से डेफिरेंटली बै करना चाहूँगा, इवन बाला जी अमाइस जब आपने टिवी पर बोला था और उसी ताइम कुंसिनेंगी मैंने अपने क्लाइंस को रिकमेंड किया था, तो यह दोनों में मुझे बाला जी अमाइस काफी स्टॉंग दिखाया, यहां पर थोड़ा वेट करना चाहूँगा, मैं रांट 127 के लेवल को ब्रेक आउट करने के लिए, और सस्टे बाला जी अमाइस पर आपका एक वियो, तो chemical, fertilizer, agro-chemical इन सब में अच्छी मूव बनी होई है, कहीं सारी recommendation इस पेस से आया है, और अब तो IT में भी मूव दिख रही है, क्योंकि कल टेक शेरों में, नास्टैक में भी आपको अच्छी तेजी दिखी दिखी तो और वो spaces जो है थोड़े से पीछे भी थे, अभी उनमें भी value दिख रही है, वक्त एक छोटे से capture कर लेता है, पहले headlines को, उसके बाद फिर आगे 10 पुझे, market महारती में हमारे सब expert होंगी, headlines में capture करता है, कौन-कौन से spaces से move इस वक्तार ही, और कौन से थोड़े से profit booking देख रहे है फगाता चौते दिन नए शिकर पर बाजार, निफ्टी ने 20956 का नया record star बनाया, लेकिन नया शिकर बनाने के बाद, बैंक निफ्टी में मुनाफ़ वसूली, record हाई से करीब 2500 अंग फिसला IT शेरों से बाजार को support, LTI माइन 3, 3% की तेजी के साथ, निफ्टी का टॉप, गेनर, विप्रो, टेक महींद्रा, इट्सील टेक में भी टेट से 2% की तेजी अडानी ग्रूप शेरों की फराटा रफ्तार जारी, अडानी टुटाल गैस, अडानी ग्रीन, अडानी एनरजी में 13 से 14% का उचाल, अडानी एंटर्प्राइज और अडानी पोर्ट्स में भी मस्बूती CLSA के डान्ग्रेड के बाद 2 विलर आटो शेरों पर दबाव, बजाच आटो 2% फिसला, आईशर और हीरो मोटो में भी करीब 1% की तमजोर आट से शुरू होगे आरब्याई की मॉनेटरी पॉलिस्टी कमिटी की बैठक आख दिसंबर को आएगी पॉलिस्टी, दरों में किसी बदलाव की नीद नहीं, महिंगाई और ग्रोथ को लेकर कॉमिंटरी पर होगी नज़र ड्रिवन्त रड़ी होंगे तलंगाना के नए मुख्यमंत्री, कल लेंगे मुख्यमंत्री पद की शपत, तलंगाना में पहली बार बनेगी कॉंग्रस की सरकार और बिजन्स चैनल के त्यास पे पहली बार कमोडिटी मार्किट की हर बारी क्यों को आसान भाशा में समझाने के लिए एटी नास पर वेश लेकर आ रहा है कमोडिटी महा कुम्पी देखिए 9 दिस्टंबर शनिवार को सुबा 10 बुझे से लगाता है सर्फ एटी नास पर देश पर किसके फ्यूचर में क्या है कमोडिटी मार्किट की A, B, C, D इसे देखिए और समझेए छे घंटे की मास्टर क्लास और कमोडिटी मार्किट पर देश के सकते वरे दुगज़ों का नगरिया और साथी ट्रेडिंग पर आम लोगों के हर सवालों की जवाब मिलेंगी देश बहर की आम उजिनों को एक्सपर्ट्स करेंगे दूर सिर्फ छे घंटे में कमोडिटी मार्किट की हर वारीटियों को संच देखिए कमोडिटी महा कुंद सिर्फ इटी मार्स वदेश को कि मास्टर क्लास में मारसत होंगे कौन-कौन एंडी एंसी ओं एंसी डी एक्स के अरुन रस्ते होंगे सीपी आई के प्रेसिटेंट नरेंदर पात्ता होंगे एंसी सीब्डी ओ डिविसिजन के श्री रामकृष्णन होंगे इस पैनल पर 9 दिसम्पर को शनिवार सुबाद 10 बचे से चार बचे तक लगा था 6 घंटे के क्लास होंगे इसमें कल कमोडिटी एक्सपर्ट्स होंगे जी चंदर शेकर होंगे हमारे साथ और साथी मासत की शोर नार्मे और अशोग गौतम भी होंगे तो देखना ना पूरे 9 दिसम्पर को सुबाद 10 बचे चार आगे बढ़ते हैं आज मार्कित महारत ही में हमाई महमान है प्रतीक्षा दफ्तरी को फंड मैनेजर एक्कुटास प्रतीक्षा गूद मॉर्निंग बहुत बहुत शुक्रिया हमें सब्चे देने के लिए आपका स्वावत है रेट्स पीक हो गए सबका मिश्रल हुआ और एक बड़ी रेटिंग का इंडम मूव देखी यहां से 6-12 महिने के लिए इंडियन स्टॉक्स का आउटलूग आपके साफ से अर्णिंग्स रेट्स की टाजेक्ट्री जैसाब से पुलिटिकल स्टेबिलिटी के संकेतार है मिला आंतर हैं इंडियन नंपर और ही सबस्ते आपक आपके मोरा कि अवर्ड़ा श्रॉक्न करते के लिए उड्री थ Irish ल में सटा है। स्टेबिलिटी, पुलिटिकल स्टेबिलिटी नजर आई, तो उस हिसाब से मार्केट का कॉंफिदेंस बहुत बड़ा है, तो मार्केट ओडराल रिफ्लेक्शन होता है, एकनॉमी का एकनॉमी बहुत स्ट्रोंग समझ आई अभी. काफी स्ट्रॉंग लग रही है प्रतिक्षा गुड बॉर्निंग प्लेशर तो हाव यहां से निफ्टी और एकॉनमी स्ट्रॉंग लग रही है एक तेज रनप हम अलरडी दो तिन दिन में जिसना की मूव दिख रही है हमें दो हजार पॉइंट्स की रैली बैंक निफ्टी मे सिर्फ दो दिन में कवर कर ली अब यहां से प्री एलेक्षिन राली में और कितनी तेजी का एक एस्टिमेशन क्या लगा जा सकता है छे महीने में कौन-कौन से स्टॉक्स और स्पेसिस हैं जो आपको काफी पसंदाते हैं अगर आप देखे कि जो मोमेंटम है वो काफी स्टॉंग है इंट्रस्ट अब जब देख लो मैनुफेर्ट्रिंग कैपिल हो यह सारे सेक्टर में बहुत अच्छा मोमेंटम है बट यह ओल्रडी काफी सारा चीज काफी सारा पॉजिटिव न्यूस प्राइस डिन भी लगता है मुझे मार्केट में आज अगर हम देखे तुम भी ऐसी मिट कैप स्मॉल कैप का रिटर्न एक साल का रिटर्न अरां 35 पिसेंट है निफ्टी इस अरां 14 पिसेंट तो यह काफी सारा ओल्रडी फैक्टर इन है ब अच्छा एक और चीज प्रतिक्षा आप से हमको समझनी है वो जरह कैपिल गूड्स को है अब लोग यह कह रहे हैं कल हमार साथ जुड़े थे कोटक के एक फड़ मेनेजर थे पहले अभी लेकिं वो कोटक नहीं देखते हैं तो यह कह रहे थे कि अब मनुफैक्ट्रिंग न ने बहुत अच्छा पैसा बनते हैं अभी तक देखा नहीं है अगले दो-चार साल के लिए मनुफैक्ट्रिंग में ज्यादा पैसे को कॉन्टम को शिफ्ट कर दें क्या मैनुफैक्ट्रिंग में अगर देखे तो एक बहुत बड़ा मैक्रो शिफ्ट दिखाई दे रहा है जो हम पहले ग्लोबल सर्विस प्रोवाइडर होते थे अब हम हमारे मैनुफैक्ट्रिंग को भी वही पॉलिसी शिफ्ट का फोकस मिल रहा है वही बहुत सारे इंडस्ट् अपना प्रेजन्स क्रियेट करेंगे उस वज़े से अटमाटिकली एंडस्ट्रिंग बड़ेगा काफी सारी अधर बेनिफिट दिखाई पड़ेंगे आगे आगे जाके तो उसे साब से मैनुफैक्ट्रिंग डेफिनिटल एक बहुत बड़ा थीम डेवलप हो रहा है अगर मार्केट्स के पॉइंट अफ्यू से देखे तो मुझे लगता है कि बहुत सारा यह अज के वैलिवेशन में कैप्चर्ड है काफी सारी काफी सारा जो भी पॉजिटिव ग्रोथ आने वाला है वो मार्केट में अभी एक अंसेडर कर लिया है तो वैलिवेशन पॉइंट अब ही नहीं है पर ग्रोथ प्रोस्पेक्स बहुत स्ट्रॉंग दिख रहे है तो उससे साब से यह थीम तो डेफिनिटली बहुत अच्छा प्लियाओट हो सकता है कि मिनुफैक्ट्रिंग थीम एक काफी स्ट्रॉंग थीम है प्रतिक्षा बट इस वक्त जुस्टा की बात की जा रही है कि आस कंपेर तो स्मॉल और मिडगाप लाजगाप की वैलूशन जादा अट्राक्टिव है वहां जादा कंफर्ट बहुत सारे एक्सपोर्ट को आ रह जो काफी बड़ी कंपनीज है जो काफी स्टेबल और स्ट्रॉंग कंपनीज है वह आज काफी डीसेंट वैलुएशन पर वह कुछ लाजगाप में बोल सकते हैं हम जेनरली अगर देखे तो पिछले कुछ सालों में अभी लाजगाप में ऐसा हो गया है कि पचास साथ पी 100 यह भी बहुत नॉर्मल चीज हो गई है तो लाजगाप में पूरी सेक्टर में में हैसे नहीं बोलूंगे कि वैलुएशन अविलेबल है बट डेफिनिट्ली कुछ-कुछ हिस्तों में वैलुएशन स्मॉल और मिट से काफी जाधा अट्रैक्टिव है इन सम पॉकेट्स कुछ-कुछ जगा पर वैलिवेशन अविलेबल है कभी-कभी कहीं पावर अगेरा में अविलेबल है वहां पर कापी अट्रैक्शन है इन टरम्स ऑफ वैलिवेशन राइट प्रतिश्या यह जो कल अभी जफ्रीज ने हाली में अपना पावर कॉन्फियंस किया और वहां प अब यह जो आप जो इसके अंदर चेंजेज आ रहे हैं भारती पावर सेक्टर में वह बहुत स्ट्रॉक्टरल है वह बहुत बहुत सकते हैं पांच से आठ साल भी चल सकते हैं तो क्या अगर इस तरह का माहौल बन के आ रहा है क्योंकि एक 40-50-70-year-old सेक्टर है जिसमें रि अगर आप देखे तो पावर इंडिया था कंजम्शन जो है वह बढ़ी रहा है आज अपना प्रकापिटा पावर कंजम्शन यहां से सिफ बढ़ने वाला है एसी कंजम्शन बढ़ने वाला है अगर बढ़ेगा तो अब्विसली पावर यूसेज भी बढ़ेगा तो की तरफ बढ़ रहा है जो अपना पूरा फोकस अभी सोलार और विंड की तरफ है वह बहुत बढ़ा थी में इट्स ओन वे तो पावर में डेफिनिटली बहुत रिफॉर्म्स आ रहे है जो पिछले दस साल में थे नहीं जो दिखे नहीं थे इस्टिब्यूशन पर ट्रांस सब्सक्राइब को सकता है यह एंडेफ सीज में काफी हमने देखाए कि बात इंकल के आ रहे हैं कि यहां से करे रेट्स वाकरी ट्राजेक्ट्री टॉप आउट के नीचे की तरफ जाती है तो एंडेफ सीज में काफी अच्छी ग्रोथ आ सकती है कुछ हाली में एंडेफ सब्सक्राइब करने का तो यहां पर मतलब हमारा कोई इतना स्टॉंग यू नहीं ठीक है अब जब मैं कॉमोडिटी बेस्ट कुछ एक सेक्टर से आपका एक व्यूपइंट लेना चाहता हूँ जैसे कि शूगर इसके अंदर काफी जोर का मूवमेंट आया हाला कि फ्यूचर में सिर्फ एकी कंपनी है बलराम पूर्चीनी जाता स्टॉक्स कैश के हैं जे दो सालों में जहां पर एथेनॉल को बहुत स्ट्रॉंग बूस्ट मिला अपना गावर्मेंट का अल्मोस्ट ऐसा व्यू हो गया था कि शूगर एक्सपोर्ट इस गूइंट इस गूड़ एक्सपोर्ट हो जाएगा एथेनॉल के लिए काफी पॉलिसी सपोर्ट आया और काफी शुगर कंपनीज में अपना एथेनॉल कापैसिटी बढ़ाया है जिस हिसाब से इस साल महाराश्रा क्या शुगर आउट्पूट रहा है उस हिसाब से लग रहा है कि शुगर प्राइज़ काफी स्ट्रॉंग रह सकते हैं तो शुगर अभी अच्छे स्पोर्ट पे है अभी जिस हिसाब से एथेनॉल का ब्लेंडिंग बढ़ रहा है वहाँ पे वो सेग्मेंट में भी अच्छा पर्फॉर्मेंस आ सकता है शुगर में और डॉमेस्टिक प्राइज़ भी काफी स्ट्रॉंग है तो शुगर अच्छा स्पेस में है और राइट शुगर में एक स्ट्रॉक्टिल स्टोरी लेकिन आज एक रिपॉर्ट सेक्टर पर भी आई प्रतिक्षा जिसमें उन्होंने ये बात कहीं कि कहीना कहीं बहुत जादा चल चुके हैं ये स्टॉक्स और तेश दौर के बाद अब वालिएशन इक्स्पेंसिव हो ओने आज नागी आज पर एक प्रेश जरूर है जब लेक्ट्रिक टूविलर सेग्मेंट में नए मॉडल जाएंगे वीरेंट जाएंगे और वहां से इनके लिए क्वेंशनल मॉडल्स के लिए तो अरसा मार्जन ट्रेशर होगा, आप क्या वियू बना रहे हैं इस बग टूबलर स्पेस पे, आउटो स्पेस पे इन स्पेसिफिक? I think valuation अगर आप देखे तो overall market में ही काफी हाई है, in general अभी मुझे ऐसे लगता है कि market में काफी सारे positive news, काफी सारे positive triggers को factor in कर लिया है, तो margin of safety जो हम गोलते हैं, वो market में फिलहाल बहुत कम available है, तो ये चीज, मतलब companies हमें पता है कि अच्छा कर लेंगे, उनके earnings अच्छे होगा, बट जब stock price की बात करें, तो I think मैं भी agree करती हूँ कि value margin of safety अभी कम नज़र आ रहा है, हर हिस्ते में margin of safety नहीं है, तो ऐसे में आप जो नए flows आ रहे हैं पतिश्या, अपनी PMS में आप उनका क्या कर रही हैं, क्या नए flows बहुत restrict कर रही हैं, आप select में ही ले रहे हैं, या आपनों को बहुत जादा मेहनत करनी पड़ी हैं ये वाक्री में undervalued stocks निकलने में, जैसे अब 2-3 सार हम long term players हैं, हम generally value investors रहे हैं, made and small space में, तो इस space में जो कुछ सालों पहले वाला जो माहौल था, वहां पे stock ideas निकालना, वहां को multi-vagger opportunities निकालना जो था, वो काफी आसान अभी valuation point of view से बहुत कम opportunities हैं, ये तो fact है क्योंकि काफी सारा, काफी stocks के valuations काफी बढ़ गए हैं, तो definitely अगर आप कुछ सालों के पहले से compare करें, तो अभी opportunities कम हैं, पर हम long term view लेते हैं, हमारा view generally 5-7 साल से उपर होता है, 10 साल होता है, तो उस हिसाब से हम हमारा आगे का strategy बनात ठीक है, परतिक्षे इस fertilizer stocks या chemical stocks पे आपका take क्या है, ये partially regulated है और partially China based है, इनका अपना demand supply so है, so है, वो तो सभी companies का होता है, बट इन बे दो critical part है, जो private वाले हैं, वो चाइना को देखते रहते हैं, और जो सरकार वाले हैं, वो सरकार को देखते रहते हैं I think ये space में China बहुत बड़ा factor play करता है, और definitely हम देख रहे हैं कि China में बहुत तकलीफे, internal economy में चल रही है, तो बहुत सारे chemicals में काफी साधा dumping इंडिया में हो रही है, उसके कारण Indian chemical space में बहुत problems है फिलहाल, काफी price pressure भी है उनके commodities पे, और ये सरासर उनके results में भी दिखाए पड़ता है, तो I think वहाँ पर थोड़ा short term wise तो पका दिख रहा है कि अभी तब कोई revival scope नहीं है, so वहाँ पर earnings visibility में थोड़ा issue तो है because of China. Right, so Pradikshah कोई ऐसा sector भी है जो इस वक्त avoid करना चाहिए? Valuations, I think हमारा यही हम बहुत strong view रखते हम valuations को लेके और पिछले कुछ सालों में हमने देखा है 50-60 multiples बहुत easily companies को मिलते हैं and यह वो market का वो हिस्सा है जहां पर सबसे ज़्यादा downside risk रहता है. तो definitely अगर markets का अतना अच्छा run रहा है, अतना अच्छा rally रहा है यह साल, तो अगर बहुत high valuation zone है तो हमारा discomfort रहता है. I think SME space पर भी बहुत जादा irrational valuation वाला feeling है because अभी कली पढ़ा कि 1 trillion हो गया है SME IPO का valuation. So यह valuation सब समझ के बाहर है and यहाँ पर risk हाई लगता है हुझे. ठीक है, बहुत-बहुत शुक्रिया प्रतिक्षा आज समय देने के लिए और हमारे सारे सवालों के जवाब देने के लिए अपना view हमारे से share करने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया आप. चले, अब बढ़ता है, एक बार commodity markets का check ले लेता है, हमारे सथ विश्व moment बने हुए, अब अगरी commodity में क्या हल चल हो रही है, इस वक्रों बताएंगे, विश्वा बताएं. इनर्जी market में हलकी तेजी है, लेकिन अभी भाव पांच महीने के निचले असरों के आसपास है, इस तार जो जुलाई का जो लेवल था, ब्रेंट का उसी के आसपास ब्रेंट का भाव भी ट्रेड हो रहा है, बेस मेटल्स के अगर बात करें, तो यहाँ पर हलकी तेजी दिख रही है, कॉपर में, जहाँ पर चौथाई परसिल के आसपास की तेजी है, जिंक में चौथाई फीजी की तेजी है, अल्मूनियम सिर्फ दबाब दिखा रहा है, लेकिन आज के लिए आपको ट्रेड क्या करना है, फाई पैसा कैपिल की तरफ से तीन कॉल्स है, वो आपको फड़ापट से बता देते हैं, कॉपर खरीदने की सला है, 722 रुपए के टार्गेट के लिए 710 का स्टॉप लोस है, अगली कॉल भी बता देते है, अगली कॉल कच्छा तेल जहां पर बेजनी की सला है, 5960 के टार्गेट के लिए कच्छा तेल यहां पर आपको बेचना चाहिए, 6100 रुपए का स्टॉप लोस भी लगाना चाहिए, तीसरा कॉल नौन अगली मार्केट की तरफ में ही है, वो है नैच्छोल गैस, यहां पर भी विकबाली की सला, 217 रुपए के टार्गेट के लिए, यह काउंटर भी आप बेच कर आ जा सकते हैं, आज राइट, चलिए, आगे बरते हैं, विश्या बहुत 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 शुक्रिया, लेकिन हाँ, मैं यह कह सकता हूँ कि, मिटकेप स्पेस में बहुत अड्माराइड कमपनीज हैं, स्पेशली आपकी लिडरिशिप में, आपने दो-तीन साल में बजार को बहुत ही बेमिसाल तरीके से इंप्रेस किया है, यह मैं आपको फीडबाइक देना चाहूँगा खास तौर पर, क्योंकि हम लोग बहुत सारे मिटकेप फंड मैनेजर से, पोर्टफोलियो मैनेजर से, पीएमेस ओनर्स से बात करते हैं, शिवर जी यह बताईए, बजार को ऐसा लगता है कि, काफी अच्छा डिमांड इंवार्मेंट आने वाला है, आगे चलके, अभी आपका जो बिजनिस है, वो एक्स डिवर्जर होके ट्रेड हो रहा है, बोरुसल सैंटिफिक निकल किया है, इस से में बताईए, अनॉर्गनाइज़ प्लेस से किस तरह कॉंपेटिशन फेस हो, कैसी डिमांड है, ओन ग्राउंड कारुबार का हाल क्या है, देखे, जो इस साल शुरुआत हुई थी, क्वार्टर बान, क्वार्टर टू में, हमें डिमांड में थोड़े इशू दिख रहे थे, और मार्केट तो आगे काफी दौर रही थी, लेकिन जो ऑन ग्राउंड जैसे आप कहह रहे हो, आप कहह रहे हैं, वो मार्केट उतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन Q3 में हमने ज़रू देखा है कि, डिमांड काफी रोबस्ट रही है, फेस्टिफ सीजन में, और जो भी हमें एक आगे के ट्रेंज नजर आ रहे हैं, उसमें हमें समझ में आ रहा है कि, ये डिमांड जादी रहेगी, और हमारी जो एक प्रोड़क्शन हमने कापैसिटी बढ़ाया है, उसका भी यूटलाइजेशन काफी अच्छा रहेगा, तो हम confident हैं कि, ये आगे के साल, दो साल में, जो जैसे इंडिया की ग्रोथ हो रही है, और हमारी consumer division की भी वैसी ग्रोथ हो, और जहां तक सवाल आता है, हमारे खुद के capacity expansion का, हमने दूसरा furnace लगाया था, ओपल ग्रास बनाने के लिए, और हमारा एक तीसरा furnace, बोरुसरी के ग्रास की furnace आ रही है, जो जैनूरी में चालू होगी, तो उसका भी हमें काफी anticipation है, कि वो भी अच्छा करें, और जो demand इंडिया के लिए है, वो हम उसको satisfy कर भाए है, बिल्कुल आपने जो consumer business की, इंफाक जो बात भी की, तोड़े सा और समन्हें कोशिश करेंगे, वेडिंग, festive season, Q3 में किसना के demand trends दिख रहे हैं, अफकॉस ये time आपके लिए भी बड़ा money making time होता है, और majorly volume based growth होगी, value based growth होगी, देखिए, जो हम देखते हैं अभी, mainly volume growth चल रही है, क्योंकि इस सार हमने price entries हमने नहीं ली है, हमें demand को spur करना था, तो हमको एक value based offering देना था, तो हमने price entries नहीं ली, लेकिन हम सारे channel में present हैं, या तो ये moment pop retail stores हो, या आप large format stores बताएं, या e-commerce में हम सब जगे हैं, और हमें दिख रहा है एक काफी broad based volume growth across channels, तो ये हमारे ले काफी satisfactory है, कि ऐसा नहीं है कि एक order मिला और इसलिए हमें volume growth हो गई, लेकिन across channels, across categories हमें growth दिख रही है, और जैसे आपने कहा marriage season में, हमारी product gifted में काफी use होती है, तो हमें ये भी नज़र आ रहा है कि हम B और C टाउंज में हमारी growth अच्छी है, so we are quite satisfied with the quality of the growth we are having. सार, एक चीज़ से में बताएंगे, आपके balance sheet में debt की positions का और cash flow की positions का है, क्योंकि मेरे पास जो information है, थोड़ा cash flow में आपको challenge हो रहा है. एक cash flow में challenge नहीं है एकदम, आप हमारी balance sheet है net, before de-merger, हमारा net debt position सिर्फ 40 पे तंस क्रोंग था, और after de-merger करीब हमारी scientific division में 100 crores of cash रहेगा, और consumer division में, बोर से limited में करीब 500 crore का debt रहेगा, but compared to 1000 crores of turnover and you know, 150-200 crores of EBITDA, so debt is not even 1 is to 1 to EBITDA, so we are quite, we are very comfortable, और हमें कोई challenges नहीं है, सारा capex हो गया है, तो अगले साल में हमें ये भी नजर नहीं आ रहा कि, हमें कोई significant capex करना है, तो we are very, in next one year cash, the cash flow itself will pay off the debt, and we will be debt free, maybe by end of next 2024, ओके एक आखरी सवाल, शिवर, आपने जो guidance देए, 15-20% consumer business और scientific business करीब 10% ने करीब grow करने की आपको visibility यहां से मिल रही है, इस पर आप confident है या आपको किसी भी बिजनेस में upward bias भी दिखती है? Actually, अभी जो हमें दिख रहा है, sales grow तो दोनों business में हम, यह जो भी आपने range कहा, वो range के upper side में या उसके थोड़े आगे भी रहेंगे, मैं short term की बात कर रहा हूं, मैं quarter quarter मैं बोई नहीं सकता, लेकिन next 12-24 months, मुझे जो नजर आ रहा है कि अभी short term में मेरे इसाफ से we are on the higher end of that range, but अगर हम long term के देखें, तो long term में scientific business 10-12% grow करेगी और consumer business 15-20% grow करेगी. All right, बहुत बहुत शुक्रिया आपने सुष्रिवर आज समय देने के लिए और आज इन सवालों के जवाब देने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया आपका. चले, बाजार पर वापस लोटते हैं, एक quick check markets पर देखते हैं, क्योंकि थोड़ा सा bank nifty में हमने देखा था कि वहाँ पर एक profit booking आई थी, अब थोड़ी सी profit booking और बढ़ी है, लेकिन निफ्टी मर्तेजी बनी हुई है, बीस नौसो के उपर हम है, और sectors जो चल रहे हैं अचे, उनमें IT से participation आपको clearly दिख रही है, in fact, आज बैंक्स नीचे हैं, IT, large cap IT उपर आये हैं, और अडानी स्टॉक्स में मूव है, उपर से जरूँ थोड़े नीचे हुएं, लेकिन थोड़े से उपर ज़रूर आये हैं, और IT से स्टॉक्स में भी अच्छी मूव देखने को मिरी है, तो फिलाल शो में इतना ही, लेकिन अगला शो आपकी query से जुड़ा हुआ है, इस शो में अगले एक घंटे हम लेंगे दर्शकों के सवाल, उन पर फोकस करेंगे हमाई साथ दो एक्सपर्ट भी शामिल होंगे, जो की उन सवालों की जवाब देंगे, और साथ ही आपको देंगे कुछ बहतरी ट्रेडिंग आइडियास भी, तो ज़रूर जुड़ी हमाई साथ एक छोड़े से ब्रेक के बाद हम लेकर आएगे, आपके सामनी यूर्सक्स. किया हैं, क्या है कमोरिटी मार्केट की A, B, C, D? इसे देखिए और समझिए, छे घंटे की मास्टर क्लाफ, और कमोरिटी मार्केट पर देश के सब्सक्ते वरे दिज़गजू का नगर या, और साथी ट्रेडिंग पर आम लोगों के हर सवालों के जवाब मिलेंगी देश बहर की आम उज़नों को एक्सपर्ट करेंगे दूर सिर्फ छे घंटे में कमोडिटी मार्केट की हर वारीतियों को सम्झे देखिये कमोडिटी महाकुंद सिर्फ ईटीना स्वडेश को झाल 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 एक रिसर्च के मताबिक प्रगिंसी के दोरान मा का जैसा वहवार और खानपान होता है बच्चे पर उसी तरह का असर पड़ता है जो मदर का एक्षिस होते हैं जिसे कि मदर बेवी को लला राई सुनाए या ब्यूजिक सुनाए तो बेवी को काफी सूधिंग एफेक्च होते हैं जैसे उसकी फीजिल हार्टे स्टेलाइज हो सकती है उसका पोजिटिव इंपक्ट बच्चे को डेवलोप्मेंट में आते हैं करिमें बाता है आपको इनसे बातों का ध्हान देना बहुत ज्रूरी है और माता के साथ पुरे करीवार को इन बातों पर गओर करना बहुत ज्रूरी है क्या है कमोडिटी मार्किट की A, B, C, D इसे देखिए और समझिए जे घंटे की मास्टर क्राफ और कमोडिटी मार्किट पर देश के फ़क्ते वरे दुगजू का नगरिया और साथी ट्रेडिंग पर आम लोगों के हर सवालों के जवाब मिलेंगी देश बहर की आम उजिनों को एक्सपर्ट करेंगे दुग सिर्फ छे घंटे में कमोडिटी मार्किट की हर वारीटियों को फंच देखिए कमोडिटी महाकुंद सिर्फ इटिना स्वदेश को लगाता चौथे दिन नए शिखर पर बाजार निफ्टी ने 20,956 कर नया रिकॉर्ड स्थर बनाया लेकिन नया शिखर बनाने के बाद बैंक निफ्टी में मुनाफ़ वसूली रिकॉर्ड हाई से करीब 300 अंक फिसला आईटी शेरों से बाजार को सपोर्ट एल्चे आई माइनटरी 2% की तीजी के साथ निफ्टी के टॉप गेनर में शामिल विपरो टेकमेंदरा एससे एल टेक में डीड से 2% की मजबूती अदानी ग्रुप शेरों की फर्राता रफ्तार जारी अदानी टोटल अदानी ग्रीन अदानी एनरजी में 13-14% का उच्छाल अदानी एंटरप्राइसे अदानी पोर्ट्स में भी मजबूती फर्टलाइजर शेरों में खरेदारी मदरास फर्टलाइजर चंबर फर्टलाइजर और कोरो मंदल में 13% का उच्छाल वितमंत्री निर्वला सीता रमड आजसन सद्वी अतरिक्त फर्टलाइजर सबसिडी का परस्ता और रख सकती है आज से शुरू होगी आरवियाई की मुनिटरी पॉलिसी कमिंटरी की बैचक आठ दिसंबर को आएगी पॉलिसी दरों में किसी बदलाव की उमीद नहीं मेंगाई और ग्रोथ को लेकर कमिंटरी पर रहेगी नज़र त chicken रेड़ी होंगे तिलंगाना के नए मुख्यमंतरी कर लेंगे मुख्यमंतरी पत की शपर तिलंगाना में पहली बार बनेगी कॉंग्रेस की सरकार और विजनेस चैनल के तिहास में पहली बार कमोडिटी मार्केच की हर बारिकियों को आसान भाषा में समझाने के लिए एटीनाव स्वदेश लेकर आ रहा है कमोडिटी महा कुम देखे 9 दिसंबर शनी बार को सुबह 10 बज़े से लगातार सिर्फ एटीनाव स्वदेश पर नमस्कार योस टॉक्स में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ अभिशेक और मेरे साथ में मेरी सेयोगी कविता थपलियाल और पूजात रिपाठी बाजार में लगातार साथवे सत्रमें तीजी और लगातार चोथे दिन हम देखने की नया रिकॉर्ड बन रहा है यह क्योंकि निफ्टि के मुकाबले हाल के दिनों में जो रफ्तार रही थी बैंक निफ्टि की वो बहुत ही हम कह सकते हैं कि ला जवाब रही थी आज थोड़ी से प्रॉफिट टेकिंग के संकीत वहां पर हमें दिख रहे हैं और जो दिगज बैंक है आप दिखें आइसीसे बैंक हो या फिर कोटक बैंक एक्सिस बैंक यहां से थोड़ी थोड़ी प्रॉफिट टेकिंग आ रही है क्योंकि आइसीसे बैंक का शेर जवरदस तेजी के बाद रिकॉर्ड उचाई पर पहुंचा था वहां पर थोड़ा सा ब्रीदर लेते भी आज के सतर में द आकर्शक नहीं रहे गए हैं तो डाउन ग्रेड आया है हालांकि कई सारे स्टॉक्स के लिए जो टार्गेट है सी एलेस ने रिज़ किया है बावजूद इसके आज हम देख रहे हैं कि आटो स्टॉक्स में थोड़ा सा प्रेशर बजाज आज आज एक परसंट कमजोर है आईटी स्टॉक्स में आज रहोना के हम देख रहे थी कि थोड़ी सुस्ती थी वहां रंग फीका था लेकिन आज चमक रहे हैं यह स्टॉक्स और एलचाए माइंट्री विपरू इनमें अच्छा मोमिंटम है और एक और स्पेस ही जो हाइलाइट हम करना चाहेंगी वो है ख शेर में भी हमें दिख रही है तो बाजार में यहां से आपके रणनेती क्या हो इसको लेकर हम आपको गाइड करेंगे आपकी जो भी शेर हैं उन पर अपने एक्सपर्ट से हम व्यू लेंगे और आज दो मिहवान हमारे साथ जुड़गे हैं आपकी मदद करने के लिए इन आप यह बताई कि क्या थोड़ी बहुत मुनाफ़ा वसूली कर लेना ठीक रहेगा या पिरी जो मुमिंटम है इसमें ज़्यादा सोचना नहीं है जिनके पास हो अगर स्टॉप्लस लगाके रुखना चाहें तो रुके रहें बाजार में मेरे ताबिक थोड़ा बहुत नहीं काफी मनाफ़ा लेना चाही है मेरे ताबिक तो मार्केट बहुत ज़्यादा चल गया है और ऐसा भी कुछ निए कि जन्नल इलेक्शन करता हो गया है अभी काफी समय है और काफी और चीजें आल सकती है सामने और वैसे भी कोई इतना मेरे तो मार्केट बहुत ज़्यादा चल गया है और इसमें ज़रूर मुनाफ़ा थोड़ा बहुत नहीं काफी लेना चाही है और चलिए तो यहां पर और स्टॉक स्पेसिफिक आक्शन पर बात होगी और दरशल दरसल हमारे साथ फोन लाइन पर जुनना शुरू हो चुके हैं और वक्त आ गया है कि उनकी दुवधाव को सोझाने का शांतिलाल जैन राजस्थान से मेरे साथ फोन लाइन पर है शांति तो अच्छा है इसी नहीं है अच्छा रिटर्न आपको कैसे कॉंटिफाइ करता है कितना परसें ऐसे कम से कम पाचास ब्रेट परसेंट करता चलिये तो रतनेश इस रिटर्न एक्सपेक्टेशन के लिहाज से कितना रुखने की सलह आप देंगे इंको टाटा टैक में तो थोड़ा बहुत आगर इनके पास में निवेश के लिए और पेसा बच्ता है किसी डिलिजन से ऐटाटाटेक पर निचे आता है तो इनको एवरेज करने कि सला देगी इनको और रुखना पड़ेगा मेरे साभ से एक, अगर इनको पीसा पापी जचे डábल गणना है इसके इन्दर साल दो साल का समय देना पड़ेगा टाटा टेक में हालांकि एक जबर्दस हमने लिस्टिंग देखी टाटा टेक में पैसे डबल सी भी ज़ादा हुए अब फोड़ी से स्थिरता के संकीद दे रहा और इस्थिरता ठीक है बहुत इस रफता से लगातार भागना भी ये खत्रे की निशानी होती है अब मुंबई से संतोष हमारे साथ से संतोष नमस्कार पूछी क्या जानना है आपको संतोष जी आवाज आ रही आपको कुछ दिकत है कुछ तकनीकी खामी है लेकिन उनका सवाल हमारे पास आ गया है S.V.I. Life के शेर है 42 की संक्या में और भाव है 700 रुपए का आश्थिर जी हाल फिलाल हमने देखा है कि Life Insurance वाले शेर भी चले और General Insurance वाले शेर में तो हम कह सकते हैं कि एक तरह से आग ही लगी थी New India Assurance हो गया या फिर GICRI हो गया S.V.I. Life इनके भाव से तो अब ये डवल से भी जादा है क्या रणनीती होनी चाहिए निवेशित रहे या फिर मुनाफ़ा वसूली करें तरह मेरे नताबिक काफी चल चुका है और मेरे नताबिक कम से कम पार्शल पार्फट भूबिंग ज़ूर बनती है और बहुर कुछ नी तो अट लीस्ट 50-30-40 परसेंट आपना पनाफ़ा ज़ूर ले ताकि आपका जो बाखे का निवेश है वो अर्मोस्ट फ्री हो जाएगा ठीक है कम पार्शल पार्फट भूबिंग ज़ूर बरते हैं और गुजरात से शांतिलाल जी फोल नाइन पर है मेरे साथ नमस्कार शांतिलाल जी नमस्कार बताइए सर मैंने यस बेंग कर दो हुजार लिया हुआ है उनीश रुप्या पंटेट है और और कुछ सोच कर लिया है आपने इसमें नहीं लंबी ताउजी के लिए लिया है रतनेश मेरे ख्याल से अब आप इनको दिशा बताएं कि क्या इसमें रुपना चाहिए या इस पेस में इनको कहीं और एंट्री लेनी चाहिए पेसा निकालके तो मेरे साब से महात जल्दी इनको रिटन निकालके तो मेरे साब से इसमें इनको निवेश करने के सला रही है पेसा निकालके तो मेरे साब से महात जल्दी इनको रिटन निकालके तो ये इस बेंको लेकर ये वी उनके भाव के आज-बास ही ट्रीट कर रहा है भुपाल से राहूल हमारे साथ है राहूल गूड मॉनिंग कौन सा शेर आपके पास है और क्या सला चाहिए आपको तर मेरे पास Tea-जीएस की-चार्ड-शेर हैं और ये मेरी खरीद है 3800 की ओष़़े दो आपके पास के लावथ की रहें है तो तो relates का जो मान करेंगे हम चलने के एकसेप्तिंस रिशो 25% का इसपासर भी रहेगा वाढ़ें और रिचेर उध जैगा 3500 रुपए के आसपास के भाव है TCS के फिलाल 4150 खा बाइबेक प्राइस है और कलतक ये बाइबेक खुला है जो दर्शक में देख रहे हुँ जिनके पास TCS के शियर हो इस विकल पर विचार कर सकते हैं एक बार एक्सपर्ट व्यू भी ले ले लेते हैं TCS आज हम देख रहे हैं कि इसमें आशियर जी आईटी स्टॉक्स में थ्वड़ी सी बाइंग आई है हलांकि अभी भी महौल हम बहुत कंस्ट्रक्टिव नहीं देख रहे हैं आईटी स्पेस के लिए आपका क्या व्यू होगा आईटी स्पेस और टी स्पेस में क्या करना चाहिए अभी सेक्टर वाइज बूर आउट ओ फेवर है और काफी हैट विड्स हैं क्योंकि ग्लोबली काफी सिथी खाब है और काफी कट आउन हो रहा है एक्स्पेंडिचर पे वर्ल्डवाइड खास करके तो उसको ले के काफी जिनता है और विड्सार काउट की टाइम काफी एक्सेस हुए थे काफी ज्यादा रिप्लूट्मेट हुई थी काफी ज्यादा लोगों ने सेलरी हाइक्स किये थे तो वो सारा चीज अप्रेक्ट हो रही है सेक्टर वाइज दूर आउट ऑफ फेवर है अगर डपेंड करता है इंवेस्टिटा की किता नभाव वोड करना चाहते है अगर जनुमेन नभी अप्धी के निवेशक है और 3-4-5 सान वोड कर सकते है तो मेरे ताविक टी-सी-स खास करके यहां पे बहुत अच्छा सेफ स्टॉक है बाकिस रन-अप काही ऊचुक है मार्किट में तो मेरे ताविक तो बहुत अच्छा सुनहरी मौका है लेने का ताविक होड करने का और फिजारी करने का तो कि रिटेभी श्रीकिंग स्टॉक ने करने के लिए लेकिन आपका नजरिया लंबा ही होना चाहिए और मुनाफ़क माने के लिए इन दौर से निखिल नाएक साब मेरे साथ फोन लाइन पर है नाएक साब नमस्कार क्या हाल चाल नमस्कार में बढ़िया हूँ बताइए CDSL में किस टेवल पे खरिदारी की है 1285 पे मेरे बास 8 सेर थे CDSL के अप्रोक से 47 परसेंट मुझे ट्रॉपिट हो रहा है तो मुझे ट्रॉपिट बुक करना चाहिए या भी खोल्ड करू में परानी खरीद है न अब की सब्सक्राइब करना चाहिए या फिल्हाल क्यूंकि 8 महीने पुरानी खरीद है लेवल भी हम देख रहे हैं पिछलो 6 महीने में तो कम से कम अच्छा ही चड़ा है क्या और चड़ने की गुंजाईश है या फिल्हाल पार्ट पॉफिट भी अगर बुक करना हो तो किया जा सकता है सब्सक्राइब कर रहा है एक पॉर्मिशन हमको देखने को मिल रहा है सब्सक्राइब करना चाहिए तो आपके सवाजवाब के सिल्सले को फिर से आगे बढ़ाएंगे आप बने रहे हमारे सब्सक्राइब भी अग्लिय क्वार कर दपेशन हमारे को से वitel 12 को से ऑचर को समस्या पम tribune मारे मारे इपिक प्रॉद ऑल्रॉष टिर में बहा है स्क्राइब 2 कि जाच्षा 2 कि में ऑच्षा 2 स्क्राइब 2 पान बनके घर मेप पार्ट झाल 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 आल झाल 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 यह झाल झाल जया डिओ झाल बैंक निफ्टी के बारे में आपका क्या कहना है? यह लेवल्स आपके मुताबर कुछ इनिशिएट करने के लाइक है? बैंक निफ्टी बैंक वैसे तो काफी स्ट्रॉंग लग रहा है पर आज के दिन में कुकि हमने थोड़ी सी मुना का वसुली देखी तो थोड़ा और नीचे आया जाए तब खरीदारी करने के अच्छे मौके मिलेंगे इसमें जो बढ़िया लेवल खरीदारी का बन रहा है वो 46,500 बन रहा है यानि कि यहां से 300 पॉइंट्स नीचे तो सारे 66,000 के आसपा सब निफ्टी बैंक आता है तो खरीदारी करने की सला रहेगी उसमें फिर स्टॉप लॉस रहेगा 45,500 का थोड़ा बड़ा स्टॉप लॉस है लेगिन कि जो टागिट्स बनेंगे वो अराम से 47,500 तक के रह सकते हैं तो बैंट्स टी को खरीदारी करने हैं पर अभी नहीं अभी बिल्कुल रुपना है और 46,500 चे 46,400 के जोर में बैंग करने की सला नहीं 44,500 चे 46,400 के लेवल पर खरीदारी करें फिल्हाल थोड़ा सा और रुपने की जरुवथ है ताकी और थोड़ी सी कम्जोरी आ जाए 47,500 तक के आपको यहां पर टागिट्स देखने को मिल सकते हैं आउटो काउंटर्स में, क्योंकि सेले से के डांगेट के बाद हम देख रहे हैं, दबाफ में हैं, आईश्रमोटर बजाज आउटो क्या लगता है, यहां पर थोड़ी और गिरावट का इंतिजार करना चाहिए, यहां कुछ खरदारी इनिशेट की जा सकती है? आईश्रमोटर थोड़ा सा और अगर गिरता है, मेरे सबसे अरांड लेवल ऑफ कहें कि 3960, 3970, यहांनि कि यहां से भी अगर हम देखें, तो कम से कम 30, 50 पॉइंट और नीचे आता है, तो बढ़िया लेवल होगा आईश्रमोटर में खरदारी करने का, आज के सब्र में क्यूं आईश्रमोटर को भी खरदारी करने की सला है, पर अभी नहीं, टांसाइड में 3950 के लेवल के आसपास, वहीं पर अगर हम बजाज आउटो के बाइस करें, तो बजाज आउटो भी क्यूंकि आज जिस तर से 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 का डाउंग्रेड आया है, सभी आउटो काउंटर्स नहीं, 50, 80, 80 तक की लेवल्स पर अगर आपको मिलते हैं, तो इनिशियर किया जा सकता है बाइंग, लेकिन उसके लिए आपके टागेट्स होंगे 4190 के लिए, और भी काउंटर्स जहां पर हम तेजी देख रहे हैं, क्या उन में से आपको निकल जाना चाहिए, तेजी मुनाफा बा प्रिदास एक्सपोर्ट्स की बात होगी, जो ग्लोबिल सरपर कपड़े के उतपादन और एक्सपोर्ट के लिए जानी जाती है, कंपनी करीब सालाना 32 मिलियन गार्मेंट का उतपादन करती है, जिसका 50 से ज्यादा देशों को निर्यात होता है, हाल ही में टेक्सटाइल ए तेजी भी देखने को मिली है, यॉरप से डिमांट बड़ी है, बैसे में भारत और ब्रिटन के बीच होने वाले फ्री ट्रेड एग्रिमेंट से कंपनी को आखिर क्या-क्या उमीदे हैं, और इसके अलावत एक्साल इंडस्ट्री के लिए क्या-क्या चनौतियां सामने आती भी खड़ी देख रहे हैं, तमाम उद्दों पर बात करेंगे हमारे साथ गोगलदास एक्सपोर्ट के M.D. शिव रामकृष्ण गणपती जुड़ गए हैं, स्वागत है आपका हमारी इस बहत खास पेशकश में और कुछ आपके पुराने रिजर्ट्स को अगर हम देखें मोमेंटम को देखें, फिनांशल को देखें, तो काफी हद तक जो मोमेंटम है वो आपने बरकरार रखा है, अगर हम उम्मीदों की बात करें, लेकिन ये बताएं कि किस तरहां से मोमेंटम प्ले आउट हो रहा है, इंडस्ट्री थोड़ी सी बॉटम आउट होती ही वो से, इन फाक्ट, सेकेंड हाफ में अगर आप देखेंगे, तो क्यू थी में थोड़ा साप्टिक दिख रहा है, और क्यू फोर में वो आप्टिक कंटिल्यू करता है, येर ओन येर आइं सी ग्रोथ, और मुझे लगता है कि most of the US ब्रांट्स जिनको हम केटर करते हैं, उनके जो एकसी सिखेंगे अटिक दिख दाएं आप तक केर वो चुका है, और देखेंगे, और आउर नो, इन इन फी मर्के तो बॉटर काःट कुष्टैख लाएं नहीं करते हैं, लिगता आप अग्रोथ स्टॉथ ग्रोथ, और अगरे ले साप्टिक प्र पार आट इंगे जी क्योंकि interest rates अभी भी हाई है और retail demand कैसे होगा यह हम speculate ही कर सकते हैं लेकिन हम कोई predict नहीं कर सकते हैं तो I am being conservative in my approach and thinking that even if it is flattish because of the excessively low buying that they did in 2023, they will have to come back and correct themselves in 2024 तो उस हद तक हमें एक growth डिखाई देगा और उसके आगे तो I am very confident that the growth will be fairly strong and this applies to Europe as well revenue growth लगबग 14% की इस्तिमाई के H1 में देखी गई है लेकिन यह पताईए कि क्या आप revenue growth को लेकर FI24 के लिहाज से देखें तो आप पटरी पर हैं लगबग 10% जैसा की guide किया गया था पहले और long term outlook FI24 के आगे का अगर मैं समझना चाहूं तो वो क्या है Traco acquisition का contribution आपकी growth में कितना भागेदारी यहां पर ले सकता है So मैं FI24 में I'm not predicting a growth FI24 में even if we come out flattish it will be great क्योंकि demand अगर you know 20% से 25% कम हो जाता है globally तो it is not possible that we will have a growth we will have you know we are trying to come come as close as flattish as possible that's what I want to register correct you but FI25 के लिए अगर आप देखेंगे तो attractors certainly contribute करेगे growth के लिए and I think ourselves also we will see some growth so both put together I am I am looking at a fairly decent growth in FI25 over FI24 यहां पर अगर हम export trend समझना चाहें textile export trend के लिहाज से तो भारत को ध्यान में रखते हुए कितना आपको लग रहा है कि हाँ पर फाइदा होता हुआ दिखाए दे रहा है UK FTA कि अगर हम बात करें तो इसको quantify करें इस पूरे मौके को तो आपके लिए किस तरह से यह आगे भुंतावा दिखाए दे रहा है कई सारे प्लेयर से इंडिया में और सभी लोग इस FTA का फाइदा उठाना चाहेंगे और उठाना चाहिए भी इच शुड लीड तो अलोड अफ ग्रोथ ऑफ दे इंडियन अपैरल इंडास्ट्री तो हम भी क्षिश करेंगे यह आपी अप्लेड प्लेज क्लिए दो आप्ट सब्सक्राइब इस में इस्तोरिकली हमारा फोकस नही ता यॉडपेन मांके सब्सक्राइब की हम विख एच्छा ट्रक्शन उस मांकेट में हमें मिल रहा था so abhi with FTA we have started looking at UK and we have acquired some clients but we are waiting for the FTA to happen before the volumes can pick up so so my contention is that a good chunk of that will come to larger players including us it will of course take you know almost two to three years before all of this benefits can be realized because build up happens slowly and then it turns into volume flow so we should get a good chunk but there are many players and they should also benefit if we want to understand from the UK then in any kind of inquiries you have seen in any kind of inquiries you have seen in any kind of inquiries you have seen in any kind of inquiries so there are some new customers that have been onboarded from the US and UK is going to be focused on the US definitely UK will be more catered if the FTA comes to the UK then 100% we will be focused on that in this anticipation we have acquired a customer as in we started working with them so this will be become more meaningful exercise once the FTA comes into play because we are waiting for this FTA you know FTA implement you know FTA you know agreement enter enter India and UK that is what we are all anticipating and once that happens only the rest of the things will fall in place so we are all working in anticipation towards that hopefully it should happen soon we are awaiting margins we are awaiting margins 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 you can anticipate so long term our historical average has been around 12 percent long term I am anticipating about 1 and half percent improvement over the 12 percent average EBITDA margin margin in the short term there will be margin pressure because there is a demand supply mismatch अगर आप देखेंगे last year, you know, US and European purchases have been significantly lower than the year before, so globally if demand supply imbalance supply is far in excess of demand so margin प्रेशर आही जाता है और वो हम आज तक पेस कर रहे थे so especially if you look at our H1 results, there was a margin pressure, hopefully it will start easing going forward in the over the next one year, definitely you know, some bit of that pressure will go away and we will start building it up operating leverage will definitely kick in as all these new capacities come on stream and they reach a level of maturity अब क्या हो रहा है कि नए के पैसिती में हम लोगों को रिक्रूट कर रहे हैं और ट्रें कर रहे हैं तो actually उसका उल्टा इंपक्त का रहा है क्युकि कोस्ट जादा है और उसके proportionate revenue नहीं आया भी तक बिल्डप हो रहा है तो that will always be the case initially when you are ramping up बट उसके बाद definitely those capacities will also start yielding a much higher EBITDA margin my sense is one and a half percent improvement का scope definitely है going forward that will materialize in two to three years आपका अपने समय निकाला इतने वस्तार से कंपनी के तमाम योजनाओं की जानकारी हमारे साथ साथ है की लेकिन बेक के उस पार रास्ता हमारे साथ जुरी हुई है आस्ता से गुकलदास के बारे में जानेंगे और साथ ही fertilizer शेर मुझे तेजी आ रही है आपके लिए कहां मौके बनते हैं इस तेजी में सब कुछ इस छोटे सपेक के बात आस्ता है आस्ता है आस्ता है झाल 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 बना रहे हैं जहां पर USA UK उनकी रननीती शिफ्ट हो रही है बाकी तमाम मुद्दो पर बात हुई क्या कुछ सलहार दर्शुकों के लिए कोई मार दर्शुन स्टॉक को लेकर तो अभी इसमें लॉंग पोजिशन नहीं लेनी की साना है इन फैक एक बार डांसाइज मिलता है अरॉंग फिप्टी पॉंट्स नीचे ऑल्मॉस्ट फिफ्टी तो सिक्स्टी पॉंट्स नीचे तभी वहां पे एक बोकुल जास एक्सपोट्स में मेरे सबसे कर एंट्री नही अच्छी पॉर्टर्स की आप एक प्रेडिक्शन मैनेजमेंट कर रहे हैं तो मेरे इसाप से थोड़ी गिरावाट अगर और आती है तब खरीदें अभी इस टॉप में मेरे को नहीं लगता कि मोके हैं खरीदारी करने के क्योंकि चाट्स को भी जुमें स्टड़ी कर रहे हमें आगी जाते भी देखने को मिल सकती हैं यहां पे जो है गवर्मेंट को रिक्वार्मेंट है एक अलोकेशन की जो फर्टलाइजर सब्सीडिय उसके और बड़ोतरी की मांग कर रहे हैं लगबग 13,000 करोर से जादा का अलोकेशन एक्सपेक्ट कर रहे हैं क्योंकि इंटरनाशनल प्राइस में बड़ोतरी देखने मि इसलिए जो है हम देख रहे हैं कि सबसीडिय रिलेटेड न्यूस फ्लो पे जो है स्टॉक्स में तेजी देखने मिल रहे हैं अगर हम प्राइसें की बात करें तो जून लो से अगर हम बात करें तो ग्लोबल रेट्स में डीएपी ले लिजिए वो 34% उपर है वहीं अमोनिय फर्टलाइजर ले लिजिए तो उसमें जो है 122% से जादा का जो उच्छाल देखने मिला है और ब्लूमबग की जो फर्टलाइजर इंडेक्स है वह भी रिसेंट लो से 6% उपर है यानि की इंटरनाशनल प्राइस में बढ़ोतरी हुई है उसको बचाने के लिए भारत में सब्सीडी लेवल्स बढ़ा है अब विच साल 2023 में सब्सीडी लेवल्स दो लाग करोड के ऊपर थे लेकिन जो विच साल 2024 के भी सब्सीडी के आक्रा है वो भी बढ़ सकते हैं करेंटली 1.5-1.7 लाग करोड का यह आक्रा है अगर निवेशों को यह बात करें तो 2022 के जैसे अब वापस 2023 में वो देखने मिल रही है और अगर 2023 के लोग से बात करें तो फैक्ट, RCF और Madras फटलाइजर जैसे स्टॉक्स में जो 80% से ज्यादा का रिटन्स 2023 के लोग से इन्वेस्टर्स को मिला है तो यह पूरा जो लेखा जोका है फटलाइजर सेग्मेंट का अगली एक घंटे में हम आपको बताएंगे उन स्टॉक्स के बारे में जहां पर की आक्शन देखने को मिल रहा है और आखरी कुछ घंटों की रणीती भी आपके सामें रखेंगे तो बने रही हमारे साथ एक छोड़े से ब्रेक्रेंगे पर ब्रेके बाल अपने रिकराएंगे स्टॉक्स फटा पर कि अजो एक पर की अजो रखेंगे रहा है आव जड़े रहा हैंगे तो बाल आपके सामें ठीम जो एक बाल केरे ऐाक जो आदो से आपके सामेशन देखने रहा है झाल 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 की आम उजिनों को एक्सपर्ट्स करेंगे दूर सिर्फ छे घंटे में कमोडिटी मार्केट की हर बारी इतियों को संच देखिए को मेर्टी बहा कुम्ड सिर्फ इतियों को इतियों करूदी पूर्ट्स पास ते लगतार चौते दिन रिकॉर्ट बनाने के बाद उप्री हस्तरों से हलका वा बासार मामली बढ़्रट के साथ 20,000,000 के पास तोहीं नया हाई बनाने के बाद बैंक निफ्टी में ने पूर्ट् आई टी शेरों से बाजार को सपोर्ट, LTI माइन्ट्री 2% की थेजी के साथ, निफ्टी के टॉप, गेनर में शामिल, विप्रो, टेक महिंज़ा, HCL टेक में 1-2% की मजबूती. अदानी गुरुप शेरों की फर्राटा रफ्तार जारी, अदानी टोटल, अदानी ग्रीन और अदानी एनर्जी में 6-16% का उचाल, अदानी पावर में भी मजबूती. फर्टिलाइजर शेरों में खरडारी मदरास फर्टिलाइजर चंबल फर्टिलाइजर फाक्ट में 6-11% की बढ़त वितमंत्री निर्मला सीता रमन आज संसत में अतिरिक्थ फर्टिलाइजर सब्सिडी का प्रस्ताव रख सकती है सुले सेके डाउं ग्रेट के बाद टू विलर ऑटो शेरों पर दबाब बजाज ऑटो और आशर धाई परसंट तक फिसले हीरो मोटो पर भी दबाब बाजार में आज डिफेंस शेर दिखा रहे हैं दम H.A.L. में 7 परसंट की तेजी B.E.L. कोचिंच शिप्यार में शृधातु निगम में भी 2-5 परसंट की मज़गती केमिकल शेरों में भी गर्मी, बालाजी अमाइन्स, अलकाइल, अमाइन्स, कनोरिया केमिकल में 8-14 परसंट का उचाथ हिमादरी और टाटा केमिकल भी 1,5 परसंट की तेजी के साथ कर रहे कारोबार हाथ से RBI की मौनटरे पॉलिसी कमिटी की बैठा कार दिसंबर को आएगी पॉलिसी दरों में किसी बदलाव की उमीद नहीं, महंगाई और ग्रोथ को लेकर कॉमेंटरी रहोगी एहम रिवंत रेड़ी होंगे तलेंगाना के नए मुक्यमंतरी, कल लेंगे मुक्यमंतरी पद की शपत, तलेंगाना में पहली बार बनेगी कॉंग्रेस की सरकार नमस्कार, स्वागत है आपका इची नाव, स्वादेश पर, मैं हूँ आपके साथ पूजा अतरपाथ हैं और मुंबई स्टूजियो से विश्मोर्म भी मौजूद हैं और आप देख रहे हैं यॉर्स्टॉक्स और इस शो में हम विंस्टॉक्स के बारे में बात करेंगे जहाँ पर की आक्शन देखने को मिल रहा है और वहाँ पर रंडीती क्या होने चाहिए इस पर भी हम आँगे एके करके चर्चा करेंगे लेकिन सबसे पहले नजर डालेते हैं बाजा की बड़ी बातों पर और लगातार चौथे दिन हम देख रहे हैं कि रिकॉर्ड तेजी पर बाजार कारुबार कर रहा है निफ्टी बी से जार नौसो के करीब वहीं बैंक निफ्टी में रिकॉर्स तरों से गिरावठ देखने को मिल रही है अच्छी तेजी वहाँ पर भी थी लेकिन अब करीब करीब 1.500 अंकों के आसपास 1.500 से जादा की कमजोरी है बैंक निफ्टी में और इस पर 66,800 के पास बैंक निफ्टी कर रहा है कारोबार हम देख रहे हैं कि बैंक निफ्टी में एक्सपारी का भी इंपाक्त है अब पॉलिशी भी इवेंट रहेगी जिसके चलते हमने आपको पहले ही यह हाई राइक कर दिया था कि बैंक रिफ्टी में उताच रहाव बना रह सकता है। लेकिन वही दूसरे तरह फाइटी शेरों में खेला रही ल्टी आई माइन फ्री आज का है टॉप गेलर। फर्टिलाइजर शेरों में आज शादार तेजी देखने को मिल रही है। मितमंत्री निर्मेरासीता रवन सब्सिटी का प्रस्ताव रश्त की है। उसी का असर आज हम देख रहे हैं कि फर्टिलाइजर शेरों में हैं। इंडिया विक्स में करीब एक परसंट की तेजी तेरा के ऊपर इंडिया विक्स कारोबाल कर रहा है। तो बाजार में हम देखेंगे आज काफी रेंज बाउन सेशन देखने को मिल रहा है। जो की एक्सपेक्टेट ही था इतने चार दिनों की तीजी जो है वो निफ्टी में तो बरकरार है लेकिन बैंक निफ्टी में क्यूंकि एक्सपारी का भी असर है। इसके अलावा हम आर्ट तारिक को पॉलिसी भी आने वाली है। तो उसके चलते भी हम देख रहे हैं कि बैंक निफ्टी के लिए क्योंकि इवेंट काफी सारे हैं तो उस लिखाद से उतार चड़ाव देखना भी वाज़ब था। तो हम देख रहे हैं कि करीब 180 को की कमजोरी के साथ बैंक निफ्टी कारोबार कर रहा है। चली अब आगे बढ़ते हैं और अब एक्सपर्ट को भी शामिल करेंगे अपने साथ मार्केट एक्सपर्ट डॉक्टर रवी सिंग और HDFC सेक्योर्टी के विनेर जानी हमारे साथ शो में जुड़ चुके हैं। दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है शो पर आगे सेंट्रम ब्रोकिंग के निलेश जाएं भी हमारे साथ मौजूद होंगे उनसे हम बात करेंगे। लेकिन सिब से पहले विने आपसे समझना चाहेंगे क्या व्यू बन रहा है आपका बाजार पर आज तो रेंज में हैं लेकिन जिनकी लॉंग पोजीशन है उन्हीं क्या करना चाहिए इस तरो पर और तेजी के लिए भी रुके रहें और स्टॉप लॉस भी सुझाएं क्या अच्छी कासी पिछले कुछ सेशन में तो 200-300 का करेक्शन को कुछ भी नहीं कहलेगा लेकिन जहां पर इस लेवल से आपको प्रॉपिट मिल गाए तो प्रॉप स्पेसिफिक जो स्टॉप में अच्छी कासी बढ़त हो चुकिए उतना प्रॉपिट करना कोई इस्यू नहीं है जो आप अगर शॉर्ट टर्म टेडर है लेकिन अगर आप पोजिशनल टेडर है एक से दो मेने का भी नहीं बग रहे है तो मुझे लग रहा है अभी भी काफी तेजी बाकिये मार्केट में 2100 के लेवल के एक्स्पेक्टेशन हमारी साइब से हैं जो एक विगोना की एक् युटी में रखना चाहिए जबता कि लेवर तुटा निया तबता कि एक्जिस्टीं तो लॉंग पोजिशन हो बनाया रखनी चाहिए और ऐसा भी हो सकता है कि यही रेली में 2100 के टार्गेट संगो देखने मिले शॉट टम में तो मैं यह सजेस्ट करूंगा ट्रेइलिंग तो अभी भी इतना ओवर बॉट नहीं लग रहा है और एक्जिस अजार दोसों के टार्गेट हम शॉट टम में आते लों देख रहे है यानि शॉट टर में तेजी अभी और बाकी है अभी भी ओवर बॉट इनको नहीं लग रहा है और 20,700 के स्टॉप लॉस के साथ आफ नि इस रैली में निफ्टी को जाता हुआ देख रहे हैं राजानी जी इन चले अब सुरू करते हैं ट्रेड का चौका जहां आखरी दो घंटे के लिए आप हमारे एक स्पॉर्ट आपको चार्ट ट्रेड बताने वाले है रभी जी सबसे पहले आप बताए ये दो टॉपिक तो व्हीं इस समय अपने थोड़ गर पहले बात करी फ gekर फर्टीलाइजर की तो एक जो स्टॉक मेहां पर मुझे समझ में आ रहा है इसमें टॉम्छ काउटिलाइजर से है पहले यहां पर लेकर चल सकते हैं घुसे इस संधानक के इस समया पहला है यहां पर GSFC इस समय 220 के आसपास चल रहा है और टार्गेट है इसका 250 रुटय का स्टॉप लेके चल यह 24 रुटय का काफी अच्छा मोमेंटम है और इस स्टॉप में अच्छा गासा आगे जो है वो तेजी जारी रहा है कि चार्ट पैटन पढ़िया ब्रेक आउट के साथ यहां पर निकल रहे हैं दूसरा स्टॉप है श्याम मेटैली के समय पांच और अच्छा मेटैलिक्स साड़े 500 के टार्गेट के लिए आप यहां पर नज़र अखिए विने आपके ट्रीडिंग आइडियास क्या होगे मेरी पसमिदा जो सेक्टर है वह इस अफरिलाइजर पटिलाइजर में से पी एस्यू स्टॉप से पॉबलिक से अर्फ राश्ट्री चेभी चेबिकल फरिलाइजर और पूरे सेक्टर में जबरतास तेजी होगी है तो नहीं पर लियार्ट एंफेल जी एपसी और जो भी फर जो 2nd tick रहेगी वो defense shipping sector से रहेगी GRSE तो हमने देखा कि Cochin शिप्यार्ट में नया ultrion हाई दियुक्ता हूँ था उसके पिछे जिए मजगाउं। GRSE जैसे stocks जो defense and shipping sector से belong करते हैं और PSU भी कहा जाता है तो यह पूरे combination of sectors, bullishness as well as the defense theme मुझे अधर है GRSE जो 855 से 860 की रेंग में कहीच सकते हैं 840 का स्टॉप बोस रहेगार अपसाइड में 880 के शॉटकंग टार्गेट्स रहेंगे अलाकि अभी फिला पिछले बंदर्स मिरूट में इसमें अच्छी रही आई है बट 880 से भी एक टार्गेट एक्स्टेंग कोंगे मौसु तब भी जा सकते हैं तो ओर और जो गोड़ टिक रहेंगे वो RCF और GRC रहेंगे RCF और Garden Reach इन दोनों में तेजी करने की सलाव इने की तरफ से अब कुछ और भी स्टॉक्स पर चर्चा कर लेता है हम दिखते हैं Mid Cap में सेलेक्टेट स्पेस में काफी अच्छा एक्षन है फर्टलाइजर को तो हमने हाइलाइट किया इंडिया मार्ट इंटरमेशा यहां परिबर राह ले ले लेते हैं 2682 के पास कारोबार कर रहा है स्टॉक में ची बाइंग आ दी है यहां से अठाइस सो पचास तक का मोमेंटम ले सकता है रिस्क रोड रेश्यो देखते हैं तो वह भी अच्छा लग रहा है 2550 के स्टॉक्षर बिल्कुल भाई करके चलना चाहिए एक आज दो दिन का अगर समय देते हैं तो मुझे लगता दो दिन में अच्छी का सिदेजी यहां पर आ सकती है एक से दो दिन में यहां से अच्छी तीजी आ सकती है लेकिन चलिए अब वक्त हो गया है ऑप्शन्स का चैंपियन जानने का और ऑप्शन्स की कॉल देने के लिए हमारे साथ फाइपाइसा.com के रूचित जैन फोन लाइन पर मुझूद है रूचित बताईए आज कहां होके दिख रहे हैं आपको यह वेरी गुड़ा पनौन आइटी के हेविवेट्स में हम कुछ ऑपर्चुन्टी इस दून रहे है तो ल्टीय माइन ट्री का पताउन सुका कॉल ओप्शन खरीदा है करनी की सलाह देगी 140 पे 90 रुपे का उस पर स्टॉप लोज अगे 240 के टागेट्स जनो यह ओप्शन में आने वाले कुछ दिनों में एक्सपेक्ट कर सकते हैं रूचित बताने के लिए तो 5700 के स्ट्राइक की ल्टीय माइन ट्री की कॉल ओप्शन खरीदने की सलाह है 140 के आसपास टार्गेट इसके प्रीमियम का 240 देख रहे हैं रूचित शुक्रिया चलिए आए बढ़ते कुछ और स्टॉक्स पे अच्छा कर लेते हैं फिर नहीं स्टॉक्स की कुछ बात करता है बल्रामपुर चिनी में गिरावट दिख रही है करीब साहिश 4% मीचे है रवी जी आपका सलाज चाहिए क्या लग रहा है आपको बल्रामपुर चिनी में इस गिरावट में क्या करना चाहिए और गिरावट दिख रहे हैं यहाँ पर अगर इंट्रेटे चार्ट देखता है तो बिल्कुल चार्ट फॉर्मिशन यहाँ पर थोड़ी से बीक होई है तो वो 430 तब के पास सपोर्ट होती है उने जरा सकती है तो फिलाल अभी कांटर फॉर्स और गिर सकता है 430 के आसपास के लिवन देखने को मिल सकते है ठीक है तो यह है सारा बल्रामपुर चीनी में L&T Finance Holdings, stock में भी अच्छी बाइंग आई है तो दे पहले 156 के आसपास अभी कारोबार कर रहा है और पिछले एक हफते में आप देख रहे हैं लगातार एक बाइंग नजर आदे धीदरे करके इस stock में अपने 52 वीक हाई पर कारोबार कर रहा है L&T Finance Holding का इस वज़े से stock को हम हाई राइट भी कर रहा है इस वक्त विन्हें अगर कोई ट्रेट लेना हूँ तो क्या भी भी मोके हैं L&T Finance Holding में आगे के टागेट्स क्या देख रहे हैं आप stock में इसमें अच्छा करेक्शन आया थे करेक्शन आया थे शाप करेक्शन दो सकते हैं नवेंबर मंत की मिड नवेंबर में इसमें अमने देखा था कि 150 रुपी से अगर आपकी एग्जिस्टिंग ओन पोजिशन से अगर आप प्रेश भी लेना चाहते हैं तो 151 का श्रॉप लगाई है और आप साइड में 169 जैसे मने बता है तो तो यह है सला स्टॉक में हम देख रहे हैं फिनाशन स्पेस में अची बाइंग नज़र आ रही है नवें लेंटी फाइनांस के बारे में तो बात की एमनेम फाइनांस में अची खरिदारी यहां पर देखने को मिल रही है 10% उपर 204 के पास स्टॉक कारूबार कर रहा है तरभी क्या वियू बन रहे है आपका एमनेम फाइनांस पर बिल्कुल पुझा जी आपने सही का इंटाक्ट मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप बीटी एस्टी करते हैं तो उसके लिए भी यह काउंटर काफी अच्छा है यापर दिखाई देरा है 290 तके टार्गेट अभी जाते हुए नजर आ सकते हैं फ्रिश पाई करते हैं तो आपको 270 का एक मोमेंटरी स्टॉप लेकर यहां पर चल सकते हैं और इंट्राडे के ट्रेडर के लिए काफी अट्रेक्शन यहां पर दिख सकता है तो इंट्राडे के हिसाप से कर रहे हैं त पर चल के लिए पर चल के लिए अगर आगे करते हैं तो चल के लिए तक भी उपर भाव दिख सकता है लेकिन इस ट्रेड में 270 का इस्टॉप लोगा लिजेगा फटिलाइजर स्टॉक्स हमारे दोनों एक्सपॉर्स बता रहे थे अपनी ट्रेड के चौका में एक एक पिक ब और GSFC गुजरात इस्टेट फर्टिलाइजर पर राय दीती एक और स्टॉक है फर्टिलाइजर स्पेस में चंबल फर्टिलाइजर रभी जी कैसा दिख रहा है यह आपको क्या करना चाहिए यह चे परसेंट ऊपर है यह यहीं भी फ्रेश बाई के हिसाब से भी देख रहा है तो भी यहां पर 340 के स्टॉप रॉसस को बाई किया जा सकता है इमेरिट टार्गेट फिर से नोट कर लिए 360 और तुछा लंबा रखते तो 400 रुपए तक का टार्गेट यह दो अचीव होते हुए नज़र आ सकते 400 के भी टार्गेट यहां पर दिख रहे हैं इनको चंबल फट इलाईजर में लेकिन दो और स्टॉक एफए नो का ही स्टॉक से पी एस्यू कंपनी एचेल जहां पर आज 6% की तेजी है 2718 रुपए के आसपास का भाव है और IR CTC यहां पर भी सारह 4% के आसपास की तेजी है विना जी क्या लग रहा है इन दोनों में HAL और IR CTC इन दोनों में क्या करना चाहिए? और IR CTC की बात की है तो यह एक PSU स्टॉक से रेंवे स्टॉक से और काफी लंगे अर्से की बात इसमें मोमेंटम दिखा और मुझे जो अपसाइड है वो IR CTC जैसे स्टॉक में ज्यादा देज रही है जिस तरह से मोमेंटम हो रहा है दीरे दीरे यह ऐसा PSU स्टॉक से जिसम अच्छे का से अपसाइड बन सकते हैं मुझे लगा है कि यह 800 के और बढ़ रहा है और एक अच्छा लार्ज के बूर कॉलिटी कंपनी है तो यह एक स्टॉक रिखा सकता है और आपका तो स्टॉक से वह साथ सोबीस का स्टॉक लगा कर आप पर ट्रेड लीजिए अच्छी के लिए तग्यारी कर रहा है इस बीच अच्छी बाइं नजर आ रही है आज हम देखने है आई टी शेयरों में काफी अच्छी मजबूती है कल के करेक्शन के बाद आज मजबूती का बराने का काम करें और इस भी मिट्केश स्टॉक्स भी कॉंट्रिबूट करने लिए अच्छा मोमेंटम निकला है इंफाट यहां पर की एक रिजिस्टंस है 4850 यानि कि 4850 रुपय के उपर अगर यह निकलता है तो यह फ्रेश बेक आउट अट अबर डेडी चार्ट पर यहां पर डबल टॉप के पैटन से ख़ड़ा हुआ है तो मुझे लगता है कि जो टेक् अब यहां पर बंग सकता है शॉट्ट तंग के लिए मोमेंटम के लिए फो आसा वेट करिये जब तक 4550 रुपर नहीं निकलेगा तो आपको कॉंफिदेंस नहीं देगा पाफिस पर बॉफित बुकिंग थोड़ी बढ़ेंगी तो यह है सला L&T Technologies पर इस बीच कुछ और भी स्टॉक पर चर्चा करें तो हम देख रहे हैं कि PVR में भी अच्छी बाइंग नजर आरी है स्टॉक इस वक्त आधा परसंट कारोबार कर रहा है PVR के स्टॉक पर अगर नजर डाले तो यहां पर विने क्या कोई ट्रेड देख रहे हैं आप अब इंपरी स्टॉक तो थोड़ा नीचे है लेकिन अच्छी मजबूत ही थी आज इस स्टॉक में भी PVR में क्या कोई ट्रेड नजर आदा है आपको विने मैं जादर इसको इग्नॉर करूंगा क्योंकि इतना कंविंसिंग सेटप नहीं है दो दिन के प्रॉफित बुकिंग के बाद आज पॉसिटिवी ट्रेड करना है लेकिन मोमेंटम कहीं नहीं मिसिक है बहुत सारी स्पेसे खास दिखने रही है और चार्ट के सेटप भी इतने कंविंसिंग नहीं लग रहे है जहां पर फ्रेश ब्रेकाउट भी नहीं लग रहा है तो मुझे लग रहा है आप ट्रेडिंग के लिए बहुत सारे दूसरे स्टॉक से जिसमें बन रही है तो जिसकी लोंग पोजिशन ह इस डॉक कर दिख रही है वहां पर फोकस करना चाहिए यानि नहीं पोजिशन नहीं बनाने की सला साफ तोर से पीविय और आयनॉक्स में जिनके पास है वो से स्टॉप लॉस के साथ होल्ड कर सकते हैं चले लेकिन अब वक्त हो गया है वी आईपी शेर जानने का और वैल्यू इंवेश्मेंट पिक यानि वी आईपी शेर बताने के लिए हमारे साथ आईसी से डिरेक्ट.com के पंकज पांडे जोड़ गए हैं पंकज जी बताईए इंवेश्टर्स के लिए क्या पिक है आज थैंक यू विश्मों जी पर हाविंग भी आईसी स्टाक में रेक्मेंट करना चाहूंगा इसका नाम है अवर राजा एनर्जी एड मोबिलिटी यहां पर अमारा टागेट परीस नाइंड़ रूपीस का है और खड़ी 20% के अप्साइड इसमें निकल कियाती है तेकी एक कम करेंग इसका है ने की अवर वर जू वर नार्जाएग वाटरी संगमेंट पर टाँ हिर टाएमट करता एंग करता है तो एक सबसे बड़ा इसका में उस्टी पर सिर्टी पर lesson तटी का है अगर आजिग मैं अजब तर एक करेंग करेंगा एक तुर्म में इसका है इस अहां प 16 GW का अपस्टी सेटब करना साथ है और करीब 5 GW का असेंब्ली का अपस्टी सेटब करना साथ है नियर थे में अज़े 2-3 साल में को यह बार्ज सो करोड रहेगा और 2 GW का यह कैपशिती सेटब करेंगे अच्छी चीज है कि एक कम्नी के हिस्तारिकली अगर आप मार्जिन के उपर का पड़ा हुआ है प्लस वैलुएशन इसका काफी अट्रक्टिव है पंदरा के मर्डेपल के ट्रेट करता है यानी साहसोपचास क आसफ़ास का सटॉक नौगसो रूपे तक यह असको जासे करें ख़ायज करता है कि मिशिमार अच्छा करना था यानि 750 के आसपास का स्टॉक 900 रुपे तक जा सकता है तो यहां से 1.500 रुपे की तेजी की गुंजाईश पंकजी को लग रही है जिस तरह से कैपेसिटी एक्सपैंशन, कैपेक्स प्लांस है मार्जिन बेहतर दिख रहे है, वैलुएशन अट्रैक्टिव है तो इस सारे शिजर है जो स्टॉक को ड्राइब कर सकते हैं आसा पंकजी मानते हैं शुप्या पंकजी आपने वर्क दिया और हमारे दर्शकों को इंवेश्मेंट पिक बताई वक्त है ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी और भी फड़ापर से कई सारे स्टॉक्स पर आपके लिए राय लेकर आएंगे प्रेक का ब्रेक कर सकते हैं तस्ट झाल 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 नमस्कार आप देख रहे हैं बन अपना तर्नांस मिनिस्टर और मैं हूँ आपके साथ कवित अथपलिया लेकि वेहत खार्शों लेकर आए हैं जहां पर हम ख्यार रखते हैं आपके आर्थिक सपनों का आपके आर्थिक लक्षों का आपको बताते हैं सही और सठीक निवेश रणनीती जिसके जरी आप अपने फिनांशल पोर्टफोलियो को बना सकते हैं और अपने आर्थिक सपनों की उड़ान उड़ सकते हैं चुरुआत करते हैं और दिशों के साथ S.I.P. के जरी एजुकेशन लोन चुकाना होगा असान जाने कर से मुप्ती का भेतरीन प्लान कैसे देखे मुचल फंड का पदर्शन, फंड के पदर्शन को ट्रैक करने का पैमाना क्या हो, कैसे अलग-अलग कैटिगरी में फंड से अलग-अलग मिलेगा रिटर्न पोटफोलियो में कैसे करें जोखिम की पहचान, क्यों अलग-अलग कैटिगरी इसके फंड में निवेश करें, 2023 में कैसे कैटिगरी के फंड से हुई बहतर कमाई साथ ही आपको बताएंगे कैसे बनाए एक बालन्स पोटफोलियो, निवेश इंशॉररंस, क्रेडिट कार्ड, टाक्स, लोन, जोड़े सवाल अगर आप हमसे पूछना चाहते हैं तो बनो अपने फनान्स मिनिस्टर को अपने सवाल आप वाट्साप कर सकते हैं 9619873567 हमारा वाट्साप नंबर है आप चाहें तो अपने सवाल हमें यूट्यूब, एक्स और फेस्बुक पर भी भेज सकते हैं जहांपर हम लाइफ होते हैं और आपके सवाल आप कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं चलिए आज बात करते हैं लोन से मुक्ती की और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एजुकेशन लोन की जिसमें देखा गया है कि NPA बढ़ता जा रहा है लोगों ने लोन तो लिया है लेकिन उसको चुकान्या अब उनके लिए काफी मुश्किल हो रहा है किस तरह से एजुकेशन लोन की जो तादात है वो कुछ सालों में बड़ी है भारते बच्चे विदेश जा रहे हैं बहुत सारी विदेशी कंट्रीज में भारते बच्चों को लुभाने के लिए तरह तरह के प्रोग्राम्स लॉंच किये हैं कोर्से लॉंच किये हैं कि परविस्तार से बात करते हैं सत्यम कुमार CEO को फाउंडर लोन टैप मेरे साथ जुड़ गए हैं सत्यम स्वागत है आपका हमारी इस बेहत खास पेशकर्श में सबसे पहले तो सत्यम मुझे समझना है कि लोन को लेकर जो डिमांड है और एजुकेशन लोन को खास्तों से म नजर में रख रही हूँ यहां पर उसी को लेकर हमारा आज का मुद्दा है पिछले पात सालों का नजरिया या जमीनी हकीकत मुझे समझनी हो आपसे तो किस तरह से उभरती हुँ दिखाई दे रही है एजुकेशन लोन को लेकर मेरे खासे कोविड के बात की तस्वीर कोव महौल है वो बहुत ही दरम हो गया है और यह दोनों ही वज़ा है डोमेस्टिक एकोसिस्टम भी रहा है और ग्लोबल एकोसिस्टम भी रहा है तो ग्लोबल एकोसिस्टम जो है जनरली पहले से ही बढ़ रहा था और कोविड के बाद काफी तेजी से बढ़ गया उससे बड़ कस्टमर्स को लगाया, बच्चों को लगाया और उस सारे के सारे प्रोग्राम जो है उन्होंने इंस्टॉल्मेंट पे शिफ्ट कर दिया अप्फरंट पेवेंट की वजए से जिसको कि उन्होंने कई बार कस्टमर्स को भी ऐसा लगा कि हम मैं सब्सक्राइबर की तरह हूँ कि मैंझे जैसे न्यूस पर आप सब्सक्राइब करती है चार महीने सब्सक्राइब किया, पाच्वा महीन आपको पसंद नहीं आया आपने हटा दिया लेकिन वो सिस्टम लोगों को बताया नहीं गया properly और लोगों ने क्या किया उनको as a subscriber समझा जब कि वो loan था और लोगों को वो loan चुकता करना पर रहा है अगर वो education उनको पसंद नहीं आया तो भी तो यह दोनों ही level में हमको देखना पड़ेगा एक तो global education के level में देखना पड़ेगा जिसमें की repayment capacity की issue भी है और दूसरा domestic ecosystem में था जहां पर की इस तरह की demand पहले नहीं थी बिल्कुल demand एक तरफ से हम ज़ादा देख रहे हैं और दूसरा जो NPAs है वो भी अगर हम देखे तो 7.6% है अगर हम quarter ending FY23 की बात करें यहां पर और लगभग 80,000 करोड तक का आखड़ा जहां पर NPA के तौर पर पहुँच रहा है education loan का कही ना कहीं हम देख रहे है demand का तो इजाफा हो ही रहा है लेकिन जो आपने भी खास्तोर से highlight किया है कि COVID के बाद हमने इस माहौल इस trend में बदलाव देखा है और students बाहा जाना पसंद कर रहे है ये बात से भी कोई इंकार नहीं कर सकता सत्तिम की जिस तरह से education inflation को बरता होगा देखते है वो आपकी आम खानपान की inflation की मुकाबले कही जादा है लगभग 11-12% की हम बात करें अगर हम education inflation की बात करें पिन पॉइंट यहाँ पर क्या है लोन को चुकाने में इसी पर विस्तार से बात करते हैं इतना बड़ा आकड़ा मेरे खाल से अगर 7.6% की मैं बात कर रहे हूँ ये काफी noticeable percentage है बैंकों के लिए भी कहाँ पर ये एक problem आ रही है कुछ आपने highlight की लेकिन इस पर विस्तार से बात करना चाहेंगे यूकि education एक ऐसा गोल होता है मातरपिता का गरम कर ले या अगर कोई student भी बाहर पढ़ना चाहता है और खुदी अपने आपको fund करना चाहता है और उसके लिए वो loan लेना चाहते हैं अपने parents के जरिए या किसी की भी जरिए यही बहुत मैजवपूंग गोल होता है इसके लिए planning करना आपके लिए बहुत अनिवारे होता है दी करता जी तो इसके जिसे मैंने बोला कि दो सेगमेंट में बाट करके ही देखते हैं और जब हम international segment की बात कर रहे है जो international education की बात कर रहे है international education में सबसे बड़ी जो चीज हुई है वो skilled workforce पहले जाती थी और skilled workforce की income जो है वो ज़्यादा हुआ करती थी कि skilled workforce या मनदब high end of engineering degree थी engineering demand था और उसके हिसाब से वो गय और उनको उस तरह की salary मिलती थी जिसे की वो lonely बे कर पा रहे थे पिछले कुछ सालों में देखेंगे तो चुकि non resident के लिए जो है जैसे कल भी अगर news में देखेंगे तो UK जो है minimum salary requirement 35,000 dollar की कर रही है मतलब कि बहुत सारे student जो है वहाँ पे नौकरी ही नहीं ले पाएंगे तो अगर आप UK गए हैं और UK में अगर आपने एक course किया है जो कि आपको 35,000 dollar की salary नहीं दिलवा पा रहा है तो आपके लिए basically UK में job ही नहीं है तो आपने जो loan लिया वो ऐस education के लिया जिसका कि जो cost उसका बहुत high था और उसका remuneration status जो है वो वापिस Indian duties में अगर हो जाता है तो आपकी repayment की capacity की mismatch हो जाती है ये पहले नहीं देखा जाता था क्योंकि पहले सिर्फ और सिर्फ लोग high end education के लिए जाते थे select university में जाते थे और वो selected university से निकलने के बाग उनका salary structure भी वही होता था during covid जो हम दूसरी चीज़ देखेंगे तो कई सारी companyोंने काफी छटनी करी है उन्होंने manpower पे बहुत ही बहुत ही गहरा lens लगा था अगर बड़ी companyों में देखेंगे तो facebook के news है amazon के news है twitter के news है सारी companyों के news है कि इस period में उन्होंने कितने सारे job उन्होंने कम किये है तो जो high paying company थी उसमें वैसे भी job कम हुआ है नया employment आई नहीं है mid to low paying company और mid to low paying job ये दोनों ही situation था तो कि sufficient नहीं है इस तरह के EMI को afford करने के लिए अगर हम देखेंगे तो generally वहाँ पे loan राशी बहुत बढ़ करके जो है 20-25 लाग रुपे हो गई है annual education cost वहाँ पे 25-40 लाग रुपे हो गई है तो ये सारे के सारे इतना huge जो cost है उसको pay करने के लिए जो education जिस तरह की income आपको जिस तरह का जॉब दिलाना था उसको उस लेवल का नहीं दिला पा रहा है और इसकी वज़े से under payment की situation आ रही है ये situation यूएस economy में already मौजूग थी तो जब COVID हुआ तो एक बहुत बढ़ा loan waiver किया था Biden administration ने अपने students के लिए और so over liberating जो student क्या था education की वज़े से वो हमने उस economy में already देखी थी ये अभी जो हम इंडिया में देख रहे हैं ये उसका ही एक छोटी सी जलक है अभी भी मैं बोलूँगा कि ये छोटी सी जलक है ये बहुत बढ़ा अभी नहीं है ये बहुत बड़े पैमाने पर फैल सकता है क्या हुआ कि कई सारी जो digital learning app जो है उन्होंने अपने packages बेशने सुरू किये EMI पे और उसके उसमें जिस तर से EMI को उन्होंने कभी EMI नहीं बोला उन्होंने subscription charges बोला जिसके चकर में जो low income group के या जो उतने elitist माबाप नहीं थे elitist in the sense की जो उन्होंने की document को एक एक clear देख करके नहीं देखा पढ़ पढ़ करके तो वहाँ पे उनको लगा कि यह subscription पे है और जो कि subscription पे नहीं loan पे था और जब उन्होंने वो बंद किया हुआ education तो loan बंद नहीं हुआ, loan चलता रहा और उनको वहाँ पे disconnect हो गया कि यहने मैंने तो सोचा था कि मैं जब तक पढ़ाई करूँगा tuition की तरह है चार महीने किया तो चार महीने का payment करना है जबकि वो निकला loan जो कि आपने चार महीने पढ़ा या दस महीने पढ़ा पूरा का पूरा package का खर्चा आपको offerant company को देना था तो वहाँ पे again income का mismatch हुआ बहुत सारे segment वालों ने उसको subscribe किया जिनकों की regular eye bracket में उस तरह के cost afford नहीं कर सकते थे तो थोड़ा aspirational हुआ तो दोनुई जगह में इस तरह क्या हुआ है एक जिगह में lower income के लोग फसे हैं domestic market में और global market में mid to higher income के लोग फसे हैं और बाहर में अगर हम बात करेंगे तो बाहर में उस तरह की job availability कम हो गए जो कि उस तरह का eye दे सके जिससे कि आप EMI देंगे और domestic market में disconnect था उस education package को लेकर के और जब हमने उसको drop किया तो मेरे पास उसको बंद करने का option नहीं था चलिए अब मेरे ख्यार से थोड़ा सा loan की अदाईगी पर हम focus करते हैं हमने दुवधाय दिक्कते हैं और लोगों की मानसिक्त और जो अर्चन आ रही है बैंकों के NPA को लेके जो दिक्कते हैं उसको अगर हम side में रख लें और एक borrower की रणनीती में अगर समझना चाहूं आपसे तो कैसे EMI और SIP में आप balance out करें अगर आप उधारन के जरीए कोई strategy समझा सके सत्यम अब हमारे पास एक बहुत छोड़ी सी जहलक है बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जहां पर की लोगों ने बॉरो करके higher education किया है जो की costly higher education किया है और उसके बाद वो debt trap में चले गए हैं जहां पर की वो नहीं कर पा रहे हैं और इसको जो solve करने का जो traditional तरीका था वो था save करना और अभी भी जो modern तरीका है वो save को intelligent saving में आप बदल सकते हैं SIP करके जो की बहुत ही एक्टम सुचारू तरीका है कि आप उसकी planning जो है जब आपको 12th और graduation के बाद ये 2 stage होता है जबकि आप बाहर जाते हैं पढ़ाई करने के लिए तो अगर आपने 9th 10th से जिस तरह से कि आप career में focus करना शुरू कर देते हैं coaching, institution, vision के time में उस समय में अगर parents जो है उस तरह से planning शुरू करने तो उनको 3 से 4 साल मिल जाता है education का actually demand आने के पहले जब कि वो continuous SIP करके उस तरह से 6 लाग से ले करके 20-25 लाग रुपे की budget कर सकते हैं similarly अगर हम देखेंगे तो सरकार ने भी एक सुकर्मिया का भी system बनाया है जिसमें कि बच्चों के लिए आप जब बच्चीं जो होती है तब आपको उसके पहले साल से आप उसमें save कर से रहा सकते हैं जो कि वो उनके 20-18 साल में education के लिए use हो सकता है तीसरा है आपको education loan की requirement होती है या high money की use होती है जब आपको medical engineering professional courses में जाना है वो होता है graduation के आसपास MBA courses के लिए graduation के आसपास होता है तो उसके लिए अगेन आप जो है तीन साल की planning कर सकते हैं तो आप anytime में आप anything between 3-5 year के advanced planning करने से हमारे पास एक अच्छा सा watches बन जाता है जिससे कि अगर हमारी total requirement ज्यादा भी है तो अगर उसका 70-80% requirement अगर हमारी SIP से पूरी हो जाती है तो 30% के हिसाब से तो हम उतना afford कर सकते हैं हमारे मिलने वाले नौकरे से जिससे कि हम वो pay कर सके रहे हैं तो यह individually हमको इसमें जादा careful होना है और institution की problem institution की problem है लेकिन जो individual आपकी problem है उसके बारे बागर हम बात करें तो SIP एक ऐसा route है जो कि इसका एक magic solution है जिसको 3-5 साल पहले से प्लान करके हम इसको अचीव कर सकते हैं और राइट चलिए अब यहाँ पर जिस तरह से loan लेने के उपर research करते हैं और तमाम तरह के institution से जब loan लेने की बात आती है जब आप इसको चुका रहे होते हैं और जब आप अपना education का center decide कर रहे होते हैं किस तरह से planning आपकी उसी phase मेरी payment की भी शुरू हो जानी चाहिए क्योंकि एक तरफ ये बात कि आपको विदेश में जाके पढ़ाई करनी है और एक तरफ वो बात कि आप जो लोन ले रहे हैं इसको आपको चुकाना भी है कितना realistic होने की ज़रूरत है आपकी मनशाय चाहे बहुत जादा हो लेकिन कहीं ना कहीं financial constraints या उसके loan लेने के बाद जो दिक्कते आने वाली है ये भी आपको देखनी होगी जैसा मैं पहले भी इंगित किया इस और में कि ये problem आप जो हम जो borrwer है जो हम user है इसके ये हमारी problem है institution की problem separate है हमको अपने एसाब से देखना है कि मुझे इसको कैसे deal करना है और जिस तरह से की education के cost जिस balloon होता जा रहा है और हमारे aspirations हम अलग अलग तरह के options भी आ रहे हैं digital media, AI, वगरा जो नए-ने trends है, data analytics जो पढ़ाई के लिए ये सारी costly पढ़ाईया है और इसके लिए हमारे पास option नहीं है कि last moment में all of a sudden हम choose करें और गलतियों को दोहराना जरूरी नहीं है मैं इस बारे में भी बार बार में ध्यान आपकर सित कराना चाहूंगा कि अगर एक गलती किसी और economy में हुई है या किसी और generation में हुई है जिसके उपर में काफी detailed results report है तो उस गलती से सीख कर हम loan dependent education ना बनाएं बलकि हम उसको investment या savings dependent education बनाएं भारतिय सोसाइटी बहुत ही जानी जाती है अच्छी savings economy रही है पिछले कुछ सालों में savings rate कम होता जा रहा है बट हमको उसको छोड़ने की ज़रुत नहीं है थोड़ा से पहले से उसको plan करने की ज़रुत है जो कि हम उसको 3-5 साल की भी अगर हमने advance planning की तो यह हमारा काम हो जाएगा आर्राइट चलिए काफी विस्तार से आपने इस पूरी बात को समझाया और कैसे कर्स केस मायजाल से या मोजाल से आपको छुटकारा मिल सकता है SIP के जरुए इसकी भी रणनी थी आपने बताई सकते है बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस पेशकर्श में आज शामिल होने के लिए और चलिए फिलहार बन अपना फिनांस मिनिस्टर में वक्त हो गया चोटा सा ब्रेक पी लेने का लेकिन ब्रेक के उस पार हम आपको एक नुस्खा सिखाएंगे नुस्खा ये है कि अपने मुचल फंड की परफॉर्मिंस को आपको कैसे ट्रैक करना चाहिए क्या है सही तरीका अपने पूरे मुचल फंड पोर्फोलियो में से कौन सा फिसड़ी है उसको चुमकर बाहर करने का साथ ही दर्शुकों को भी हम शो में शामिल करेंगे लेकिन उस बीच चलिए हमारे साथ हमारे महमान भी शायद जो गए है मेरे साथ हर्ष रुम्टा फाउंडर फी उनली इंवेस्मेंट अडवाईजर्स एवल्पी जो गए है हर्ष स्वागत है आपका हमारी स्खास पेशकश में और एक बार फिर से आप शो पर हैं जहाँ पर आप मार्दर्शन देंगे दर्शकों को उनके mutual fund portfolio की और और सिखाएंगे उन्हें कि fund की performance और portfolio performance को कैसे track किया जाए तो सबसे पहले तो एक ideal portfolio की में बात करना चाहती हूँ एक ideal portfolio बताना दर्शकों को मुश्किल हो सकता है क्योंकि यह बहुत ही case specific होता है आपके risk appetite, आपके financial goals, investment horizons वगेरा होते हैं और हर उमर में आपका portfolio शायद बदल भी जाता है depending कि आपके क्या लक्षे है और क्या risk appetite है बट एक ideal portfolio mutual fund exposure के लिहाज से कितना well diversified होना चाहिए इसका उधारन आप दे दीजे तो diversification हम क्यों करते हैं यह important है जानना diversification एक तरीका है risk कम करने का ताकि और risk जब हम कम करेंगे तो risk और return में literally चोली दामन का साथ है तो अगर हम risk कम करेंगे तो return भी कम होगा तो भी हम diversify क्यों करते हैं क्योंकि risk कम करना ज़रूरी है तो I think diversification का यह fundamental principle अगर हमें समझ में आ जाए कि हम diversification क्यों कर रहेंगे तो बहुत important होगा शायद Charlie मंगर ने या Warren Buffen ने कहा है कि अगर आपके चार asset classes है आपके पास debt है international equity है domestic equity है gold है और चारों ही अच्छा कर रहे हैं तो आप properly diverse अगर आपके पास तीन चार asset class है और तीनों चारों अच्छा कर रही है तो आप adequately diversified नहीं है यह मान के चलना चाहिए तो diversification important होता है risk कम करने के लिए और उसका एक side effect यह है कि वो आपका return भी कम करेगा लेकिन उसको stability देगा जब एक asset नहीं चलेगा तब दूसरा चलेगा जब दूसरा नहीं चलेगा तब तीसरा चलेगा यह तरीके से आप उसकी risk जो है उपर नीच को जो है थोड़ा सा कम कर लेते हैं अब तरह से performance पर आ जाते हैं और किस तरह से आपको portfolio की performance देखनी चाहिए और कैसे अपने mutual funds की performance को देखना चाहिए एक उधारन के साथ में शुरुवात करना चाहती हूँ हर्ष क्यूंकि हमें तो आप जानते हैं दर्शुकों के सवाल आते हैं जहां पर वो हमसे सलह मांगते हैं ठीक है तो आजकल जो अमोमन सवाल आ रहे हैं लोगों के वो अपने large cap funds की performance को लेकर है कुछ एक अदा सवाल हमें ऐसे भी आ जाते हैं जहां पर बाकियों mid cap funds के मुकाबले अगर उनका fund perform नहीं कर रहा है उनका mid cap fund परफॉर्म नहीं कर रहा तो क्या उस fund से निकल जाना चाहिए अब एक तो यह बात है कि आप mutual funds को stocks की तरह नहीं treat कर सकते हैं ठीक है यह बात आपको समझ नहीं होगी दूसरा performance की जब बात आती है तो उसकी तुलना benchmark से करें उसकी तुलना उसी category के दूसरी fund houses के fund से करें यह track करने का तरीका क्या होता है तो I think performance को track करने से पहले performance होता क्या और उसका गल्चीज क्या है कि first make no mistakes I think यह जो एक fundamental principle है वो समझना जरूरी है तो normal client को आप पूछें की भई आपका investment portfolio कैसे कर रहा तो बहुत अच्छा गर रहा है मेरा 1 करोड का 1.5 करोड हो गया अच्छा भाई that cannot be a way to decide whether आपका performance अच्छा गर रहा है 1 करोड से 1.5 करोड 10 साल में हुआ तो उसका return 6% है तो absolute performance without knowing other factors is very misleading it can be very very misleading तो एक तो most clients को percentage की जो finger है वो mind में imprint करना बहुत मुश्किल है mind में imprint क्या होता है कि मैंने 1 करोड डाला आज 1.5 करोड है ये mind में imprint होना easy है इसलिए वो ध्यान रहता है और उससे performance का आंकलं उसकी business पे करना वो बहुत गलती हो सकता है जैसे मैंने बता है second चीज जो है कि आपने percentage भी देख लिया जैसे मैंने कहा कि आपका एक करोड का डेड़ करोड एक साल में हो गया तो 50% return आ गया तो आप कहेंगे आपको खुश होना चाहिए लेकिन मैं अगर आपको कहूँ कि आपको खुश नहीं होना चाहिए आपको बहुत ना खुश होना चाहिए यह बिल्कुल बेकार performance है तो कैसे होगा क्यों होगा उसी दोरान यह equity mutual fund है उसी दोरान अगर market double हुआ है और आपका fund सिर्फ 50% बड़ा है तो relatively बहुत ही खराब performance है और सारा investment performance relative to benchmark होता है relative to what you wanted to achieve होता है तो very very clearly benchmark देखे बिना आंकलन करना performance का review करना बहुत गलत हो सकता है और इसका जो reverse है हो बहुत ही difficult होता है अब market 50% गिदा आपका fund 25% गिदा now that बहुत super performance है लेकिन यह client को बता के देखिये आप कि इन्हों क्या हुआ आपका loss हुआ है लेकिन फिर भी बहुत super performance है आपके fund का लेकिन यह client मानने को तयार नहीं है इवन दो उसका दिमाग यह समझ जाता है उसका दिल नहीं मानता तो यह दिल को overcome करना कैसे performance देखना यह बहुत एक important चीज है third जो आपने अधी जिक्र किया कि यह लोग compare करते हैं between apples and oranges मेरा large cap fund है चलो large cap, mid cap, small cap तो फिर भी equity के subsets हैं तो थोड़ा बहुत comparison especially over very long term is possible but the biggest issue is people, जब loss हो जाता है तो लोग करते कि इससे अच्छा तो मैं fixed deposit में डाल देता, fixed deposit में ज़्यादा return आता मैजे तो यह जो एक तुलना है या एक तरीके से आप performance evaluate कर रहे हैं एक fixed return के सामने वो बहुत भी गलत है because fixed return में उससे ज़्यादा आपको मिलना ही नहीं था versus यहाँ पर आपने chance लिया high return के लिए और उस चकर में आपको loss भी लगा तो वो हो नहीं है वो इसका इसकी फिक्रत है equity की फिक्रत है वो अगर वो आप नहीं जानते उससे अगर आपका expectation वो नहीं है और यह frequently होता है लोग बोलते हैं कि जब loss हो ना तब किसी तरीके से आप मेरा capital protect करो लेकिन ना जब market बढ़े तो ना मुझे market से भी ज़्यादा profit चाहिए तो अगर यह आपका expectation है तो आपको mutual fund manager नहीं चाहिए आपको जादूगर चाहिए और जादू actually जादूगर दुनिया में नहीं होते हैं यह हम जानते हैं तो performance evaluation has to be done properly और एक सबसे important चीज मैं बताना चाहता हूं लोग performance देखते हैं कि इस fund ने मेरी लिए क्या किया तो मैं एक example देता हूं कि किस तरीके से misleading हो सकता नब 23 March 2010 को किसी ने एक लाख रुपया जो है liquid fund में डाला और 10 साल बाद 10 साल बाद long term 23 March 2020 को उन्होंने निकाला तो वो पैसा थे एक लाख से एक लाख चौशट अजार हो गए तो roughly this is data मैं data दे रहा हूं आपको 7.9% का return आया उनको यही पैसा उन्होंने 50-50 TRI इंट्स में डाला होता तो एक लाख का एक लाख चौशट अजार ही होता which is only 5.1% तो यह तो long term भी हो गया 10 साल का investment है और यह 10 साल के investment में Equid Fund has done better than equity. Does that mean that over long term equity is better than equity? यह तो हम सब जानते हैं कि यह true नहीं है तो इससे यह clear होता है कि एक specific period लेना जो होता है जब आप अपना performance देखते हैं आपने जब invest किया versus आज today जब आप उसका अंकलन कर रहे हैं वो एक period है जितना भी है एक साल, दो साल, तीन साल उसमें बहुत misleading data आ सकता है in fact client के अंदर ही misleading data आ सकता है अगर client ने systematic investment plan किया है तो उसके 10 installments होंगे उसमें से 5 में benchmark के उपर होगा, 3 में benchmark के नीचे होगा तो fund तो वही है तो overall अगर वो benchmark से उपर है तो वो fund अच्छा हो गया और overall यो है तो खराब हो गया वैसे नहीं होना चाहेंगे because उसके अंदर भी there are certain periods during which you invested where जहां पे आपको better than benchmark return मिला तो इसका तरीका क्या है? rolling returns आपको करना है over a sufficiently long period यह जो starting point bias और ending point bias है इसको निकालने के लिए rolling analysis यानि 10 साल का एक period नाले 10 साल के जितने भी 10 साल के period है अगर वो हम लेते हैं तो 90 प्रिशत of the time Nifty beats the liquid index and that is why we say equity gives much better return than fixed income over long periods that does not mean कि हर बार वो देता है लेकिन अगर 90% time देता है तो वो obviously better है तो आपको करना बड़ा मुश्किल है खास करके जब आप उसका आपलन अपने performance आपके लिए उस fund ने क्या किया उसके basis पे करते हैं तो गल्ती होने के बहुत ज़्यादा chances हैं और यह समझाना client को बहुत ही मुश्किल है unless यह आपने client को पहले समझाया यहाँ पर जो अपने parameters बताए है सवाल मेरा आप यहाँ पर यही है कि इन ही parameters पर अगर कोई fund खरा नहीं उतर रहा है तो उससे निकलने का भी फैसला कर लेना चाहिए तो बिल्कुल तो दो तरीके से exit हो सकता है एक तो performance के लिए exit करना है और एक यह है कि गोल आ गया तो गोल आ गया उसका exit अलग तरीके से होगा कि भई आप एक साथ में exit ना करें अगर equity वगेरा में है तो एक साल दो साल उसको weekly या monthly उसको liquid में डालके फिर exit करें जस्ट लाइक आप घुसे systematically निकले भी systematically अब अगर performance के basis पर कर रहे है तो उसको performance को आखा कैसे है आपने वोली इंटरंस लिया है आपने over a sufficiently long period and you have compared it to उनका benchmark या उनके जो peer funds है जैसे आपने large cap की बात करी तो उसको आप large cap के benchmark से compare करें निफ्टी 100 निफ्टी 100 TRI या निफ्टी 50 TRI जो भी benchmark यूज़ करना है तूसरे large cap funds की तुलना में वो कहा है rolling returns के basis पे आपके returns के basis पे नहीं तो उस तुलना में वो कैसे है अगर वो consistently low है तो कई दिनों कग low रहता है तो यह भी change होते रहता है इसको आज आखेंगे even rolling returns keeps on changing तो उसको थोड़ा time देना चाहिए non-performance को भी प्रूव करने के तो consistently non-performing है on rolling returns basis compared to benchmark compared to उनके जो उस type के funds है तब उसमें से आप निकलिए वो आप directly निकल के similar fund में एक one shot भी जा सकते हैं और राइट हश बहुत धन्यवाद आपने समय निकाला और इस page crush में guide किया दर्शुकों को बताया कि इस तरह से funds की performance ट्रैक करनी चाहिए पोर्टफोलियो के लिहाज से उसको पोर्टफोलियो में रखे या बाहर निकले उसकी जानकारी देनी चाहिए और साथ ही आप हमें social media पर ex facebook पर भी अपने सवाल भीज सकते हैं और आपके सवाल हम शोर में शामल करेंगे और उसी के साथ आपको हमारे expert से आपकी बात भी करवाएंगे मिलती हूँ आपको break के बात कर दो कर दो कर दो दो झाल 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 जाल करो झाल झाल मिल्का सारे मिथ्याएं हैं लोगों को बहुत सारे मिद्स हैं मेंटल हेल्थ से रिलेटेड उसकी ट्रीटमेंट से रिलेटेड जिसकी वजह से वो कंफुरिटबल फील नहीं करते वो साइटायटर उसके पास नहीं जाना चाहते काफी लोग आज की डेट में अल्टनेटिव मेडिसिन और अल्टनेटिव थेरपी को में ज्यादा विश्वास कर रहे हैं क्योंकि उनको लगता है कि यह शायद हमारे लिए ज्यादा अच्छा है या इससे हमें नुकसान नहीं होगा, साइड इपेक्ट नहीं होगा तो यह वाले चालेंजिस को देखते हुए इवेंचिली मनस्तली ने डिसाइड किया कि हम एक इंटिग्रेटिव अपरोच लाना चाहते हैं मतलब कि हम मेंटल हेल्थ रिलेटेड आस्पेक्स को और उससे रिलेटेड जो ट्रीटमेंट मोडालिटीज है चाहे वो कॉंपलिम प्रणा चाहेंगे आपका इलाज एक तरीके से हो तो दूसरा तरीका आपके पास अवालेबल ही नहीं होगा बिल्कुल सही कहा डॉक्टर जोती आपने और इसका एक बहुत बड़ा एक्जामपल दीपी का पादुकों ने दिया था 2015 में वो गजब तरीके से आगे बढ़ रही थी बहुत सक्सेस्फुल थी लेकिन उसके बावजूद उनको अपने जीवन के उद्धेशों को वो समझ नहीं पा रही थी और कई बार वो अचानक रोने लगती थी उदास हो जाती थी बहुत सारी चीज़ें होती थी अकेला पन महसूस करती थी और इन सब पर उन्होंने खुल कर बाचीत की थी तो जरूरी नहीं कि आप बहुत व्यस्त हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं तो आपको ये तकलीप नहीं होगी तो मन के इशारों को जरूर समझना चाहिए चलिए बढ़ते आगे डॉक्टर जूती जरा मुझे ये बताईए कि चैलेंज क्या आते हैं किस तरह की चुनौतियां पेश आती हैं और इस लिहाज से आपकी सुझाव क्या होंगे देखे जहां हेल्थ स्टार्टप की बात है हेल्थ टेक्नोलोजी ग्रो कर रही है और उसमें दो तरीके के पारडाइम्स हैं एक जहां पे आप एक अउनलाइन प्लाटफॉर्म दे रहे हैं लोगों को अपनी हेल्थ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए और इंफ्रस्ट्रक्चर के हैं चेंज़ आ रहे हैं लेकिन इंटरनेट स्पीड की अभी प्रॉब्लम्स हैं बहुत सारी असेस्मेंट्स जो हैं और टेस्टिंग मोडालिटीज हैं वो अभी भी हम ऑनलाइन थ्रू वीडियो कॉल्स नहीं परफॉर्म कर सकते हैं लेकिन जो बह जेनरल प्राक्टिशनर किसी रिमोर्ट एरिया में है तो उस जेनरल प्राक्टिशनर के साथ पेशेंट कनेक्ट करके स्पेशलिस्ट से कनेक्ट हो सकता है तो यह एक जो लिंक है इसको एक्स्प्लॉर किया जा सकता है पर्टिकिलरली हेल्थ इंडासिट्री में बिकाज specialist का access, especially psychiatry में, mental health में यह इस तरीके से किया जा सकता है, बड़े-बड़े hospitals का इस तरीके का, you know, telemedicine room कई जगे पे established हो चुका है, जहां पे यह है, तो challenge mainly infrastructural है और उस infrastructural challenge पे work करना है, दूसरा जो training है, उसमें अभी जो legalities है, बहुत जादा clear नहीं है, और उसकी वज़े से कई बार doctor patient की communication पे असर पड़ता है, कौन सी चीज़ें आप easily treat कर सकते हो, online कौन सी drugs आप prescribe कर सकते हो, कौन सी आपको online pharmacy से available हो सकते हैं, खास कर psychiatry में, वो एक challenge रह जाता है, क्योंकि काफी सारी medicines हैं, जो की initially prescribe करने की जरुरत होती हैं, अगर आपको anxiety हो रही है, और anxiety की medicine हमें आपको देनी है, तो अभी हमारे आपको डिलिवर नहीं करेगी, तो जो एक initial जो एक हमको help देनी होती है patient को, जैसे अगर दर्द है तो pain killer देना है, और anxiety है तो anti-anxiety देना है, तो वो anti-anxiety हम अभी online prescribe नहीं कर पाते हैं, तो यह कुछ challenges हैं, infrastructure and regulations को लेके, Mental health में particularly जैसे हम discuss कर चुके है, awareness का एक major factor है, awareness के अलावा education का, कि हम myths को overcome करें, because बहुत स्यादा misinformation है, for example, diagnosis को लेके psychiatry में एक शब्द आजाता है depression और हर एक आदमी कहता है मुझे depression है, जब कि there are more than 100 diagnosis और उसके अपने diagnostic criteria हैं और उनकी अपनी management strategies हैं, तो इन myths को हटाने की ज़रुवत है, medicine को लेके बहुत सारे doubts हैं कि हम addict हो जाएंगे, या हमारे को कोई बिमारी हो जाएगी, जिस वज़े से compliance पे भी असर पड़ता है, तो वो चीज़ को दूर करने की ज़रुद है. बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे डॉक्टर देवर जोती और डॉक्टर जोती आप दोनों का और बहुत बैतर तरीके से आपने तमाम बातों को रखा और उमीद करते हैं कि ये चर्चा लोगों के लिए फायदे बंद रहे और मैं यही कहूंगा कि mental health को किसी भ आपको expert की सलाज जरूर लेनी चाहिए और आजकल बहुत सारे startups हैं जिनके जरीए आप physically भी अगर कहीं नहीं जाना चाहते तो आप online भी अपने आपको उनसे consult करके और उनके तमाम module को अपना सकते हैं और इस दिशा में बहुत बेतर तरीके से काम हो रहा है उमीद ही करते है कि आज का startup मंत्र आपको पसंद आया हो फिलाल मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजे अजाजत आप देखते रहे है इची नाव सोदेश नमस्कार कि अजाद तर आपको रहे हैं 3 झाल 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 नवसकार स्वागत है आपका हमारी खास पेश खास कमोडिटी विशेश में आज हम बात करने वाले हैं नौन एग्री मार्केट की नौन एग्री मार्केट में जिस तरह का एक्शन खास करके बूलियर मार्केट और इनर्जी मार्केट में दिख रहा है तो पूरी धुनिया की इन दो सेग्मेंट पर खास तौर से है सोना लगातार नया रिकॉर्ड बनाते जा रहा है पहले घरेलू बाजार में बना इंटरनाशनल मार्केट में भी रिकॉर्ड रैली दिख रही है लेकिन क्या यह रैली कब तक चलेगी कहां पर आपको एंट्री करनी चाहिए कहां पर ए इनीश चौदरी हैं रिसर्च हेड हैं स्टॉक बॉक्स के और सचेन गुपता हैं फाइप ऐसा कैपिटल से आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया इटी नाव स्वदेश के दर्शकों के लिए वक्त निकालने के लिए चले तो नौन आग्री मार्केट की गोल्ड पर ही होगा क्या लग रहा है यह कहां तक जा सकती है किसी को खरीदारी करनी है तो कब खरीदे किसी को निकलना है तो कब एकजिट करें पोजीशनल ट्रेडर्स के लिए गोल्ड पर आपकी राय क्या है तो गोल्ड आपका जैसे कल यह CPI डेटा आपने जैसे कहा CPI डेटा वस अंडर कंट्रोल तो जब आपका लास्ट जब यह FOMC हुआ था तो मिस्टर पोविल ने बहुत क्लेरी बताया था कि यह आपके जो जॉब डेटा आ रहा है और जॉब का CPI डेटा आ रहा है उसी के ओ पर वो उनका decision लेंगे कि next rate hike उनको करना है या stable करता है या rate cut की बाद भी हो सकती है तो जैसे वो fedometer जैसे दिखा रहा है कि almost nil probability है कि वहाँ पर यह लोग rate बढ़ा है बढ़ा आने की तो कोई उम्मीद अब रही नहीं और कल हमने देखा जैसे data better आया bullion के लिए या control में आय तो यह इस तरह से हो गया कि सीजा जो डॉलर इंडेक्स दा हो 106 वाला 104 चार चारीस चार पचार पचास रहे गया so market celebrating a very nice way और bullion भी आप अगर गोल्ड की बात करते हो तो गोल्ड भी 25 डॉलर की तीजी आपकी कल आपको लेको देखने को मिली तो यहाँ पे जो होगा कि पर कंट्रोल में आएगा एक्शुरी जो स्टेप इन्होंने इतने टाइम से लिये हुए है इंट्रेस रेट हाइक करके वो रिजल्ड आप दिखना चालू होगा तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे एक गोल्ड बाय और डिप्स आ गया यहां से अगर आप 1970 is the current level in gold त अगर आप देखो तो 60,355 का MCX पर लेवल है तो 59,800 का अगर अगर आप बाय करो तो यहां से आपको एक अच्छा रेली मिल सकता है आप 59,800 का पूट बाय करके future long कर सकते हो इस strategy में आपका नीचे का जो side रहता है वो beyond the point unlimited risk पे रहता है और उपर में आपको 61,500 के लेवल देखने को मिल सकते नेक्स तीन या चार बीने में अगला सबाल मनीजी आपसे होगा आपसे मैं investment के लिहास से जाना चाहरा हूँ तो कि gold आपको कैसा लग रहा है क्या ऐसे trigger होंगे जो आपको लग रहा है कि 2024 में gold के prices को और भी drive पर सकते हैं क्योंकि खबरे ये आ रही है कि December में जो correction आना होगा आएगा फिर नए तरीके से ज इस तरह की चाल रहे हैंगी क्या कर सिगर आप gold के लिए यहां से देख रहे हैं सर अभी gold जैसे आपने सही बताया कि new highs की तरफ मंदब चल रहा है हमें आशा है कि आगे जाके for 2024 also हमें लगता है कि gold में positivity होनी चाहिए रहनी चाहिए उसके पींचा reason है पहला reason है कि हमें लगत closer to rate cuts तो हमें ऐसा लगता है कि 2024 में rate cuts होंगे in the second half उसके कारण क्या होगा कि dollar weaken होगा और dollar weaken होने से जितने भी dollar denominated commodities है उसमें चाल बदब अच्छी रहती है दूसरा reason है कि जो central banks across the globe अभी recently world gold council का data आया था उसमें थागया है कि third quarter of 2023 में net central bank की buying was the third largest in the history so continuous उनके तरफ से buying हो रही है which again gold को supportive होना चाहिए रखना चाहिए geopolitical tensions भी अभी तक पुरी तक परीके से हटी नहीं है यूकरेन का war अभी भी है इस्रेल हमास रीफ मतब चली रहा है उसमें शायद हो सकता है कि थोड़ा और वो फ्लेयर अप हो जाए तो gold की demand और increase होगी हमें लगता है 2024 में एक unknown factor है geopolitical scenario में जिसमें चाहिना टाइवान का भी कुछ हो सकता है प्लेयर अप बिकॉज हमें लगता है कि टाइवान में elections है तो जो upcoming elections है वहां के जो चायना एंटी पार्टी है उसका इस पर अपर हैंड elections है अगर वो आती है जीतके तो फिर से शायद ये चायना टाइवान का फ्लेयर अप हो तो जियो पॉलिटिकल इंशन वो इसके कारण भी बोल्ड सपोर्टिव रहना चाहिए और आखरी रीजन कि जितने भी ये पोर्टफोलियो मैनेर्जेश है उनके पास एक डायनामिक एसेट अलोकेशन मल्टी एसेट अलोकेशन वाले फंड्स है उसमें भी काफी सारा पाइंग आ रह उसे और चांडी को लेकर क्या उत्रुक है सर्फ क्या इसी तरह कि ए रेंज आप से शोने में चाल रहीगी तो हमें लगता है चांदी में भी हम पॉजिटिव है तो कि हाशन गुपता आप से मेरा सवाल ट्रेडर्स के लिए होगा जो पोजिशनल ट्रेडर्स हैं, उनके लिए कहां पर आप मौके दिख रहे हैं, क्या रेंज अगले एक से दो हपते में गोल्ड का आपके हिसाब से है, क्या टार्गेट, क्या एस्टाप्लस, किन लेवस का गोल्ड में ध्यान रखना चाहिए सचें, आज जी बिल्कुल कि हम बात करें, यहाँ पर तो काफी पॉजिटिव नजर आ रहे हैं, जिस तरीके से फैट की साइट से भी लेस हुकिस स्टेंस जो है, वो लेते हुए दिखाई दिये हैं, विकरस अप्धी इंट्रस रेट हाइक को लेकर, और कुछ ऐसे एक्स्पेक्टेशन भी हैं कि दिस पॉजिटिव फैक्टर्स हैं, जिसके विजए से हम यहाँ पर गॉल्ड में, अप्साइट मोमेंटम बनते हुए देख रहे हैं, साती सात में अगर हम जियो पॉलिटिकल फैक्टर्स पर थोड़ा सा फोकस करते हैं, तो आपस से टैंशन यहाँ बढ़ती हुई नजर आई, इस अगे पॉजिटिव फैक्टर फोड़ा गोल्ड फैक्टर्स अगर हम शॉट तर्म पॉजिटर्स यहाँ पर बात कर रहे हैं गोल्ड के लिए, अट प्रिजें प्रैजिज जो है नियर आउं 63-500 के आसपास में है, अल्रड हमने एक अच्छा बढ़ मोमेंटम लोगल से देखा है, so definitely volatility will be there, यहाँ पर buy and dips की strategy रखनी चाहिए, every dip पर यहाँ पर एक buy positions initiate की जा सकती है, short term में अगर हम targets की बात कर रहे हैं, तो मुझे लग रहे है कि immediate target एक बढ़ 65,000, 65,500 के आसपास तक के targets जो है, वो हमें short term में गोल्ड में देखने को मिल सकते है। चांदी को लेकर सचिन कुपता क्या लग रहा है आपको चांदी में भी अच्छी तीजी आ गई है, जिस तरह की catch up राईली गोल के सब चांदी में दिखी है, यह तीजी कहां आपको जाती दिख रही है, पोजिशनल टेडर्स के लिए, किन लेबल का ध्यान रखना चाहिए चांदी में आपका टारगेट स्टॉप लोस क्या है एक हफते के लिए? आपको क्या लग रहा है, चांदी की जो तेजी है, यह कहां तक जाएगी? आपके हिसाब से चांदी किस दायरे में ट्रेड करेगी? क्या टारगेट आप देख रहे हैं चांदी को लेकर पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए आप बताईए चांदी में कहां मौके हैं, किस तरह क मौके दिख रहे हैं आपको? नहीं कर पाती, बट अबने कल देखा कि 22 वाली चांदी कल सीधा 23 को क्रॉस कर गई, तो investment class के लिए gold से better return चांदी देदेगा, but it comes with risk, क्योंकि अगर gold अगा नीचे जाता है, तो चांदी बहुत जादा नीचे आ जाएगी, बट उसकी probability बहुत कम है, तो कोई अगर long करना चा 76,000 के level देखने को मिल सकते है, in next couple of month और 3 month, 75-76 would be a great resistance area, तो ये एक बार cross करें, फिर वो एक नहीं तेजी अपने को देखने को मिल सकती है, धर वाइस हमने देखा, last 3-4 साल में, वो हर बार 75-76,000 पे आके उसका bull run जो है, वहाँ पर exhaust हो जाता है, तो I would suggest कि यहाँ पर आपक आपसे भी मेरा एक सवाल चांदी पर होगा, चांदी में जिस तरह से industrial demand बढ़ने की report आ रहे है कि 8-10% जादा demand रह सकती है 2024 में, और जो mining है वो भी कम रहेगी, मेक्सिको और पेरू से जो silver का जो production है, वो 2% तक कम रहने का अनुमान है 2024 में, इसको देखते हुए demand बढ़ने वाली है, लेकिन supply कम रहेगी, इन आंकडों को देखते हुए आप चांदी पर आपका view क्या बन रहा है मनेशी, हमें लगता है कि चांदी में भी हम positive है, क्योंकि चांदी में हमें लगता है कि industrial usage continuous रहेगा, और जिस हिसाब से मन्तब सोने में चाल रहेगी, तो हमें लगता है चांदी में भी उसी हिसाब से चाल रहनी चाले है, चलिए, गोल्ड और सिल्वर के बाद अब बात कर लेते हैं कच्चे तेल की, क्योंकि कच्चे तेल के लिए भी जो पिछला हपता था काफी action से भरा हुआ था, अच्छी तेजी के बाद एक काफी healthy correction भी इंडिया के लिहा चाहता है, वो कम करें, अनिवार नहीं है, उत्पादन कटोती है, तो ऐसे में जो 22 लाख barrel की जो उत्पादन की कटोती होगी 2024 के पहली तिमाई में उसमें से आधे से अधिक already कटोती है, तो इसलिए बहुत चिंता नहीं है, क्रूड पर उसका असर भी हुआ, लेकिन अब क् चिंतन मेता जी, क्या कच्चे तेल में यहां से बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं है, क्या आप तेजी की position बनानी चाहिए, पोजिशनल ट्रेडर्स को कच्चे तेल में, किस तरह के मौके दिख रहे हैं, आपको क्या सला है कच्चे तेल में? भी इस वार के अंदर इन्वाल हो जाएंगे, टर्की भी उसके अंदर आ जाएगा, तो सप्लाई साइड पर बहुत कंस्ट्रेंट आ जाकता है, तो उपर में हमने MCX पर 8000 का लेवल देखा, बट इरान ने जब उसके अंदर इन्वाल ज़्यादा हुआ नहीं, जो वार एक एक control zone में अभी तक चल रहा है, which is between two countries only, तो यहाँ पर हमने फिर देखा कि supply एरान ने बोला कि हम अमारा supply बढ़ा देंगे, तो हमको supply देखने को मिला और उसमें oversold zone में चला गया, 6000 के आजू बजू, और अब यह 6500 के आजू बजू ट्रेड हो रहा है, तो मुझा यसा लग कोई नहीं clarity के बाद ही आ सकता है, जो मुझे भी नहीं दिख रहा है, तो आप नीचे के लेवल पर भाई करिए, फिफ्टी एंडिट का stop loss रखिए, और उपर में 7300 से लेकि 7500 तक आप बेच सकते हो, सचिन गुपता, आपको कच्छा तिल कैसा दिख रहा है, क्या range है, और किस तरह के target आप कच्छे तिल में देख रहे हैं, और उस trade के लिए stop loss का भी level बता दिजीगा, कि कहां पर stop loss लगाना चाहिए, क्रूड की trading में, अगर देखा जाएं, तो fundamental factors काफी यहां पर बग करते हो नजर आ रहे हैं, और इसकी चक्कर में यहां पर continuously weakness बनी होई है, और रीसेंटल अगर हम बात करें तो OPEC Plus के जो decisions निकल कर आए है, बट मार्केट कुछ ज्यादा deeper cut expect कर रहा था यहां पर, जो कि हमें देखने को नही ही मिला है OPEC की side से, but again downside slight cap नजर आ रहे है, because of the geopolitical tensions जहां पर arise होती हुझी नजर आई है, अगर 2024 के लिए हम overall growth point of view से देखें, तो like demand में कोई growth at present नजर नहीं आ रही है, जिसकी वज़े से overall pressure यहां पर बना हुआ है, well technically भी अगर हम बात करें, तो prices जो है 200 days के moving average के नीचे यह simple moving average के नीचे यहां पर sustain करते हो नजर आ रहे हो, हमें लग रहे है higher side में जब तक prices 6700 के levels के उपर sustain नहीं करते हैं, जब तक one way कोई momentum से यहां पर देखने को नहीं मिलेगा, well downside मे 6000 का immediate psychological support है, in case support level break होता है, तो downside open हो सकता है till the level of 5700 औ 5600 तक के लिए, और अभी at present अगर देखें, मने जी आप से मेरा सवाल कच्चे तेल पर यह होगा, कि यहां से कौन से ऐसे trigger होंगे, जो कच्चे तेल के दाम को ऊपर की तरफ से ले जाएंगे, और कौन से ऐसे trigger होंगे, जो कच्चे तेल की कीमतों पर दबाब भी बना सकते हैं, आपका outlook crude oil market को लेकर क्या है? Crude oil में हमारा in-house view ऐसा है कि हम बहुत जादा crude oil में bullish नहीं है for 2024, हमें लगता है कि जो brand अभी 78 के आसपास है, वो शायद year end तक हमें range boundary दिखे, उसके दो-तिन कारण है, एक तो पहला है कि OPEC Plus जो है, वो लगाता production कट कर रहा है, बट फिर भी कहीं न कहीं वो जो supply हट रही है market से, वो non-opac producing countries उसको handle कर ले रही है, तो ऐसा बहुत सारा market में squeeze नहीं है in terms of production कट, और हमें ऐसा लग रहा है कि कहीं न कहीं OPEC Plus में एक visible crack हमें दिखना चालू हुआ है, which is again not good for the whole OPEC Plus as a community, दूसरा reason है हमें लगता है कि global economic growth है, वो कहीं न कहीं 2024 में थोड़ी slowdown होनी चाहिए, क्योंकि जितना भी interest rate hikes हुए है last 12 to 18 months में, उसका कहीं न कहीं आपको 2024 में effect दिखेगा, जिसके कारण crude oil का जो demand होता है from developed and developing countries, वो शाइद कहीं न कहीं थोड़ा हम होगा, third factor is China, which is the largest oil consumption economy in the world, one of the highest, उसमें हमें लग रहा है कि कहीं न कहीं चाहिना का economic growth still lag करेगा 2024 में और हमें वहां अभी भी green shoots नहीं दिख रहे हैं, so all these factors हमें लगता है कि print में बहुत ज़्यादा तेजी की उमीद हमें नहीं है in 2024, और हमें लगता है कि शायद 100 USD का market frost नहीं थर पाए in 2024. चलिए, crude के बाद आप बात कर लेते हैं natural gas की, चिंतन natural gas में positional traders के लिए क्या मौके आपको दिख रहे हैं, किस तरह की trading करनी चाहिए NG में? नेचरल gas देखे, वो highly dependent होता है US weather के ऊपर, तो अभी तक जो US weather आपका जैसे वो behave कर रहा है, वो as per expectation आगे चल रहा है, बट जैसे normally सब जैसे weather आप डिपार्टमेंट से सुन रहे होंगे, कि हर सीजन आज के दिन में एक एक दो-दो महिना पोस्पोन हो चुकी है, तो US में ज क्योंकि उसकी जो production capabilities है natural gas की और storage capabilities है, वो overnight आप improve नहीं कर सकते हैं, वो 14 million barrel के ऊपर वहाँ पे henry up की जो limit है, उसी पे है, तो अगर ये January और December end में, अगर कहीं पे ऐसा कुछ unexpected मिले, तो ही आपको यहाँ से 3 dollar के ऊपर की तेजी देखने को मिल सकती है, वरना इसी तरह से वो उपर में 282,90 पर supply आजाएगा और 220 और 230 के बीच में आपको वहाँ पर डिमांड टिक्ती मिल जाएगी, क्योंकि सीजर अभी खतम नहीं हुआ है, रिस्क अभी खतम नहीं हुआ है, तो आप below the bell, जैरी आगर आप जैसे देखना चाहों तो MCX में वो 230, 240 का job level है, वो बहुत मुश्किल लग रहा है नीचे ब्रेक करने के लिए, तो वहाँ पर आप बाई करके 270, 280 के बीच में आप सेल बना सकते हो, इस इस वाट वी धिंक, एट एबेंस, शसीन, नैच्छल गैस पर आपका व्यू क्या लग रहा है, क्या लग रहा है सचिन जी, आपको किस तरह की चा लागे रहेगी, पोजिशनली, टार्गेट, स्टॉप रॉस, नैच्छल गैस में भी बता दीजिए, जी मिलकुल, नैच्छल गैस में भी एक अच्छा टरन आराउंड हमने 275 के लेवल के असपास से आता हुआ देखा था, वैल डाउन साइड में प्राइज ने एक सपोर् यहां पर ओवरोल जो ट्रेंड हमें लग रहा है चार्ट्स पर वह वीक ही नजर आ रहा है और डाउन साइड जो एकस्पेक्टेशन से वह करीब 215-212 के लिए है तो यहां पर भी एक बार शॉट इनिशेट करके यहां प्रॉफिट हिया जा सकता है चलिए अब एनरजी माऋकेट और बूलियन मार्केट के भाद बात कर लेते हैं बेस मेटल की मने जी सब से पहला सवाल बेस मेटल के reckना मेंटल आपको कैसे दिख रहे हैं ग्लोबल का सिनारियो किस तरह का दिख रहा है और कोई टाप पिक आपको लग रही है जहांपर जादा action जादा तेजी की उमीद आप कर रहे है बेस मेटल्स में आपके हिसाब से टॉप ट्रेड बेस मेटल्स में कौन सा रहने वाला है सब मेटल्स हमें लगता है कि चाइना का जो economic growth है उससे खाफी related रहता है हमें चाइना में बहुत जादा economy में जती आएगी 2024 में इसे इसमें हमें थोड़ी कम संभावना है उसी हिसाब से हमें मतलब बेस बेटल्स में भी बहुत जादा टेजी की अंदेशा नहीं है चिंतन में था copper, zinc, aluminium, lead इन चारों काउंटर्स में से आपको चुनना होगा तो बताइए कहां पे ट्रेटिंग के मौके जादा दिख रहा है कहां पे आपको लग रहा है जादा तीजी हां से आएगी आपके लिए top trade counters कौन से होंगे हफते बर से एक महीने के लिए बताइएगा और जो भी आप base metals की call दें उसके साथ साथ target के साथ साथ stop loss का label भी बता दीजीएगा मुझे लगता है अगर यह interest rate यहाँ पे पीक आउट हो गया US के अंदर तो economy revive होने की probability बहुत बढ़ जाती है और ऐसे केसों में obviously metal बढ़ जाएंगे बुल्वरन में आ जाएंगे तो मुझे सबसे अच्छा जो buy side लगता है वो zinc और aluminium लग रहा है वो दीरे दीरे फिर 220, 222, 230 अब वो दीरे दीरे 230 के नीचे दिखता हुआ नहीं दिख रहा है कि वो जाए तो वो base अपना shift कर रहा है अगर यहीं पे अगर किसी को buy करना है तो वो buy कर सकता है और accumulate कर सकता है जितना नीचे के level पर आये यहां पे आपको content को इतना बरना नहीं पड़ रहा like unlike a natural gas और वहां पे ऊपर में आपको 270-270 के level zinc पर देखने को मिल सकते हैं same with aluminum अगर आप aluminum देखिए तो last 3-4 मेने में 195-195 के level थे वो धीरे-धीरे-धीरे overcome करते-करते फिर उसने 200 का base बनाया अब वो 200-205 के बीच में एकदम stable चल रहा है तो with any positive data अब यह जब base shift करेगा तो next base आपको देखने को मिलेगा 215-220 के बीच में तो I would say buy on dips for aluminum and zinc is a good idea copper के अंदर भी नीचे के level पे बहुत अच्छा support आ रहा है बट अभी उसके जो fundamentals है वो उसके favor में नहीं है तो copper में बार-बार ऊपर के level पे supply आ जाता है तो base metal के अंदर zinc and aluminum is the metal to go along सचिन गुपता आपको क्या पसंद आ रहा है बेस मिटल्स में copper, zinc, lady, aluminium चारों counter में से क्या पसंद करेंगे अगर multiple contract अगर पसंद आ रहा है तो वो भी call दे सकते है लेकिन जो भी call दीजेगा एक दो दिन के लिए नहीं कम से कम positional view आपका रहना चाहिए medium term की हिसाफ से हपते 10 दिन से लेके महिने भर का view अता ये चारों ही counter में बेस मिटल्स में आपको क्या पसंद आ रहा है कहां पर ट्रेडिंग करनी चाहिए well positional point of view से अगर हम देख रहे हैं तो मुझे लगते कि copper could be a good bat अच्छे attractive levels पर है technically major supports पर trade करता हुए नजर आ रहा है और lower level से भी rebound हमने यहां पर आता हुआ देखा था और उसके बाद में finally price वो sustain करते हुए नजर आ रहे है fundamentals factors light positive होते हुए दिखा ही दे रहे है तो हमें लग रहे है कि copper could be a good bat for the like positional point of view से अगर दिखा जाए positional targets यहां पर वो like 735 और 740 तर के लिए हो सकते हैं वाइल अगर down side में support की बात कर रहे तो करीब 710 के आसपस में अच्छा support जो नहीं ओके तो base metals को लेकर यह view तीनों exports का बन रहा है तो आपने सुना यह किस तरह से boolean market energy market और base metals का market आगे अगले कुछ 66,000 की call को बेचने की सला आ रही थी चिंतन की तरफ से लेकिन हाला कि तेजी के लिया से चांदी भी सोने की राभ पर ही है चांदी में आगे गिरावट की संभावना लेकिन चिंतन को अब कम दिख रही है गोल के मुकाबले उनको लग रहा है कि गिरावट चांदी में कम हो सकता है कि आगे भी यह दबाब बंक बरकरार रहे लेकिन अगर आपको यहां पर गिराबट में खरी दारी का मौका देखिये तो इंटरी के मौकशे ढूटने चाहिये गिराबट में खर्ःदारी की रन्नीत बनाने की ही कोसिस करनी चाहिए ऐसा चिंतन को लगता है तो यह आपने पूरा व्यू चुत सुना बेस मेटल मार्केट का एनरजी मार्केट का बूलियन मार्केट का शुक्रिया चिंतन आपका मनीजी आपका सचिन आपका आप तीनों ने वक्त निकाला और हमारे धर्शकों को सारे ही कमोडिटी पर अपनी राय बता दी तो कमोडिटी विशेश की इस खास पेशकर्स में फिलाल इतना ही लेकिन बाकी ख़वरों के लिए बने रहे एटी नाउ स्वादेश के साथ नमस्कार झाल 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 तो हुआ झाल झाल लगतार चौथे दिन नए शिखर पर निफ्टी करीब 80 अंख चड़कर 2930 के पारबंद रही नए हाई के बाद बैन निफ्टी में मुनाफ़ वसूदी उपर से करीब 400 अंख फिसल कर बन आईटी शेरों से बाजार को सपोर्ट विप्रो ल्टी आई माइन ट्री तीन तीन परसेंट की तेजी के साथ निफ्टी के टॉप गेनल बने अदानी ग्रूप शेरों की फर्राटा रफ्तार जारी अदानी टोटल अदानी ग्रीन और अदानी एनरजी करीब 15 से 20 परसेंट उचल कर बन लेकिन अदानी एंटर्प्राइजस दिन की उचाई से 5 परसेंट गिर कर बन फर्टिलाइजर शेरों में खरिदारी मदरास फर्टिलाइजर चंबर फर्टिलाइजर फाक्ट में 6-11 परसेंट की बढ़त दिखी वित्तमंत्री निर्मला सीता रमन ने आज संसत में पेश किया अतिरिक्त फर्टिलाइजर सबसीडी का प्रस्ता FMCG शेरों में खरिदारी, ITC 3% की तेजी पर बंद, बिटानिया और नेसली में भी डेर से 2% की बढ़त शुगर शेरों की मिठास, फिकी, बल्रामपुर, चीनी करीब 7% तूटकर, बंद, त्रिवेनी, इंजिनेरिंग, श्री रेनुका और धामपुर, शुगर में भी कमजोरी रही CLSA के डाउंग्रेड के बाद, टू वीलर आटो शेर पर दबाव, बजाज आटो और आईशर करीब 2-3% तक फिसले हीरो मोटो पर भी दबाव बाजार में आज डिफेंस शेरों में दिखा दम, H.A.L. में सारे 5% से जादा की तेजी परवंद, B.E.L. कोचिन शिप्याड में शुधातो निगम में भी 2-5% की मजबूती दिखी केमिकल शेरों में भी गर्मी, बालाजी अमाइन्स, अलकाइल अमाइन्स, कनोरिया केमिकल्स में 5-12% का उच्छाल दिखा, हिमादरी और टाटा केमिकल्स में भी 2-5% की बढ़ती तमस्कार स्वागत है आपका इटी नाउ स्वदेश पर, मैं हूँ आपके साथ मुझात रुपाथी और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकर्ष कल्की तयारी जो दर्शक हमारे साथ अभी जुने हैं उनकी जानकारी के लिए हम बतारें कि एस शो में हम देते हैं आज के बाजार की पूरी जानकारी साथ ही आपको कल के बाजार की तयारी भी करवाएंगे मार्केट के दिगज एक्सपर्ट हमारे साथ होंगे और हमारे साथ जुड़ेंगे दर्शक भी उनके सवाल भी हमारे पास आएंगे जिन्हें एक्सपर्ट अपनी भरोसे मन्द सरा देंगे लेकिन आपको अपने सवाल हम तक पहुचाने के लिए हमारे पेज को फॉलो करना पड़े गो और कल की तयारी के WhatsApp और Instagram, Twitter पर सवाल भीजने के लिए Hashtag कल की तयारी को फॉलो करें आपके हर सवाल का जवाब आसान शक्दों में हमारे Expert देंगे और बाजार से जड़े हर उल्जनों को सुलजाने की कोशिश करेंगे इसके साथ ही दिये हुए नंबर पर मेसेज या फिर कॉल के जरीए आप हम तक अपने सवाल पहुचा सकते हैं कुछे दे में हम Experts को भी शामिल करेंगे लेकिन उससे पहले market का एक quick recap आपके सामने रख देते हैं लगाता चौथे दिन शिखर पर Nifty बंद हुआ है करीब 20,930 के पास की closing Nifty में देखने को मिली हाला कि bank Nifty में कमजोरी थी क्योंकि आज expiry भी थी और उसके लिहाद से भी आज bank Nifty में उताचड़ा बना रहा और लाल निशान में बंद हुआ अगर रूपी सरों से बात करें तो 400 अंकों की गिरावट bank Nifty में दिखी है लेकिन महीं दूसरी तरफ चुनिंदा स्टॉक्स और सेक्टर स्पेसिफिक अक्शन भरपूर था आज का दिन IT शेरों का था वहापर बहतरी निटेजी देखने को मिली बाजार बंद होते आखरी के एक घंटे में हमने मेटल शेरों में भी शांदार खरीदारी देखी अदारी स्टॉक्स में भी अदारी क्रिप के शेरों में भी लगा था दूसरे दिन मजबूती थी और कुछ स्टॉक्स अपने और टाइम हाई लेवर पर कारोबार कर रहे थे इसके अलावा फ़र्टिलाइजर शेर्स फम्सीजी स्टॉक्स, शुगर स्टॉक्स डिफरेंस और केमिकल स्टॉक्स में भी अच्छा अक्शन था वहीं दूसरे तरफ आउटो स्टॉक्स आज कमजोरी के साथ कारोबार कर रहे थे CLSA की डाउंग्रेट की रिपोर्ट आने के बाद हमने देखा के आउटो शेर आज दिन के निश्ले सर पर ट्रेट कर रहे थे चलिए ये तो बाजार का एक्शन हुआ सवाल पुछने का तरीका हमने आपको बताई दिया है लेकिन कल की तैयारी में इस इस शो में रगनीती बताने के लिए हमाय साथ जुग गया है कोटक सेक्यूर्टी के अमोल आठवली और मार्केट एक्सपर्ट शेर मिला जोशी भी हमाय साथ महुद है आम दोनों का ही बहुता स्वागत है शोपर अमोल समसे पहले आपसे बाजार पर आए लेंगे बैंक निफ्टी के एक्सपाइरी हो चुकिया कमजोरी यहां पर देखने को मिली है अपकल निफ्टी की भी एक्सपाइरी होगी ऐसे में क्या ऐसे ही रेंज में ही आप आजार में कारोबार देख रहे हैं या फिर कुछ वालेटिलिटी एक्सपेक्टेड है और ऐसे में ट्रेडर्स क्या करें इसे में ट्रेडर्स क्या करें ये एक train following traders के लिए important support level रहेगा उसके नीचे अगर इंडेक्स ट्रेड होता है तो एक minor correction आसकता है और उसके नीचे हम देख सकते है 2750-700 एक runaway correction जेसा परमेशन हो सकता है अगर फिलिप साइड ये टेक्शर गंटिनु रहा है अगर market higher side पी तो आने वाले दिनों में इंडेक्स जो है वो 21,100 तक जा सकता है about bank nifty आइचिंग ये फूरा सा pause लिया था और उसी के करणा आज IT stocks में फूरा सा activity और बड़ा बट ये pause ये कहीं भी reversal नहीं लग रहा है bank nifty में भी so मुझे लगते है कि bank nifty traders के लिए important supports रहेगा 46,500 और higher side I think 47,300 47,500 ये एक range रहेगा और आने वाले दिनों में bank nifty सीमी दाइरे में ये ही range में trade होता हुआ दिख सकता है ठीक है तो ऐसे ही दाइरे में कारोबार होता हुआ दिखाए देगा indices पर और bank nifty पर भी आपको सवादे दिगी है अब सवाल जवाब का सलसला शुरू करेंगे हमारे पास पहले दर्शे का सवाल आ चुका है यूट्यूब पर सवाल आ रहे है आप हमें live भी भी भीज सकते हैं अपने सवालों को पहला सवाल अशोक मकर जी ने भेजा है ओडियन पेपर्स सौ शेर्स एक्यावन रुपे पर इनों ने लिया हुआ है हाल फिलाल की खरीद है जादा नुकसान में तो नहीं है बैट शमिला क्या सजेस्ट करेंगे इनके खरदारे से थोड़ा नीचे आ चुका है ये स्टॉक बने दहने की सला देंगी या फिर कोई और स्टॉक इनको सुझाएंगी नहीं मेरे साथ से यहां पर बने रह सकते हैं कि जिस तर असे वैडिवेशन से जिस तर असे नतीचे रहे हैं काफी ठीक लग रहा है ये स्टॉक ये लेवल पर माई टार्गेट वी क्लोजर टू 55 लेकिन ये अपकोस लॉंग टार्गेट है तो अगर वो रुख सकते हैं तो मेरे साथ से उनको इसने बने दाना चलिए ठीक है तो लॉंग टार्गेट के लिए अगर आप रुख सकते हैं तो औरियन पेपर में बने रहने की सला अच्छा मुनाफ़ आपको ये स्टॉक देके जागा अगला सवाल आया है हमें फिनोलेक्स केबल्स पर है हिदराबाद से हिशाम जी का सवाल है इन्होंने 986 पर एंट्री की थी स्टॉक में और 200 शेर्ज लिए हुए थे और अच्छा मुनाफ़ हो रहा है स्टॉक एक हजार पचास पर कारोबार कर रहा है करीब 12-13 थार का मुनाफ़ इंको इस्टॉक में हो रहा है अच्छी तेजी भी हाल-फिलाल में देखने को मिली थी फिनोलेक्स केबल से वायस में देख रहे है रुजहां काफी अच्छा इस वक्त दिख रहा है पिछले एक महिने में अगर देखें तो फिनोलेक्स के स्टॉक में 16% की तेजी ये स्टॉक दिखा चुका है अमूल क्या करें अगली टागेट साब क्या देखना है इस कंपनी के लिए ये इस साल का देखेंगे तो 92% का रैली स्टॉक कर चुका है तो टेक्शर बुलिश ये 50-day simple moving leverage के उपर स्टॉक ट्रेड हो रहा है मेरे काई से 1000 और 980 ये दो important support लेवल है इसके उपर रहता है तो जो bullish texture बना हुए वो continue रहेगा और आने वाले दिनों में 1100 एवन 1140 तब के भी लेवल स्टॉक में आ सकते 1100 के लेवल स्टॉक में अगले टार्गेट्स है अगर इसके पास आता है तो वापस से या फिर रिव्यू कर लीजे या फिर इस्टॉप लॉस को ट्रेड कर लीजे और वापस से अपने सवाल हमें हमसे पूछ सकते है अगला सवाल हमें भेजा है है एच एस सिंग जी ने अलम्बिक लिमिटेड इनो ने लिया हुआ है 245 शेर 85 41 की खरीद है हाल फिलाल की खरीदिंकी भी लग रही है अलम्बिक लिमिटेड में आज इस टॉक में हलकी वीक्नेस थी अगर जेतली समें से ककर अलम्बिक का अंतरव सबह накवा तो समय होसे अरे लिमिटेड का उटर इस टॉपनिया कि जी हम है पार अलम्बिक लिमिटेड के स्टॉक में क्या करें आभ मैरे साथ से मढ उन रह सकते हैं यह लीस दोड़े से नरल ते लेकिन और अगर आप देखे तो जिस तरह का वैडिवेशन है, जिस तरह का मुस्निस है, पंपनी का मेरे साथ से टागेट करीबन 90-92 तक का रहेगा, तो मेरे साथ से वो बने रहे सकते हैं. ठीक है, तूसरा स्टॉक इंके पास सेंट्रिल बैंक है, एक्सो बी, शेर्स पर इंटो ने लिया हुआ है, सरकारी बैंकों में हमने काफी अची तीजी देखी, लेकिन सेंट्रिल बैंक को अगर देखें, तो इतना जादा कुछ पार्टिसिपेट नहीं किया, हाला कि पिछले अगर आपका क्या खेना है, और आगे के लिए टागेट्स क्या देख रहे हैं आप सेंट्रिल बैंक में, तो अगर पोजिशनली वो देख रहे हैं, तो इसके उपर रहता है, तो इसके जो रिवर्सल रह सकता है, तो अगर टाइम लेगा स्वा, बट आने वाले जिनों में, 55 तक के लेवर्स देख सकते हैं, होल्ड करिये फिलहाल स्टॉक को, कोई चिंता वाली बात नहीं है, सुरेंदर कुमार जी ने पना सावाल भेजा है, यूट्यूब पर IDFC First Bank, 1500 शेर्स और 45 पर इन्होंने लिया हुए, तो काफी अच्छे लेवर्स पर इन्होंने एंट्री क IDFC First Bank, हमने देखा, वहां से काफी अच्छा रनब दिखाया, स्टॉक ने, और 90 रुपए के आसपास ये स्टॉक आ चुका है, इनको 67,200 का मुनाफ़ा भी शेर में हो रहा है, श्रमिला, IDFC First Bank, अब यहां से और कितनी तेजी देख रही हैं आप? So very honestly, अगर उनको कोई जल्दी नहीं है, या if he doesn't require money for any reason, मेरे सबसे उनको विल्बुल रहना चाहिए, इस टॉक में, very honestly, मुझे लगता है कि ये लेवल पर रफ्रेश बाइन भी हो सकती है, overall I think banking थोड़ा लेज जोई गुआ है, इस पाटी को, banking stocks, financials, कुछ खास चल नहीं र 1st bank, would be one of the names, तो मेरे सबसे उनको बिल्दो रहना चाहिए, इस टॉक है, तो बने रहने की सलाव हुई, IDFC 1st bank में, आगे भरते हैं, और अगला सवाल हमें आया है, साहिबर रह्मान जी का, इंका सवाल है, सूजलॉन एनरजी पर 5,050 shares इनोंने 40 रुपे पर लिया हुआ है, थोड़ा उपरी लेवल पर इनोंने खरीदारी कर ली थी, एक स्टॉक में जब तेजी आई, तब शायद इनोंने एंट्री कर ली और वहां से सूजलॉन का share नीचे आ चुका है, शरमिला हमने देखा कि सूजलॉन में तो काफी समय से लोग होल किये हुए, आप जाकर उनको मुनाफ़ा देखना शुरू हो रहा होगा, लेकिन जिन्होंने एंभे भी एंट्री कर ली है, उन्हीं क्या सला देंगी, आप लॉंग टर्म के लिए अगर बने रहना है से तीन से चार साल के लिए, तो क्या समय देख, स्टॉक यहां से चलेगा? कि अगर आप आपके चारीज सुपे पर ही आएं, तो आप बहुत जल्दी परसे नहीं बनाओगे, क्योंकि यह स्टॉक काफी चल चुका है, लेकिन इसके चलने के पीछे एक बहुत बड़ी फंडमेंटल वज़े है, क्योंकि बिसनस इल्गू हो रहा है, ओर आल जिस तरह क का नजरिया रख सके कि आपको इसमें एक दो साल बने रहना जींगे, बन पने रह सकते आप, तो यह आप मेरे साब से बने रहे हैं, तो कभी बीच में अगर कोई आपने यूदो सी की तोड़ी बाइन आ गई तो उसमें अगर आपको, इस एर ट्रेडर आप एग्जिट का स लेकर मेरे साब से यह एक ऐसा स्टॉप है, जिसमें अगर आप एक दो साल का इन्वेस्मेंट हो राइजन जड़की, तो आप यहां से बना सकते हैं, तो थोड़ा लॉंग टर्म के लिए आपको समय देना पड़ेगा, क्योंकि आपने बहुत उपरी लेवल पर एंट्री ल हुई थी, यह भी स्टॉक इन्होंने थोड़ा उपरी लेवल पर ले लिया है, अमूल जी क्या करें, वोड आइडिया में, अगर पोजिशनल प्वांट आप उसे देख रहें, तो होल्ड कर सकते हैं, स्टॉक में ब्रेक आउट आया तब वापस उसमें एक करेक्शन आ रह हुम्, ठीक है, तो बने रहने की राय आपको दी जारी है, इस टॉक में, लेकि इस टॉप लॉस का भी ध्यान रखें, इस शेर में, अगला सावाल हमें अदानी टोटल गैस पर आया है, और यह सावाल हमें भेजा है, चंदिगर से नमन जी ने 340 शेर इन्होंने 791 पर लिय इस शेर में, क्योंकि हम देख रहे हैं, वहां से तो स्टॉक लगातार चल रहा है, एक अच्छी बाइंग नजर आ रही है, और पिछले अगर दो दिनों में ही, पांच दिनों का अगर चार्ट देखेंगे, तो करीब 50% यह स्टॉक चल चुका है, डबल, अल्मोस्ट दोग गास क्या सला देंगी, और तीजी के लिए भी रुखना चाहिए, क्या? तो मेरे साब से बने रहे हैं, लेकिन न्यू स्लो पर एक ध्यान रखेंगे, तो न्यू स्लो पर ध्यान रखेंगे, और स्टॉप लॉस का भी ध्यान रखेंगे, अपने मुनाफ़े को प्रोटेट करने की यहां पर कुश कीजिए, क्योंकि काफी ज्यादा चल चुका है, य जवाका सिसला हम जाए रखेंगे, लेकिन उसके पहले देख लेते हैं कि कल कौन से बड़े इवेंट्स हैं, जहां पर की आपको नजर रखनी है, हमाल साथ वामाक्षी जो चुकी है, कल के बड़े च्विगर्स बताने के लिए, वामाक्षी बताइए. चिबलकुल, आज अगर हम देखें, तो यूएस की तरफ से क्रूड औल इन्मेंटरी के जो आखड़े आएंगे, इस पर खास हमारी नजर रहेगी, आफ्टर माकेट आवर्स में एक्सपेक्टेड है, तो यह हमारे रेडार पर रहेगा, मगर कल अगर हम देखें, तो हमारी नजर होगी, यूएस से आने वाले इनिशिल जॉब लिस क्लेम्स पर, इसके अलावा, यूरो जोन की तरफ से जीडीपी और चाइना की तरफ से ट्रेड डेटा भी एक्सपेक्टेड है, मगर कॉपरेट फ्रंट पर अगर हम बात करें, तो यहां पर भी काफी आक्शन हो र रहेंगे, इसके अलावा दो खास काउंटर्स दूसरे है, जैसे कि GNFC और TCS, यह दोनों ही फोकस में रहेंगे, क्योंकि यह दोनों की कांपनी का जो बाइबाक इशू है, वो खुलने जा रहा है, टेंडर रूट के द्वारा यह बाइबाक हो रहा है, और आखिर में हम फो बहुता शुक्री आप, बहुता शुक्री आप, बहुता मक्षी आपका यह सारी जानकारे देने के लिए, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और रूट करते हैं हमारे अगले सेग्मेंट का वियाईपी शेयर, शामिला जी सबसे पहले आप बताएगे अपने टॉपिक्स, अची जिए वहाँ करता हैं है और मेरे साब से यह तो सबसें बहुता हैं नंडीज है आए है किस तरह का बैलेशी आप इस्टाल स्टीष एतर ल को ले सकते हैं जिंदा स्टील एंपार्ण से, इस को ले सकते हैं तटागट आप अवेटर्ट थेक हैं तो जिंदा के ट्रेट्स उजाएंगे कि मुझे दो स्टॉक अच्छे लग रहे हैं उसके एक है ल्टी आइं पोजिशनल पॉइंट आपके उससे जो पाई 635 के असपर चल रहा है पोजिशनल ही मुझे लग रहा है कि टार्गेट आसकते है 5920 और उसके उपर भी जाने के चांसे दे 6,000 यह स्टॉक रैली कर सकता है और स्टॉक उसका रहेगा 5495 का आइठीक्शर काफी बुलिश है और एक रेंज ब्रिक आउट की तरफ जा रहा है डिसेंट वोल्यूम अक्टिविटी है और अभी 20 और 50 डे सिंपल मुविंग अवरेज के ऊपर ट्रेड हो रहा है स्टॉक लॉस उसका रहेगा 825 का यह स्टॉक पाफी अंडर पर्फॉर्म रहा है और एक रिवर्सल पॉर्मेशन हुआ है नियर 200 डे सिंपल मुविंग अवरेज के असपर एक हाईर बटम फॉर्मेशन है सो ट्रेक्शन बता रहा है कि यह स्टॉक में जो रिवर्सल आया है वो आगे जाके भी स्टॉक में अच्छा कासा रहली में कनवर्ट हो सकता है ठीक है तो यह है सला दोनों ही स्टॉक पर वोल्टाज खरीदिये 900 के लक्षे के लिए स्टॉप लॉस होगा 825 का चलिए अब आगे बढ़ते हैं और कुछ और भी सवालों को शामिल करेंगे रिटेश गोहिल जी का सवाल आया है इनका सवाल है आयार एफसी पर 1000 शेयर्स इक्यावन रुपे पर इन्होंने लिया हुआ है अच्छा मुनाफ़ा हो रहा है स्टॉक अब 75 रुपे के आसपास आ चुका है आयार सी का अब अब आप ही सला दीजे और तेजी के लिए अभी भी रुके इस टॉक में बड़े रानी के बाद कम लेना चाहिए अभी वीक्नेस नहीं स्टॉक में बट काफी रेंजबांड हो रहा है स्टॉक तो मेरे काल से या तो पार्शल बूक कर लेना चा तो थोड़ा पार्शल प्रॉफिट बुक कर लिए अपने मुनाफ़े को प्रटेक्ट करिया स्टॉक में अगला सवार संदीब कुमार जी का आया है अधानी एंटरप्राइजेस पर आज का टॉप गेनर 490 शेर्ज 2100 पेनों ने लिया हुआ यहां पर भी देखिए अधानी ओलों का टॉप एटीमांजी ऑनी एंटरप्राइज मिरे सब्सक्राइजे वह यहां जिस तरह का सब्सक्राइजे इस द्रॉप फिर से नियुस नों पर ज्यान रखिए लेकिन अभिंस हैड़ आप स्टॉक में बले ले सकते तो बने रहने की शल्ला अधानी एंटरप्राइ उन्होंने जिंदास्टी खरिदारी करने की सला दीती लॉंग टरम के लिए जो व्यू है उनका वो कम से कब 18 महीने का व्यू लेके चलिए ये है सला जिंदास्टी पर आगे बढ़ता है कुछ और भी स्टॉक्स आइडिया माफीजेगा कुछ और भी स्टॉक्स सवालों को हम शामिल कर लेते हैं राजेश गर्ग जी का सवाल आया है इंका सवाल है इंडियन ओवर्सीज बैंक पर काफी ज़्यादा क्वांटिटी इन्होंने लेके रखी है 30,000 शेयर इन्होंने 47 रुपे पर लिया हुआ है इंडियन ओवर्सीज बैंक का आयोबी का मौजुदा सर अगर देखें तो 42 के असपास कारोबार कर रहा है लेकिन क्वांटिटी अच्छी खासी ले रखी इन्होंने अमूल जी क्या सुझाव देंगे आयोबी में बने रहना चाहिए इन्हें इसके लिए मैं छूटा स्टॉप लाज दूंगा 40 और 39 50 के असपास का वहाँ पे 20 डे सिंपल्ग अवरेज है और वही पे एक कंसलरेशन हुआ था यह लेवल एक वह फॉलो का सकते है क्योंके उनके पास कॉंटिटी थोड़ा सा हेवी है अगर वांद हायर साइब देखेंगे तो 45 और 46 तर जा सकता है शौट टम में वैसे भी मिडियम टम भी टेक्शर अगर हम देखते है तो बुलीश ही है सब बहुत ज़्यादा वीक्ने इने बाद समय देने के लिए तमास टॉक्स पर अपनी रणी दीवी सुझाने के लिए फिलाल मुझे दीजी इजाज़त लेकिन ख़बरों का ससला अभी भी जाए रहे का नमस्कार कर दो झाल झाल प्रतिक्षा बहुत बहुत शुक्रिया हमें समय देने के लिए आपका स्वावत है इडिनाउसो देश में हमारी बाची एक ऐसे दिन हो रही है जहां हमने दो दिन की जबदस तेजी मजार में देखी स्टेट इलेक्षिन के आउटकम को कह लीजे स्ट्रॉंग जीडीपी का आउटकम देख लीजे यूएस में संकेत कि शायद रेट्स पीक हो गए सबका मिश्रल हुआ और एक बड़ी रेटिंग काईनम मूव देखी यहां से छे से महिने के लिए इंडियन स्टॉक्स का आउटलुक आपके साफ से अर्निंग्स, रेट्स की टाजिक्ट्री आज इसाफ से पुरिटिक्रिक्रिक्रिटी के संकेतारे मिला के कैसी दिखाई दिखाई दे रही आपको अपना बहुत स्टॉम पोजिशन पर है जैसे आपने बताया कि जितने भी नंबर्स आया है GDP ग्रोथ है, GST कलेक्शन है, अपना इंफलेशन नंबर्स है, सारा ही बहुत स्टॉम इंडिकेशन देता है कि एकनॉमी बहुत स्टॉम चल रहा है तो इकनॉमी पॉइंट उफ्यू से बहुत स्टॉम इंडिकेशन है, I think स्टेट इलेक्शन का आपने बताया कि जो भी आउटकम आया जनका ने वोट किया है गरोट के लिए अध्यूमें का कॉंफिडेंस बढ़ाया है, मार्केशन का स्टैबिलिटी, पृलिटिपल स्टैबिलिटी थी nजार आई तो उस हिसाब से मार्केट का कॉंफिडेंस बहुत बढ़ा है तो मार्केट ओवराल रिफ्लेक्शन होता है, एकनोमी का, एकनोमी बहुत स्ट्रॉंग समझ आएगा भी. एकनोमी काफ़ी पसेसे हैं, छो आपको काफी पसंदात है है? इस लिए परएड कोशने स्टॉक्स को सीकर्ण अजरे अब्सेय काफी पसंदात है लोगा जासा है तो मार्कित में यह बहुत अच्छा मोमेंटम नंगेर और यह अजरे सारी में जहीं हैं, Somaliya, एक साल का रिटन अराउं 35% NFT अराउं 14% तो ये काफी सारा अल्रेडी फैक्टर है बहुत optimism जो अल्रेडी प्राइस दिन लगता है इन मार्केट्स में बट जो अर्निंग्स का विजबिटी है जो गुरूद का विजबिटी है I think on next six months till election time उससे आगे तक का काफी strong दिखाएं पड़ता है अच्छा एक और चीज प्रतिक्षा आपसे हमको समझनी है वो जरह Capital Goods को है अब लोग ये कह रहे हैं कल हमार साथ जुड़े थे Kotak के एक fund manager थे पहले अभी लेकिंगों Kotak नहीं देखते तो वे कह रहे थे कि manufacturing नहीं थीम बनने जा रहे है इंडिया के अंदर हो सकते हैं आने वाले दिनों में manufacturing में job और manufacturing को लेकर government काफी aggressive हो तो shares में उस लिहास से हमने बहुत अच्छा पैसा बनते हैं अभी तब देखा नहीं है अगले 2-4 साल के लिए manufacturing में ज्यादा पैसे का quantum को shift कर दें क्या manufacturing में अगर देखे तो actually बहुत बड़ा macro shift दिखाई दे रहा है जो हम पहले global service provider होते थे अग हम हमारे manufacturing को भी policy shift का focus मिल रहा है बहुत सारे industries अभी इंडिया में manufacturing बनाने के लिए process शुरू कर दिया है फिर वो electronics हो, auto हो, semiconductor हो तो हम देख रहे हैं कि बहुत सारे industries यहाँ पर अपना presence create करेंगे उस वज़े से automatically employment बढ़ेगा काफी सारी other benefits दिखाई पढ़ेंगे आगे आगे जाके तो उसे सारे manufacturing डेफिनिक एक बहुत बड़ा theme डेवलप हो रहा है अगर markets के point of view से देखे या stocks के point of view से देखे तो मुझे लगता है कि बहुत सारा ये आजके valuations में captured है, काफी सारी काफी सारा जो भी positive growth आने वाला है वो market में अभी consider कर लिया है तो valuations point of view से उतना कम कोई manufacturing में अभी नहीं है, पर growth prospects बहुत स्ट्रॉंग दिख रहे हैं तो उसे साब से ये team तो डेफिनिटली बहुत अच्छा प्रियाओट हो सकता है ये manufacturing theme ये काफी strong theme है प्रतिक्षा बट असबक तर जुसरा की बात की जा रहे है कि as compared to small and mid-cap large cap की वालुशन सादा अट्राक्टिव है वहाँ जादा comfort बहुत साद एक्सपोर्ट को आ रहे है आप large cap space में कौन से बड़े नाम या बड़े sectors है जहां पर value देख रहे है तो large cap में अगर आप small या mid-cap के comparison में देखे तो definitely बहुत जादा value है कुछ stocks अपने historically low PEs पर available है जो काफी बड़ी companies है जो काफी stable और strong companies है वो आज काफी बीसेंट valuations पर available है पर वो कुछ large caps में बोल सकते है हम generally अगर देखें तो कुछले कुछ सालों में अभी large cap में ऐसा हो गया है कि 50-70-100 PEs भी बहुत normal चीज हो गई है तो large cap में पूरी sector में अभी जेफ्रीज ने हाली में अपना power conference किया और वहाँ पर ये बात निकल के आई है उन्हें टॉप power companies exchanges, financiers वगरा सबसे बात की और हमने देखा है पिछले दो साल में power space में बहुत rally आई है wiring cable ले लें, gencos ले लीजे आप financiers ले ले लीजे, सब चले है लेकिन अब ये बात निकल के आ रही है जैसे जेफ्रीज भी बुल रही है कि ये जो जो इसके में changes आ रहे है power sector में, भरती power sector में वो बहुत structural है, वो बेकेडिल भी हो सकते 5 से 8 साल भी चल सकते तो क्या अगर इस तरह का माहल बन के आ रहा है क्योंकि ये 40-50, 70-year-old sector है जिसमें reforms आ रहे है तो क्या ये multi-year theme हो सकता है Absolutely अगर आप देखें तो power in India the consumption जो है वो बढ़ी रहा है आज अपना per capita power consumption यहां से सिफ बढ़ने वाला है AC consumption बढ़ने वाला है manufacturing अगर बढ़ेगा तो obviously power usage भी बढ़ेगा तो growth in demand बहुत strong दिखाए दिएगी power में अगर हम देखें तो पिछले 10 सालों में power में कोई बड़े reforms नहीं हुए कोई बड़ा capacity addition नहीं हुआ है और यह पूरा जो नया tactical shift है जो हम renewable की तरफ बढ़ रहा है आ रहे है जो पिछले 10 साल में थे नहीं जो दिखे नहीं थे distribution पे transmission पे कहीं में भी वो दिखे नहीं थे अपना grid transform हो रहा है generation बढ़ रहा है तो हर aspect हर value chain में power में बड़े-बड़े reforms हो रहे है और यह काफी बड़ा और लंबा theme layout हो सकता है यह NBFC में काफी अपने देखा है कि बात इंकल के आ रहे है कि यहां से करे rates वाकरी trajectory top out होके नीचे की तरफ जाती है तो NBFC में काफी अच्छी growth आ सकती है कुछ हाली में NBFC में अपने आगे वे growth guidance बढ़ाए बगारा देखने को मिल रहा है लेकिन इनको उपनी respect जैसे बड़े bank lenders जैसी नहीं मिलती बजार के अंदर आप लोग है इसके अंदर space में NBFC में आप कहीं पर select pockets value दिखती है हमारा presence जो है वो जादा तर B2B lending की तरफ है बट NBFC retail NBFC परसे में हमारा exposure नहीं है और इस एक यह वैसा space है जहाँ पर हमने अभी तक कोई meaningful हमारा intent नहीं रहा है आटिसिपेट करने का तो यहाँ पर मतलब हमारा कोई strong view नहीं नमस्कार आप देख रहे हैं Consumer Skin मैं हूँ आपके साथ कविता थपलियार आपने महाभारत का एक मशूर किस्सा सुना होगा कि जब अरजुन सुभद्रा को चक्रव्यू तोड़ने का तरीका समझा रहे थे तो अरजुन के बेटे अभी मन्यू जो उस समय सुभद्रा के गर्ब में थे चक्रवू तोड़ना सीख गए लेकिन चक्रव्यू से कैसे बाहर निकला जाए ये अरजुन जब तक बताते उससे पहले ही कृष्ण वहां पहुँचे और अरजुन को अपने साथ ले गए नतीजा ये हुआ कि अभी मन्यू चक्रवियू में तोड़ना तो सीख गए लेकिन निकल कैसे पाए ये नहीं सीख पाए आप सोच रहे होंगे क कंजूमर रिस्किंग केस शो में मैं आपको महाभारत का ये प्रसंग क्यों बता रही हो तरसल आज जो हमारा मुद्दा है वो बेहत खास है एक रिसर्च के मुताबिक प्लेगिंसी के दौरान मा का जैसा वहवार और खानपान होता है बच्चे का उसी तरह का असर पड़ता है रिपोर्ट के मुताबिक अगर देखा जाए अगर मा में मा काफी आवाज में गाना सुनती है तो बच्चे के सुनने की जो शमता है वो कम हो जाती है और इस रिसर्च में ऐसी ही कई सारी बाते कही गई हैं कई सारे खुलासे भी हुए हैं इसलिए आज का ये शो आपको बिलकुल ध्यान से देखना चाहिए तरचा की शुरुवात करते हैं और तरचा मेरे साथ खास में मान जुर गए डॉक्टर रूबी सहरा यूनिट हैट गाइनोकॉलजी श्रीबालाजी आक्शन हॉस्पिटल डॉक्टर बिबलबदास डिरेक्टर नियॉलोजी एनच गुर अब जो कोई भी माहरकते करती विवार करती है बच्चा उसको पकड़ लेता है समझ लेता है और उसी तरह के अचार विचार उसके भी मन में आते हैं पैदा होने के बाद यह अचार विचार आते हैं यह नहीं कहा जा सकता बट हाँ डेफिनिटली जो बेवी जो मदर का एक होसे कफी सूधिंग एफेट्स होते हैं जैसे उसकी भी still अब हो सपती है और साथ बेवी को जो बहुत अच्छा एक्ट आता है साथि साथ में जो बेवी जो न्यूरोलन, सैंसिटिव संसीरी डिवलबमेंट होती है और मिवी बेवी के मतार के साथ बाइंदिंग डिवलबम जब देवी मां के गर्ब में होता है तो उसके साथ जो मदर की हाटबीट होती है उसका एंवायरमेंट होता है अम्नियॉटिक फ्लॉइड में यह सब जो है बेवी को काफी उसके डेवलपमेंट में सेंस्री नियूरोनल और वैसे मेंटल अबिलिटीज को काफी अच्छा पॉ तो भी उसको बेवी की मदर की वांत भी उसको फील होती है बट यह सब स्टार्ट होता है जैसे 23 वीक्स और प्रेग्नेंसी के बाद स्टार्ट होता है और यह अच्छे से डेवलप हो जाता है एथ मंत में और नाइंथ मंत में बेवी अच्छे से मदर की आवास भी सुनता ह और कुछ-कुछ वर्ट वैसे भी कहें जाते हैं कि जो मदर बेबी जो है अपनी मेमरी में ले ले लेता है और उसका बाहर में जो है अरली परसेप्शन और इसको बोलना और लर्निंग उसमें उसमें भी हैल्प करता है दॉक्तर विपलव आप मुझे समझाएए नियुरोजिकली अगर मुझे समझना हो तो वी किस तरह का कनेक्शन होता है अगर हम नियुरोजिकल आसपेक्ट समझना चाहें तो इसके पीछे क्या बातें हैं क्या गुथी है यह बहुत ही इंपोर्टन्ट और एक इंट्रस्टिंग टॉपिक है कि बच्चे जब मा की पेट में रहते हैं उस समय उनको कुछ सुनाया जाए या जो भी बता जाए उसको एफेक्ट आगे जाकि कितना इंपेक्ट उतरा है और उसका मेमोरी रहते है या नहीं रहते है और जो सुना था उसी का आध्वरा उनको चक्रभी में फसना पड़ा क्योंकि उन्होंने पुरा नहीं सुन पाये थे आभी जो लेटेस्ट जो रिसर्च है मतलत साइन्टिफिकली भी देखें तो साइन्टिफिकली भी यह प्रोवेन है कि मादर को डूरिंग इस्पेशली डू अच्छे सुधिन मेलोडी जो कोई गाने हो कोई बजन भी हो इस तरह जो की उनको अच्छा लगे इस तरह सुने तो उससे उसका इंपेक्ट ब्रेइन डेवलोप्मेंट में उसका बच्चे के उपर एफेक्ट परता है और इस्पेशली इस इस बिन इन सैंटिफिकली जो मै देखते हैं कि बाहर से जो स्टिमुलाय जाता है उसके साथ-साथ auditory पाथवे में उसका इस response के से आते हैं और उसको देखते हुए यह पाया गया है कि बच्चे में जिसको आप इंदूरिं थर्ड ट्राइमिस्टर ऑंसो वें दे आर गिविंग सुधिंग एफेक्टिं उसका positive impact बच्चे को development में in their childhood आते हैं positive impact आते हैं so यह बहुत ही अच्छा बात है लेकिन हमें इसमें दो-तीन चीज समझना भी ज़रूरी हैं मतलब sound or melodies sound can be noise sound can be melodies so we have to be very very careful regarding what we are saying actually right so melodies sound noise which is having very very high decibel sound so it will affect the impact of the child, it will affect the hearing loss, so this is what we need to take care of. ज़रूरी है चलिए डॉक्र साची तो psychological level भी समझना होगा कि कि इस तरफ से you know आजकल बहुत सारी ऐसे जब pregnancy की बाते पता चलती है हमारे आसपास भी जब महिला होती है तो एक common चीज जो देखने में आती वो यह है कि वो गल्ब संसकार क्लासिज लेने जाती है आजकल यह सब बहुत ट्रेंड में आ गया है कि आप प्रेगनेंट हो तो फिर कैसे आपके बच्चे को आप ब्रुलियंट बनाए इंटलेक्चिली उसको कैसे कर सकते हैं कि सदा के शौक आपको अपने बच्चे में पैदा करने चाहिए इस तरह की अलग ट्रेनिंग होती है जो माता है प्रेगनेंसी की दौरान लेती है कितना सही है ऐसा करना सबसे पहले तो और दूसरा यह भी जाना चाहेंगे कि जब बच्चा गर्ब में होता है त तो psychologically वो माता के ज्यादा के ज्यादा क्लोस होता है? Okay, thank you for this question. पहले तो जो मैं बताऊंगी कि जो हमारी, you know, voice है, that's a way of, you know, connecting and as the child is, you know, as the baby is developing in the womb, it is kind of a pattern adopt करता है, उसको familiarity होती है कि यह कौन सी आवाज है, यह मम्मी की आवाज है, मनलब सिर्फ मा का नहीं, मैं काऊंगी कि environment में जो भी sounds है, वो recognition pattern develop होना शुरू होता है, right, and यह जो patterns है, उनका impact, उनके memory पे, attention पे, mood पे, emotions पे, और यह overall neural development में impact करता है, आप मुझे पूछेंगे कि गर्ब संसकार, it is very powerful, because the child is starting to recognize and identify certain patterns, और हम इसलिए कहता है कि ममी का जो mood है, वो कही न कहीं बच्चे को impact करता है, definitely करता है, and that is why एक responsibility होती है कि ममी को एक अच्छा environment कैसे उनका family दे सकता है, that is also very important, you know, the whole burden should not be on the mother, but even the parent, the father is also involved, and the child is, as the child is growing in the womb, it is recognizing the differences in the tones, and the patterns of the voice, and the messages, okay, lullaby, जैसे sir ने बताया, madam ने बताया, कि when lullaby is soothing, melodious music होता है, उसका positive impact होता है, और अगर कोई loud noises है, कुछ words, which are, you know, very negative in the sense, it is impacting the mother's mood and emotion, वो भी बच्चे को effect कर रहा है, क्योंकि negatively भी उसका impact हो रहा है, तो ये environment कैसे create करे, it's a responsibility of the family, and definitely it has a lot of impact, और ये जो messages जो होते है, जो हम गर्बसंसकार में देते है, so the child is actually, you know, becoming more receptive, और जब, when the baby is in the world, वो receptiveness already उनमें हमें डाल दी है, तो वो more adaptive और receptive होते हैं, as they are growing up, and that is why it is effecting and impactful, so definitely you are just like sowing seeds in the mind. Dr. Ruby, अब जैसे कि Dr. Sachi ने भी कहा कि माता की जो moods होते हैं, वो बच्चे पर काफी impact करते हैं, लेकिन अगे कोई महला pregnant होती है, तो वो बहुत जादा hormonal imbalance से गुजर रही होती है, अब जैसे में उनके moods काफी volatile होते हैं, नई नई चीजे या तो उनको अच्छी लगती है, या तो अच्छी नहीं लगती है, अलग अलग shock उनके develop हो जाते हैं, जो केवल उसी face के लिए हो, लेकिन अपने आपको वेक अलग अलग रूप में महसूस भी करती हैं, अब ऐसे में वो ऐसे कोई बहुत अच्छे psychological trip से नहीं गुजर रही होती हैं, अब बच्चे पर इसका भी impact होता होगा, क्या? There are certain hormones which are called as happy hormones, there are certain hormones which are called as happy hormones,